तो चलिए गाइस, कैसे हो सब? मस्त, ज़बरदस्त, जिंदाबाद। Welcome to our new live stream. तो अभी हम जो मैच यहाँ पे कवर कर रहे हैं वो है सेमीफाइनल टू मैच। कल सेमीफाइनल का पहला मैच था इंडिया लीजेंड्स और ऑस्ट्रेलिया लीजेंड्स के बीच, जहाँ पे इंडिया लीजेंड्स की टीम ने वो मुकाबला जीत लिया है और फाइनल का टिकट मिल चुका है इंडिया की टीम को। और अब जो है ना सेमीफाइनल टू मुकाबला जो कि Sri Lanka Legends और वेस्ट इंडीज लीजेंड्स के बीच है। आज श्रीलंका अगर जीत जाती है तो फाइनल खेलेंगी भारत के साथ, और अगर आज वेस्ट इंडीज जीत जाती है तो वेस्ट इंडीज जो है ना भारत के साथ खेलेगी। तो ये एक डू और डाई का मुकाबला है, करो या मरो का मुकाबला है। जो टीम जीतेगी वो आगे बरकरार रहेगी और जो हारेगी उसकी कहानी यहीं पे समाप्त हो जाएगी। अगर आप देखें, अगर हम देखें तो Sri Lanka Legends की जो टीम है ना, उनका परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया रहा है। अभी तक के पांच मुकाबले खेली है Sri Lanka Legends की टीम ने, चार मुकाबले जीती है और मात्र एक मुकाबला हारी है और पॉइंट्स टेबल पे नंबर एक पर बनी हुई है। और वहीं पे वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की जो टीम है पिछले पांच में से दो मुकाबले जीती है और तीन हारी है। और देखते हैं यहाँ पे अगर हम देखें तो हेड टू हेड में देखें तो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम और Sri Lanka Legends की टीम जो है अभी तक के मात्र एक बार आमना सामना हुआ है दोनों टीम का, और वो मुकाबला जो है Sri Lanka Legends की टीम ने जीती है। अगर आप देखें तो Sri Lanka Legends की जो टीम है ना पिछले चार मुकाबले कंटिन्यू जीती है, मतलब जो विजय रहा था ना Sri Lanka Legends का वो कंटिन्यू बना हुआ है। वहीं पे अगर हम बात करें वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की तो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की जो टीम है पिछले पांच में से तीन मुकाबले जीती है और दो मुकाबले हारी है। तो अगर यहाँ पे हम देखें तो Sri Lanka Legends के जीतने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा हैं। और बात करें यहाँ पे बैटिंग इस पिच की रिपोर्ट के बारे में, आज का मैच गाइस मैं आपको बता दूं कहाँ खेला जा रहा है। तो गाइस आज का जो मैच है वो खेला जा रहा है नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम जो कि रायपुर में है। और अगर हम देखें तो जो कोई भी टीम पहले पारी के अंदर यहाँ पे बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 177 रन बनाती है। मतलब ये जो रायपुर की पिच है ना ये बैटिंग करने के लिए बड़ा आसान है, एक आपको हाई स्कोरिंग मुकाबला यहाँ पर देखने को मिल सकता है। वहीं पर अगर हम बात करें पिच के हाईएस्ट टोटल की तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो है यहाँ पे 213 का। मैं आपको बता दूं गाइस अभी तक जो है ना इस पिच के ऊपर दो सौ तेरह रन, दो सौ तेरह रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। बात करें पिच के हाईएस्ट रन चेस की तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो है 175। मैं आपको बता दूं गाइस अभी तक के जो है ना इस मुका इस मैदान के ऊपर 177 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। मतलब जो कोई भी टीम अगर पहले बल्लेबाजी करती है ना उसके जीतने के चांसेस थोड़े से ज्यादा होते हैं।
और प्लेइंग इलेवन में आपको बता दूं, उसके पहले गाइस मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ क्योंकि आपके काफ़ी काम आने वाले श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला है। अगर आप देखें तो लगभग गाइस यहाँ पे जो है ना पांच मुकाबले खेले गए हैं रायपुर के इस मैदान में और पांच में से जो है ना चार मुकाबले पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। मतलब गाइस जो कोई भी टीम यहाँ पे इस मुकाबले के अंदर इस मैदान के ऊपर पहले बैटिंग करती है ना वो लगभग 80 प्रतिशत मुकाबले जीतती है। मतलब इस पिच के ऊपर जो है पहले बैटिंग करना बेहद ही आसान है और दूसरे पारी के अंदर गेंद थोड़ा सा रुक करके आता है और थोड़ा सा फंस करके आता है। और अगर हम बात करें आगे की चीज़ों के बारे में भी मैं आपको जो है बता देता हूँ कि कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतने में कामयाब रह सकती है। उसके पहले अगर हम बात करें प्लेइंग इलेवन के बारे में, श्रीलंका लीजेंड्स की क्या यहाँ पे प्लेइंग इलेवन रह सकती है आज के इस मैच में। तो गाइस आप सभी तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। आप लोगों के अन्य कुछ भी सवाल हो गए इस मुकाबले को लेकर तो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ लीजिएगा, मैं जो है आप लोगों के सारे सवालों के जवाब यहाँ पर दूंगा। तो अगर आप देखें तो श्रीलंका लीजेंड्स की टीम की तरफ से आपको पारी की शुरुआत करते हुए यहाँ पे तिलकरत्ने दिलशान नजर आएंगे और दिलशान जो है ना यहाँ पे कप्तान है श्रीलंका लीजेंड्स की टीम की और आपको जो है ना नंबर एक पे खेलते हुए दिलशान नजर आएंगे। और वहीं पे अगर आप नंबर दो पे देखें तो आपको नंबर दो पे खेलते हुए Sanath Jayasuriya नजर आएंगे। नंबर तीन पे यहाँ पे आज के इस मुकाबले में खेलते हुए आपको Mahela Udawatte नजर आएंगे। नंबर चार पे खेलेंगे यहाँ पे Upul Tharanga. वहीं पे नंबर पांच पे आपको Chamara Silva खेलते हुए नजर आएंगे। नंबर छह पे खेलेंगे Jeevan Mendis, सात पे खेलेंगे Gunaratne, आठ पे खेलेंगे Isuru Udana, नौ पे रहेंगे गेंदबाज पीरा, दस पे रहेंगे Dhammika और नंबर ग्यारह पे अगर आप देखें तो नंबर ग्यारह पे आपको Kaushalya नजर आएंगे। तो कुल मिलाकर के जो है ना ये प्लेइंग इलेवन रहने वाली है श्रीलंका लीजेंड्स की टीम की। और अब देखते हैं यहाँ पे टॉस कौन सी टीम जीतने में कामयाब रहती है। श्रीलंका लीजेंड्स की टीम यहाँ पर टॉस को जीतती है या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जो है इस मुकाबले को जीतती है, देखने वाली बात है। काफी रोमांचक मुकाबला रहने वाला है। और बात कर लेते हैं यहाँ पे वेदर कंडीशंस की, क्या यहाँ पे बारिश आ सकती है क्या, क्योंकि भाई ये लीजेंड्स लीग में जितने भी मुकाबले होते हैं ना वहाँ पे बारिश बहुत आती है। अगर आप देखें तो यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो है तीस डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है। हवा की रफ्तार चल रही है ग्यारह दशमलव एक किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से और जो ह्यूमिडिटी है वो है सेवेंटी सिक्स प्रतिशत और मोस्टली जो वेदर है यहाँ पे क्लाउडी रहने वाला है। यहाँ पे जो है ना बारिश आने की चांसेस तो जताई नहीं जा रही है, लेकिन बादल यहाँ पे आसमान के ऊपर छाए हुए हैं और कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ी बहुत जो है ना आपको बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है।
जी हाँ, थोड़ी थोड़ी जो आपको बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। और Sri Lanka Legends की जो प्लेइंग इलेवन है वो बहुत ही अच्छी है। अगर आप देखें तो इनके जो सलामी बल्लेबाज है वो रहेंगे तिलकरत्ने दिलशान। और तिलकरत्ने दिलशान के साथ अगर आप देखें तो आपको जो है ना यहाँ पे सनंत जयसूर्या नजर आएंगे, जो कि यहाँ पे Sri Lanka Legends की टीम की तरफ से पारी की शुरुआत करेंगे। और वहीं पे नंबर तीन पे खेलते हुए आपको महिला उडावाटे नजर आएंगे, जो कि आपको नंबर तीन पर यहाँ पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे आज के इस मुकाबले के अंदर। वहीं पे अगर हम नंबर चार पे देखें तो आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर चार पे खेलते हुए उपुल तरंगा नजर आएंगे। उपुल तरंगा जो है ना यहाँ पर विकेट कीपर बल्लेबाज है और आपको जो है आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर चार पे खेलते हुए उपुल तरंगा नजर आएंगे, जो कि नंबर चार पे बल्लेबाजी करते हुए आपको नजर आएंगे उपुल, उपुल तरंगा। वहीं पे अगर हम नंबर पांच पे देखें तो आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर पांच पे खेलते हुए चमारा सिल्वा नजर आएंगे, जो कि आपको नंबर पांच पे यहाँ पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे चमारा सिल्वा। वहीं पे नंबर छह पे देखा जाए तो नंबर छह पे आपको जीवन मेंडिस नजर आएंगे और जीवन मेंडिस जो है ना टीम के एक ऐसे खिलाड़ी है जो कि गेंदबाजी भी कर सकते हैं, बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। आपको जो है ना नंबर छह पे ऑलराउंडर की भूमिका में यहाँ पे जीवन मेंडिस नजर आएंगे, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर छह पे खेलते हुए नजर आएंगे जीवन मेंडिस। वहीं पे अगर हम नंबर सात पे देखें तो आपको नंबर सात पे खेलते हुए यहाँ पे गुरा रत्ने नजर आएंगे। गुरा रत्ने जो है ना एक बहुत ही शानदार गेंदबाज है और आपको नंबर सात पर गेंदबाजी करते हुए यहाँ पे गुरा रत्ने नजर आने वाले हैं। वहीं पे अगर हम नंबर आठ पे देखें तो नंबर आठ पे आपको इसरू उडाना खेलते नजर आएंगे। इसरू उडाना के बारे में गाइस मैं आपको बता दूं, ये जो है ना श्रीलंकाई गेंदबाज है और ये धीमी गति की गेंदें डालते हैं, जिस तरीके से ब्रावो डालते हैं ना उसी प्रकार की गेंदें डालते हैं, ज्यादा गति देते नहीं है। और आईपीएल के अंदर जो है ना इसरू उडाना आरसीबी के टीम के लिए भी खेल चुके हैं, तो काफी अनुभवी खिलाड़ी है टीम के, कहीं ना कहीं ये गाइस आज के इस मुकाबले के की प्लेयर्स भी रह सकते हैं। और नंबर आठ पे जो है ना आपको इसरू उडाना नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप नंबर नौ पे देखें तो नंबर नौ पे आपको आज के इस मुकाबले के अंदर खेलते हुए पीरा नजर आएंगे। पीरा जो कि बाएं हाथ के तेज गेंदबाज हैं और आपको नंबर नौ पे खेलते हुए पीरा नजर आएंगे। नंबर दस पे अगर आप देखें तो आपको आज के इस मुकाबले के अंदर जो है नंबर दस पर खेलते हुए यहाँ पे नजर आएंगे धमिका, जो कि आपको नंबर दस पर खेलते हुए यहाँ पे नजर आने वाले हैं धमिका। और वहीं पे अगर हम नंबर ग्यारह पे देखें तो नंबर ग्यारह पे आपको कौशल्य नजर आएंगे। तो कुल मिलाकर के जो है ना ये यहाँ पर Sri Lanka Legends की टीम की प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। और West Indies Legends की प्लेइंग इलेवन भी जो है ना हमारे पास अपडेट होने वाली है, तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। उसके पहले गाइस मैं आपको बता दूं यहाँ पे टॉस का समय जो है काफी करीब आ चुका है। अब टॉस यहाँ पे होगा और टॉस के पहले गाइस मैं आपको पिच रिपोर्ट बता देता हूँ कि आज का मैच यहाँ पे कहाँ खेला जा रहा है। तो गाइस आज का मैच अगर आप देखें तो रायपुर में खेला जा रहा है और मैदान का नाम है नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम। बात करें तो यहाँ पे छिहत्तर प्रतिशत ह्यूमिडिटी है, हवा की रफ्तार है ग्यारह दशमलव एक किलोमीटर प्रति घंटा और यहाँ पे जो है ना आसमान के ऊपर बादल छाए हुए हैं।
बादल तो यहाँ पे छाए हुए हैं और लेकिन यहाँ पे बारिश जो नहीं आ रही वो अच्छी बात है, लेकिन बारिश यहाँ पे आ सकती है। अगर हम देखें तो गाइस जो कोई भी टीम इस मैदान के ऊपर पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 177 रन बनाती है। मतलब इस मैदान का जो पहले पारी का एवरेज स्कोर है वो है 177 रन और जो एवरेज है सेकेंड इनिंग स्कोर है वो है 166 रन। मतलब गाइस इस मैदान के ऊपर जो है ना पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करना आसान होता है और दूसरे पारी के अंदर जो गेंद है थोड़ा सा रुक करके आता है और कहीं ना कहीं थोड़ा सा फंस करके आता है। वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो आपको आज के इस मुकाबले के अंदर जो है नंबर तीन पे खेलते हुए सॉरी माफी चाहेंगे, अगर आप देखें तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो है यहाँ पे 213 का। गाइस मैं आपको बता दूं अभी तक इस पिच के ऊपर जो है ना 213 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं और 213 का जो है ना इस पिच के ऊपर का ये हाईएस्ट टोटल है। वहीं पे अगर हम बात करें पिच के लोवेस्ट टोटल की तो पिच का लोवेस्ट टोटल है 143 रन और हाईएस्ट रन चेस है यहाँ पे 177 का। गाइस मैं आपको बता दूं अभी तक जो है ना इस मैदान के ऊपर 177 रनों से ज्यादा रन चेस नहीं हुए। अगर आज यहाँ पे श्रीलंका या फिर वेस्ट इंडीज जो कोई भी टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 180 के आसपास बना लेती है ना तो समझ जाओ कि वो मैच जीत चुकी है, क्योंकि पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो है 177। इस मैदान के ऊपर जो है ना गाइस अभी तक के 177 रनों से ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। और बात करें पिच के लोवेस्ट डिफेंड की तो पिच का जो लोवेस्ट डिफेंड है वो है 213 का। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो है ना गाइस गेंदबाजी करना भी आसान है थोड़ा और बल्लेबाजी भी करना आसान है। अब अगर हम यहाँ पे देखें कि गाइस यहाँ पे मुकाबला जीतने के चांसेस किसके ज्यादा है तो गाइस अगर आप देखें तो हेड टू हेड मुकाबले में देखें तो श्रीलंका लीजेंड्स और वेस्ट इंडीज लीजेंड्स जो है ना एक बार आमना सामना हुआ है दोनों टीमों का और उस मुकाबले के अंदर श्रीलंका लीजेंड्स की टीम को जीत मिली थी और वेस्ट इंडीज लीजेंड्स को हार मिली थी। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो कहानी जो है ना एक जीरो की चल रही है। और अगर हम देखें तो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की जो टीम है ना पिछला मुकाबला यहाँ पे हारी है और वहीं पे श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है ना वो यहाँ पे विजय रथ पे बैठी हुई है पिछले चार मुकाबले। जी हाँ, श्रीलंका लीजेंड्स की अगर हम बात करें तो श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है पिछले चार मुकाबले यहाँ पे कंटिन्यू जीत कर आई है और काफी ज्यादा जो है ना कॉन्फिडेंस भी यहाँ पे श्रीलंका लीजेंड्स की टीम का आई है। तो भैया यहाँ पे ज्यादा चांसेस मुझे श्रीलंका लीजेंड्स के जीतने के लग रहे हैं। अब ये तो आने वाले वक्त ही बताएगा श्रीलंका लीजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। और गाइस आप लोग जो है ना अपनी अपनी प्रेडिक्शन यहाँ पे बता दीजिए, आप यहाँ पर श्रीलंका लीजेंड्स की टीम को यहाँ पे आज के इस मुकाबले के अंदर सपोर्ट कर रहे हो या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को सपोर्ट कर रहे हो।
वहीं पे अगर हम बात करें हेड टू हेड मैचेस वॉन के बारे में तो गाइस ये जो आप देख रहे हो ये रायपुर इंटरनेशनल स्टेडियम का आ, पिच रिपोर्ट है, जहाँ पे अगर आप देखें तो लगभग अस्सी प्रतिशत जो मुकाबले है ना, एट्टी परसेंट मुकाबले जो है ना यहाँ पे वो जीतती है जो कि पहले बैटिंग करता है। मतलब वही है कि गाइस टॉस जीतो, टॉस जीतने के बाद बैटिंग करो और मुकाबला जीतो। और जो कोई भी टीम पहले बॉलिंग करती है उसके जीतने के चांसेस यहाँ पे मात्र बीस प्रतिशत है। पिछले पांच मुकाबले जो कि इस रायपुर इंटरनेशनल स्टेडियम में खेले गए हैं, वहां पे जो है ना चार मुकाबले पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है और एक मुकाबला जो है ना यहाँ पर पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने जीती। मतलब पहले बैटिंग करो और मुकाबला जीतो, यही जो है ना पिच की कहानी है। और शहजाद अली खान जी हमारे साथ इसी बीच जुड़ चुके हैं, बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद अली खान आपका हमारे साथ इस मुकाबले के अंदर जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। गाइस आप सभी तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इस धुआंधार मुकाबले के अंदर जुड़े रहने के लिए। श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का ये मुकाबला है और अब जो है ना गाइस यहाँ पे टॉस का समय निकट आ चुका है और टॉस यहाँ पे होने वाला है। गाइस आपको क्या लगता है टॉस यहाँ पे कौन जीतेगा, श्रीलंका लीजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स? भाई मेरे को तो ये लगता है कि यहाँ पे टॉस जो है ना वेस्ट इंडीज लीजेंड्स जीतेगी, लेकिन मुकाबला कहीं ना कहीं श्रीलंका लीजेंड्स जीतेगी। और गाइस इस इस मैदान के ऊपर जो है ना पहले बल्लेबाजी करोगे तो आपके जीतने के ज्यादा चांसेस होते हैं। अस्सी प्रतिशत मुकाबले इस मैदान के ऊपर उसी टीम ने जीती है जिसने पहले बैटिंग कर दी है। तो मतलब पहले बैटिंग करना इस मैदान के ऊपर काफी आसान है। इसी बीच देखा जाए तो एस टी रोश भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो चलिए गाइस यहाँ पे मुकाबला शुरू होने वाला है। इंडिया सॉरी श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला है और ज्यादा समय यहाँ पे बचा नहीं है टॉस होने के लिए। दोनों ही कप्तान आपको मैदान में आते हुए नजर आ गए। वहीं पे अगर हम बात करें श्रीलंका लीजेंड्स की स्क्वाड के बारे में तो गाइस देखो ये जो है ना एक प्रेडिक्टेड प्लेइंग इलेवन है श्रीलंका लीजेंड्स की टीम की, जो कि आपको आज के इस मुकाबले के अंदर खेलते हुए नजर आ सकती है। आपको सबसे पहले जो है ना यहाँ पे तिलक रत्न दिलशान नजर आएंगे। तिलक रत्न दिलशान जो है ना यहाँ पर कप्तान है श्रीलंका लीजेंड्स की टीम के और आपको जो है ना आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर एक पे खेलते हुए तिलक रत्न दिलशान नजर आएंगे, जो कि नंबर एक पर यहाँ पर बल्लेबाजी करेंगे। और वहीं पर अगर आप देखें तो आपको आज के इस मुकाबले के अंदर जो है नंबर दो पर खेलते हुए सनंत जयसूर्या नजर आएंगे। और नंबर तीन पर अगर आप नजर उठा के देखें तो आपको नंबर तीन पर खेलते हुए महिला उडावाटे यहाँ पे नजर आएंगे, जो कि नंबर तीन पर यहाँ पे बल्लेबाजी करेंगे आज के इस मुकाबले के अंदर। और वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें तो आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर चार पे उपुल तरंगा नजर आएंगे। उपुल तरंगा जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है और आपको जो है ना आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर चार पे खेल तो नजर आने वाले उपुल तरंगा, जो कि यहाँ पर आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर चार पे खेल तो नजर आएंगे उपुल तरंगा।
वहीं पर अगर आप नंबर पांच पे देखें तो आपको आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर पांच पे खेलते हुए आज चमारा सिल्वा नजर आएंगे, जो कि नंबर पांच पे खेलेंगे। नंबर छह पे खेलते हुए आपको Jeevan Mendis नजर आएंगे। सात पर खेलेंगे यहाँ पे गुनारत्ने। आठ पर खेलते हुए आपको इसरू उडाना नजर आएंगे। इसरू उडाना के बारे में मैं आपको बताऊं तो इसरू उडाना जो है ना एक गेंदबाज है, ये धीमी गति की गेंदें डालते हैं और ज्यादा जो गति है ना बल्लेबाज को देते नहीं है। जिस प्रकार से ड्वेन ब्रावो गेंदबाजी करते हैं ना उसी प्रकार के गेंदबाज है और आपको नंबर आठ पर गेंदबाजी करते हुए आपको आज के इस मुकाबले के अंदर इसरू उडाना नजर आएंगे। नंबर नौ पे आपको पीरा खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि बाएं हाथ के गेंदबाज हैं। नंबर दस पे रहेंगे यहाँ पे धमीका और नंबर ग्यारह पे आपको खेलते हुए यहाँ पे कौशल्य नजर आने वाले हैं। तो गाइस इसी के साथ देखा जाए तो यहाँ पे टॉस का समय हो चुका है। दोनों ही कप्तान यहाँ पे मैदान में आ चुके हैं। श्रीलंका लेजेंड्स के कप्तान तिलकरत्ने दिलशान मैदान में आ चुके हैं। क्या लगता है गाइस कौन सी टीम यहाँ पर टॉस को जीतेगी, श्रीलंका लेजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स? और टॉस को जीतने के बाद क्या पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया जाएगा या फिर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया जाएगा, देखने वाली बात है। और गाइस यहाँ पे की प्लेयर्स आज के रहने वाले हैं ड्वेन स्मिथ, जो कि आज काफी रन बना सकते हैं। और गाइस मैं आपको बता दूं पिच रिपोर्ट के बारे में, गाइस देखो इस मैदान के ऊपर जो कोई भी टीम पहले बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 80% मुकाबले जीतती है। जो कोई भी टीम गाइस यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करती है वो 80% मुकाबले जीतती है। और जो कोई भी टीम पहले गेंदबाज दूसरे पारी के अंदर गेंदबाजी करती है वो यहाँ पे 20% मुकाबले जीतती है। तो गाइस यही है कि अगर यहाँ पे श्रीलंका लेजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स जो कोई भी टीम यहाँ पर टॉस को जीतेगी ना वो गाइस पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लेगी। आप देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पे टॉस को जीतती है, श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का मुकाबला है। और देखा जाए तो दोनों ही कप्तान यहाँ पे मैदान में आते नजर आ रहे हैं। और अब जो है ना यहाँ पे सिक्का उछाला जाएगा। आप सभी तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस मुकाबले के अंदर जुड़े रहने के लिए। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का मुकाबला है। और गाइस देखते हैं कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतती है। टॉस का समय हो चुका है, जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब आज शेख कह रहे कि भाई वेस्ट इंडीज जो है ना मैच को जीतेगी और टॉस को भी। भाई देखते हैं, पहले टॉस को देख लेते हैं। टॉस यहाँ पे वेस्ट इंडीज जीतती है या फिर श्रीलंका। और टॉस को जीतने के बाद क्या पहले बल्लेबाजी करने का यहाँ पर निर्णय लिया जाता है या फिर पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया जाता है। गाइस आप लोग जो है ना अपनी अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा।
आप यहाँ पे टॉस के अंदर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को सपोर्ट कर रहे हो या फिर बांग्लादेश लीजेंड्स की टीम को यहाँ पर सपोर्ट कर रहे हो। और भाई यहाँ पे सिक्का उछलने वाला है, दोनों ही कप्तान मैदान में आ चुके हैं। जी हाँ, दोनों ही कप्तान, श्रीलंका लीजेंड्स के कप्तान और वेस्ट इंडीज लीजेंड्स के कप्तान दोनों ही यहाँ पर मैदान में आ चुके हैं। सिक्का यहाँ पर उछाला जाएगा। और गाइस मैंने आपको बता दिया हूँ कि गाइस यहाँ पे जो कोई भी टीम पहले बैटिंग करती है वो पहले मतलब 80 प्रतिशत मुकाबले जीतती है। मतलब पहले बैटिंग करना जो है ना इस पिच के ऊपर काफी आसान है। दूसरे पारी के अंदर गेंद रुक करके आता है। पिछले पांच मुकाबले जो कि इस मैदान के ऊपर खेले गए हैं वहां पे जो कोई भी टीम पहले बैटिंग करती है वो 80 प्रतिशत मुकाबले जीतती है। मतलब वही है कि यहाँ पे टॉस जीतो और टॉस जीतने के बाद पहले बैटिंग करो और मुकाबले को जीतो। काफी रोमांचक मुकाबला चलेगा श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का। तिलक रत्न दिलशान वहां पर आ चुके हैं, ब्रेन लारा भी आ चुके, सिक्का उछलेगा। आ, अर्जुन साहू जी का कमेंट है भाई टॉस, देखो टॉस यहाँ पे होने वाला है, दोनों ही कप्तान मैदान में आ चुके हैं और कहीं ना कहीं अभी सिक्का यहाँ पर उछलेगा। तो जब यहाँ पर सिक्का उछलेगा उसके बाद यहाँ पे पता चल जाएगा कि श्रीलंका लीजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स कौन सी टीम यहाँ पर टॉस को जीतती है, क्योंकि अभी तक जो है ना यहाँ पर टॉस हुआ नहीं है। दोनों ही कप्तान यहाँ पे मैदान में तो आ चुके हैं और आपस में जो है ना यहाँ पे बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं, आपस में बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं। पिच रिपोर्ट गाइस यही है कि जो कोई भी टीम यहाँ पे पहले बैटिंग करेगी उसके जीतने के चांसेस जो है ना अस्सी प्रतिशत हो जाते हैं। अब ये तो हालांकि टॉस के अंदर ही पता चलेगा श्रीलंका लेजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स कौन सी टीम जो है यहाँ पे टॉस को जीतती है। और गाइस आप लोग अपनी अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा आप किसको सपोर्ट कर रहे हो। आ, भाई वेस्ट इंडीज जीतेगी, ओके मेरे भाई काजिम अली भाई, देखते हैं वेस्ट इंडीज या फिर श्रीलंका लीजेंड्स कौन सी टीम जो है यहाँ पर टॉस को जीतती है। और वहीं पे गाइस अगर हम देखें तो हेड टू हेड में देखें तो गाइस श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है ना पिछले चार मुकाबले यहाँ पे कंटिन्यू जीती है। श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है ना पिछले चार मुकाबले कंटिन्यू जीती है और इनका विजय रथ जो है ना रुक नहीं रहा है। और चलिए गाइस देख लेते हैं टॉस के अंदर श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला शुरू होने वाला है, जहां पे अभी टॉस का सिक्का उछाला जाएगा। दोनों ही कप्तान यहाँ पे मैदान में आ चुके हैं। देखते हैं श्रीलंका की टीम यहाँ पे टॉस को जीतती है या फिर वेस्ट इंडीज की टीम जो है कहीं ना कहीं यहाँ पर टॉस को जीतने में कामयाब होती है। और टॉस को जीतने के बाद क्या पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया जाता है या फिर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया जाता है, यह भी देखना जो है ना कहीं ना कहीं दिलचस्प रहेगा। और आबास शेख जी हमारे साथ लगातार बन चुके हैं, काजिम अली हमारे साथ लगातार बन चुके हैं। आप सभी तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आ, सभी के सभी गाइस एक साथ मिलकर स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए, जिन्होंने भी स्ट्रीम को लाइक नहीं किया है। आप सभी तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस मुकाबले में जुड़े रहने के लिए। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला है।
और यहाँ पे गाइस टॉस अपडेट आ चुकी है, सिक्का उछाल दिया है। सिक्का जो है ना गाइस यहाँ पे तिलक रत्न दिलशान के हाथ में और दिलशान ने यहाँ पे सिक्का उछाला है। और टॉस क्या यहाँ पे हेड बोला है क्या? तो यहाँ पे ब्रेन लारा ने हेड का कॉल दिया है। अब देखते हैं यहाँ पे हेड आता है या फिर टेल आता है। अगर हेड आएगा तो फिर टॉस यहाँ पे वेस्ट इंडीज जीतेगी, लेकिन अगर टेल आएगा तो यहाँ पे जो है ना श्रीलंका टॉस जीतेगी। और माइक जो है ना सीधा श्रीलंका के पास के दिया गया है, तो शायद ऐसा लग रहा है कि श्रीलंका की टीम जो है कहीं ना कहीं यहाँ पर टॉस को जीती है। जी नहीं गाइस, जी नहीं, यहाँ पे कप्तान दिलशान के हाथ में सिक्का था, दिलशान ने जो है ना यहाँ पे सिक्के को उछाला, हेड का कॉल दिया था और यहाँ पे हेड आ चुका है और टॉस यहाँ पे जीत चुका है वेस्ट इंडीज की टीम ने। तो गाइस यहाँ पे आज के इस मुकाबले के अंदर जो टॉस है वो जीत ली है वेस्ट इंडीज की टीम ने। और वेस्ट इंडीज की टीम ने यहाँ पे पहले क्या ली है भाई, एक बार मैं चेक करके आपको बताता हूँ। और गाइस अब तक जब तक गाइस जितने भी लोग हमारे स्ट्रीम पे जुड़ चुके हैं सभी के सभी एक साथ मिलकर स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। जिन्होंने भी यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक नहीं किया, श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला है। और यहाँ पे गाइस वेस्ट इंडीज लीजेंड्स के कप्तान ब्रायन लारा ने टॉस को जीता है और टॉस को जीतने के बाद यहाँ पर फैसला किया है पहले गेंदबाजी करने का। और आज के इस मुकाबले के अंदर जो है आपको पहले बल्लेबाजी करते हुए श्रीलंका लीजेंड्स की टीम नजर आएगी। तो गाइस यहाँ पे श्रीलंका लीजेंड्स की टीम जो है ना इस धुआंधार मुकाबले के अंदर आपको पहले बल्लेबाजी करते हुए नजर आएगी। अब श्रीलंका लीजेंड्स की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पर कितने रन बना पाती है ये देखना दिलचस्प होगा। और गाइस मैं आपको बता दूं यहाँ पे टॉस भले ही वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती है, लेकिन गाइस आज का जो मैच है वो रायपुर इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जा रहा है। और गाइस इस मैदान की खासियत है, पिछले पांच मुकाबले इस मैदान के ऊपर जो खेले गए ना, वहां पे चार मुकाबले पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो भाई मुझे ये समझ में नहीं आया कि जब वेस्ट इंडीज की टीम ने टॉस को जीती तो यहाँ पर इनको पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया लेना चाहिए था, लेकिन इन्होंने जो है ना पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। तो भाई ये चीज तो बिल्कुल मेरे दिमाग से परे है, लेकिन कोई बात नहीं, देखते हैं। और वहीं पे गाइस देखते हैं हेड टू हेड मुकाबलों के आंकड़े क्या कहते हैं। तो गाइस अगर हम हेड टू हेड मुकाबलों के आंकड़ों के बारे में बात करें तो एक मुकाबला जो है ना अभी तक वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम और श्रीलंका लीजेंड्स की टीम के बीच खेला गया है और वो मुकाबले के अंदर श्रीलंका लीजेंड्स की टीम को जीत मिली थी। वहीं पे अगर आप देखें तो गाइस श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है ना पिछले चार मुकाबले यहाँ पे कंटिन्यू जीती है। जी हाँ, श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है ना गाइस कंटिन्यू चार मुकाबले जीत चुकी है। और वहीं पे वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की बात करें तो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की जो टीम है पिछले पांच में से तीन मुकाबले जीती है और दो मुकाबले यहाँ पे आ रही है।
आज रुक जाएगा भाई। अच्छा आज विजय रथ रुक जाएगा, ऐसे कह रहे हो क्या? कब होगा टॉस हो चुका है। वेस्ट इंडीज प्लेइंग इलेवन बताइए। देखो देखो भाई वेस्ट इंडीज की प्लेइंग इलेवन मैं आपको बता रहा हूँ। मुझे कुछ मिनट का समय दीजिए क्योंकि यहाँ पे जो है ना आ, इस सीरीज़ के अंदर जो टॉस है वो थोड़े काफ़ी लेट अपडेट होते हैं। और अभी तक यहाँ पे प्लेइंग इलेवन अपडेट नहीं मेरे पास गाइस श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन है कहीं ना कहीं तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके पहले गाइस मैं आपको जो है ना पिच के बारे में बता देता हूँ क्योंकि पिच रिपोर्ट जानना बेहद ही ज़रूरी है आप सभी तमाम लोगों के लिए। क्योंकि गाइस अगर आप पिच रिपोर्ट जानोगे तभी आप कहीं ना कहीं पैसे कमा पाओगे। अगर गाइस आप देखें तो आज का मुकाबला जो है ना यहाँ पे खेला जा रहा है आ, नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम जो कि रायपुर में मौजूद है। हवा का टेम्परेचर है ग्यारह दशमलव एक किलोमीटर प्रति घंटा। और बात करें अगर हम यहाँ पे ह्यूमिडिटी की तो 80 प्रतिशत यहाँ पे ह्यूमिडिटी मौजूद है। और मोस्ट लाइकली जो वेदर है ना यहाँ पे क्लाउडी है मतलब यहाँ पे बादल आसमान के ऊपर छाए हुए हैं, लेकिन बारिश आने के जो मतलब चांसेस है ना वो थोड़ी सी कम है। वहीं पे अगर हम बात करें पिच के बारे में तो गाइज ये देखो, ये रहा पिच का प्रीव्यू। तो गाइज जो कोई भी टीम यहाँ पे पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 177 रन बनाती है, और जो कोई भी टीम यहाँ पर दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है ना वो यहाँ पर 166 रन बनाती है। मतलब अगर आप देखें तो गाइस जो कोई भी टीम पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो 177 रन बनाती है, और जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो 166 रन बनाती है। बात करें पिच के हाईएस्ट टोटल के बारे में तो पिच का जो गाइस हाईएस्ट टोटल है वो है 213 का। गाइस मैं आपको बता दूं अभी तक इस मैदान के ऊपर जो है ना 213 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं, और पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो है यहाँ पे 213 का। बात करें अगर हम पिच के हाईएस्ट रन चेस की तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो है 177 का। मतलब गाइस बिल्कुल साफ है कि जो कोई भी टीम टॉस को जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी मतलब पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जो है इस मुकाबले को ज्यादातर जीतती है। और गाइस आप लोग अपनी अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा, तब तक गाइस मैं आपको प्लेइंग इलेवन बता देता हूँ कि प्लेइंग इलेवन यहाँ पर अपडेट हो चुकी है। और गाइस सबसे पहले हम देख लेते हैं वेस्ट इंडीज की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो गाइस देखो वेस्ट इंडीज की टीम की तरफ से आपको कप्तानी करते हुए यहाँ पे ब्रायन लारा नजर आएंगे, जो कि आपको आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर एक पर खेलते हुए नजर आएंगे ब्रायन लारा, जो कि टीम के कप्तान है। और वहीं पे अगर आप देखें तो नंबर दो पे खेलते हुए आपको किक एडवर्ड्स नजर आएंगे, जो कि आपको नंबर दो पर यहाँ पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे किक एडवर्ड्स। और नंबर तीन पे अगर आप देखें तो आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर तीन पे आ, सुलेमान बैन खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर तीन पे खेलेंगे सुलेमान बैन। नंबर चार पे अगर आप देखें तो आपको आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर चार पे खेलते हुए डांजा हयात नजर आएंगे, जो कि आपको आज के इस मुकाबले के अंदर जो है ना नंबर चार पे खेलते नजर आने वाले हैं डांजा हयात। नंबर पांच पे अगर आप देखें तो नंबर पांच पे खेलते हुए आपको देवेंद्र बिशो खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर पांच पे बल्लेबाजी करते हुए आपको देवेंद्र बिशो नजर आएंगे।
वहीं पे अगर आप नंबर छह पे देखें तो आज के इस मुकाबले के अंदर आपको नंबर छह पे खेलते हुए जीरोम टेलर नजर आएंगे, जो कि आपको आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर छह पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे वेस्ट इंडीज की टीम की तरफ से। नंबर सात पे अगर आप देखें तो नंबर सात पे खेलते हुए आपको विलियम नजर आएंगे, जो कि नंबर सात पर खेलेंगे विलियम। आपको आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर आठ पे खेलते हुए नारा सिंह नजर आएंगे, जो कि नंबर आठ पे खेलेंगे। नंबर नौ पे खेलते हुए आपको ड्वेन स्मिथ यहाँ पे नजर आएंगे आज के इस मुकाबले के अंदर, जो कि आपको नंबर नौ पर यहाँ पर खेलते हुए नजर आने वाले हैं ड्वेन स्मिथ। नंबर दस पे यहाँ पर खेलेंगे कृष्णा कुम कृष्णमार सांटो के और नंबर ग्यारह पे खेलेगी डैरन पॉवेल। तो ये जो है ना कुल मिलाकर के यहाँ पे प्लेइंग इलेवन रहने वाली है वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम की। और भाई देखो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम अच्छी है, लेकिन भाई ये एक बूढ़ी टीम है कहीं ना कहीं, और तभी इनका नाम यहाँ पे लीजेंड्स दिया गया। ब्रेन लारा है टीम के अंदर, किक एडवर्ड्स है, सुलेमान बैन है, डांजा हयात है, देवेंद्र बिशो है, जेरोन टेलर है, विलियम पार्किंस है, नारा सिंह है, ड्वेन स्मिथ है, कृष्ण कुमार सांटोकी है और डारन पॉवेल है। वहीं पे अगर हम बात करें श्रीलंका लीजेंड्स की प्लेइंग इलेवन के बारे में तो गाइस आपको आज के इस मुकाबले के अंदर श्रीलंका लीजेंड्स की टीम की तरफ से पारी की शुरुआत करते हुए यहाँ पे जो है ना तिलक रत्न दिलशान नजर आएंगे और दिलशान के साथ जो है ना आपको यहाँ पे उपुल तरंगा आज के इस मैच के अंदर आपको नजर आएंगे। और अगर आप देखें तो गाइस उपुल तरंगा जो है ना यहाँ पर विकेट कीपर बल्लेबाज है और आपको जो है ना नंबर दो पर बल्लेबाजी करते हुए आज के इस मुकाबले के अंदर आपको उपुल तरंगा नजर आएंगे, जो कि यहाँ पर नंबर दो पर बल्लेबाजी करेगी उपुल तरंगा। वहीं पे अगर आप नंबर तीन पे देखें तो नंबर तीन पे आपको यहाँ पे इसरू कुमार इसरू उड़ाना खेलते नजर आएंगे, जो कि नंबर तीन पर यहाँ पे बल्लेबाजी करेंगे। नंबर चार पे यहाँ पे खेलते हुए आपको Asela Gunaratne नजर आएंगे। नंबर पांच पे यहाँ पे खेलेंगे सनंत जयसूर्या। छह पर खेलेंगे यहाँ पे Nuwan Kulasekara. सात पर खेलेंगे ईशान जयरत्ने। आठ पे खेलेंगे चतुरंग द सिल्वा। नौ पे रहे Jeevan Mendis. दस पे है Chamara Silva और नंबर ग्यारह पे है Mahela Udawatte. तो ये जो है ना कुल मिलाकर के यहाँ पे प्लेइंग इलेवन है। और यहाँ पे टॉस जो है ना वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती है और पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। अब टॉस तो यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती है, लेकिन क्या मैच भी यहाँ पर वेस्ट इंडीज की टीम जीत पाएगी, ये कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल रहेगा। और गाइस आप यहाँ पे आज के इस मुकाबले के अंदर श्रीलंका लीजेंड्स की टीम को यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को जो है ना आप यहाँ पे सपोर्ट करो, कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। और गाइस मैं आपको एक चीज और बता दूं, ये जो है ना सेमीफाइनल मैच है। अगर यहाँ पे श्रीलंका लीजेंड्स की टीम यहाँ पे इस मुकाबले को जीतेगी तो यहाँ पर जो है ना इंडिया लीजेंड्स के साथ फाइनल खेलेगी। इंडिया लीजेंड्स की जो टीम है वो ऑलरेडी फाइनल में पहुंच चुकी है और अगर यहाँ पे आज श्रीलंका की टीम जीतेगी तो श्रीलंका लीजेंड्स की टीम फाइनल खेलेगी। और वहीं पे अगर यहाँ पे आज वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जीतती है तो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जो है ना यहाँ पर फाइनल खेलेगी।
अब भाई देखते हैं श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला है। श्रीलंका लीजेंड्स की टीम यहाँ पर जीतने में कामयाब रहती है या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहती है, ये एक बड़ा सवाल रहेगा। और गाइस आपको अगर कुछ भी सवाल पूछना होगा इस लाइव मैच से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ लीजिएगा। मैं जो अभी आप लोगों के सारे सवालों के जवाब यहाँ पे देने वाला हूँ। तो अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप जो है गाइस नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर यहाँ पे पूछ लीजिए। मैं जो है आप लोगों के सारे सवाल यहाँ पे दूंगा। श्रीलंका लीजेंड्स बनाम यहाँ पर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला शुरू होता आपको नजर आएगा। आप देखते हैं कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। अगर आप देखें तो देखो श्रीलंका लीजेंड्स की टीम इनको बहुत अच्छी लग रही है, मजबूत लग रही है। और श्रीलंका लीजेंड्स की टीम यहाँ पर पहले बल्लेबाजी भी करेगी। अगर देखें तो श्रीलंका लीजेंड्स की टीम को अगर ये मुकाबला जीतना है ना तो तिलक रत्न दिलशान का बल्ला चलना बहुत ही जरूरी है। और साथ ही में इनके जो साथी बल्लेबाज है उपुल तरंगा, अगर ये दोनों बल्लेबाज जो है ना शुरू का अगर पावर प्ले भी खेल जाते हैं ना, जी हाँ, अगर उपुल तरंगा और उपुल तरंगा के साथ अगर तिलक रत्न दिलशान ये दोनों ही बल्लेबाज अगर पावर प्ले भी खेल जाते हैं ना तो भी भाई ये कहानी को पूरा बदल के रख सकते हैं। क्योंकि ये दोनों बल्लेबाज अगर जब सेट हो जाते हैं ना तो फिर भाई इनके बल्ले पे गेंद काफी बढ़िया तरीके से आती है। और तिलक रत्ना को, तिलक रत्न दिलशान को तो हम सब करीब से जानते हैं कितने धाकड़ बल्लेबाजों में से ये एक है। और वहीं पे अगर हम देखें तो आपको जो है नंबर तीन पे खेलते हुए इसरू उडाना नजर आएंगे। इसरू उडाना जो है ना गाइस एक गेंदबाज है और गेंदबाजी के साथ साथ ये बल्लेबाजी भी करना जानते हैं। इसरू उडाना जो है ना ज्यादातर गेंदें धीमी गति की डालते, ज्यादा गति देते नहीं अपनी गेंदों के अंदर। और नंबर तीन पे यहाँ पे इसरू उडाना इसरू उडाना खेलते हुए नजर आएंगे। वहीं पे अगर आप आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर चार पे देखें तो आपको जो है नंबर चार पे खेलते हुए आसीला गुनारत्ने नजर आएंगे, जो कि नंबर चार पे खेलेंगे। बात करें तो उन्होंने लगभग गेंदबाजी भी कर सकते हैं गुरु रत्ने और बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। और आपको नंबर चार पर खेलते हुए असीला गुरु रत्ने नजर आएंगे। वहीं पे वहीं पे अगर हम नंबर पांच पे देखें तो आपको जो है आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर पांच पे खेलते हुए सनंत जयसूर्या यहाँ पे नजर आएंगे। तो गाइस आपको जो है नंबर पांच पर यहाँ पे खेलते हुए सनंत जयसूर्या नजर आएंगे, जो कि आपको आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर पांच पे खेलते हुए सनंत जयसूर्या नजर आएंगे। नंबर छह पे अगर आप देखें तो नंबर छह पे यहाँ पे कुला सेकरा नजर आएंगे। कुला सेकरा भी एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि कहीं ना कहीं गेंदबाजी भी कर सकते हैं और बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। आपको एक ऑलराउंडर की भूमिका में जो है ना यहाँ पे कुला साकरे नजर आएंगे, जो कि आपको नंबर छह पे नजर खेलते हुए नजर आएंगे कुला सेकरा। नंबर सात पर अगर आप देखें तो आपको आज के इस मुकाबले के नंबर सात पे खेलते हुए ईशान जयरत्ने नजर आएंगे, जो कि नंबर सात पर यहाँ पे बल्लेबाजी करेंगे। नंबर आठ पे यहाँ पे आपको चतुरंगा द सिल्वा नजर आएंगे। नंबर नौ पे रहेंगे यहाँ पे जीवन मेंडिस। नंबर दस पे रहेंगे यहाँ पे चमारा सिल्वा। और नंबर ग्यारह पे जो है ना यहाँ पे आपको खेलते हुए महिला उदावट्टे नजर आएंगे। तो ये जो है ना कुल मिलाकर के प्लेइंग इलेवन है श्रीलंका लेजेंड्स की टीम की। और गाइज मैं आपको बता दूं यहाँ पे टॉस जो है ना जीती है श्रीलंका लेजेंड्स वेस्ट इंडीज की टीम ने और पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। और गाइज मैं आपको पिच रिपोर्ट के बारे में बता दूं तो गाइज अगर आप देखें ना तो जो कोई भी टीम इस मैदान के ऊपर पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है ना वो लगभग 80 प्रतिशत मुकाबले को जीतती है। मतलब गाइस जो कोई भी टीम इस रायपुर के मैदान के अंदर पहले बल्लेबाजी करती है वो पहले 80 प्रतिशत मुकाबले जीतती है। टॉस कौन जीता है भाई? टॉस यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती और पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। और मैं आपको अभी बता ही रहा था कि गाइस पिछले पांच मुकाबले जो कि इस मैदान के ऊपर खेले गए हैं ना, वह उसमें से चार मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीती है और एक मुकाबला जो है ना यहाँ पर पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने जीती है। तो भाई मेरे हिसाब से तो अगर वेस्ट इंडीज की टीम पहले बैटिंग करने का डिसीजन लेती तो वो बहुत अच्छा रहता। और बात करेगा यहाँ पे हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में कि किसका पकड़ा ज्यादा भारी है, श्रीलंका की टीम का या फिर वेस्ट इंडीज की टीम का। अगर गाइस आप देखें ना तो श्रीलंका लीजेंड्स और वेस्ट इंडीज लीजेंड्स के बीच में आ, लगभग एक मुकाबला अभी तक के खेला गया है और उस एक, एक मुकाबले को जो है ना श्रीलंका लीजेंड्स की टीम ने जीती है। मतलब अगर आप देखें तो कहानी जो है ना यहाँ पे एक जीरो की है। और वहीं पे अगर हम बात करें तो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की जो टीम है पिछले पांच में से जो है ना तीन मुकाबले यहाँ पे जीती है और दो मुकाबले हारी है। और वहीं पे अगर हम बात करें श्रीलंका लीजेंड्स की टीम के बारे में तो श्रीलंका लीजेंड्स की टीम अगर आप देखें तो श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है पिछले पांच में से चार मुकाबले जीती है और मात्र एक मुकाबला हारी है। और श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है ना गाइस पिछले चार मुकाबले यहाँ पे कंटिन्यू जीती है। जी हाँ, श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है ना पिछले चार मुकाबले यहाँ पर कंटिन्यू जीती है। तो कहीं ना कहीं भाई श्रीलंका लीजेंड्स की टीम का जो विजय रथ है ना यहाँ पे बरकरार है। और मेरे ख्याल से तो भाई यहाँ पे श्रीलंका लीजेंड्स की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है और पहले बल्लेबाजी करते हुए अगर यहाँ पे 160 170 रन बना लेती है तो भाई वो मैच विनिंग टोटल हो सकता है। और वहीं पे गाइस अगर हम बात करें पिच के बारे में तो पिच के बारे में भी आपको मैं काफी सारी जानकारी भी दे देता हूँ जो कि आपके काफी काम आगी, काफी काम आने वाली है। तो गाइस अगर आप देखें तो आज का मैच जो यहाँ पे खेला जा रहा है रायपुर इंटरनेशनल स्टेडियम में। और गाइस जो कोई भी टीम यहाँ पे पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो पहले बल्लेबाजी करते हुए 177 रन बनाती है और जो कोई भी टीम यहाँ पे दूसरे पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 166 रन बनाती है। मतलब गाइस ज्यादातर जो मुकाबले है ना इस मैदान के ऊपर पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीती है। पिछले पांच मुकाबले जो कि इस मैदान के ऊपर खेले गए वहां पे जिसने भी पहले बल्लेबाजी करी है वो मुकाबले को जीती है।
वहीं पे अगर हम बात करें पिच के हाईएस्ट टोटल की, तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो है 213 का, और वो भी गाइस श्रीलंका लेजेंड्स की टीम ने बनाई है इस पिच के ऊपर। तो श्रीलंका की टीम ने काफी सारे मुकाबले खेल चुके हैं इस पिच के ऊपर, तो काफी ज्यादा उनको पता भी होगा कि ये पिच जो है किस तरीके से यहाँ पे बिहेव करती है। और वहीं पे अगर आप देखें तो गाइस पिच का जो लोवेस्ट टोटल है वो है 143 का। और बात करें पिच के हाईएस्ट रन चेस की, तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो यहाँ पे 177 का है। और वही मैं कह रहा हूँ कि अगर यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करते हुए श्रीलंका की टीम 160 180 रन बना लेती है तो ये कहीं ना कहीं एक मैच विनिंग टोटल रहेगा। और गाइस मैं आपको बता दूं इस मैदान के ऊपर जो है ना 177 रनों से ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। आपको बता दूं गाइस इस मैदान के ऊपर जो है ना 177 रनों से ज्यादा रन यहां पर चेस नहीं हुए हैं। ये भी गाइस एक बड़ी चीज है। अगर आप देखें तो गाइस इस मैदान के ऊपर जो है ना 177 रनों से ज्यादा रन चेस नहीं हुए हैं। और ये जो है ना गाइस एक फाइनल मैच है, मतलब सेमीफाइनल है। और जो कोई भी टीम गाइस इस मुकाबले को जीतेगी, अगर यहाँ पे श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को जीतती है तो श्रीलंका का जो टिकट है वो फाइनल के लिए कट जाएगा और भारत और श्रीलंका का आपका आपको फाइनल देखने को मिल सकता है। लेकिन वहीं पे अगर आज यहाँ पे वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जीतती है तो आपको भारत और वेस्ट इंडीज का यहाँ पे फाइनल देखने को मिल सकता है। तो डू और डाई का मुकाबला है, फाइनल पे जो है ऑलरेडी भारत की टीम पहुंच चुकी है। अगर देखें तो फाइनल में जो है ना गाइस ऑलरेडी भारत की टीम यहाँ पे पहुंच चुकी है। आप देखना यहाँ पर दिलचस्प रहेगा कौन सी टीम यहाँ पर इस मुकाबले को जीतने में कामयाब रहती है, श्रीलंका या फिर वेस्ट इंडीज की टीम। और प्लेयर्स देखें तो कहीं ना कहीं मैदान में भी आ रहे हैं। आप देखने वाली बात है कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला है। और जो कोई भी टीम गाइस, मैं आपको बता रहा हूँ वापिस से गाइस, जो कोई भी टीम गाइस इस मुकाबले में से मैदान के ऊपर पहले बल्लेबाजी करती है वो लगभग 80% मुकाबले जीतती है। और भाई मेरे ख्याल से तो वेस्ट इंडीज से गलती हो चुकी है। अगर वेस्ट इंडीज की टीम ने टॉस को जीती थी तो पिच को देखते हुए उनको पहले बल्लेबाजी करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने जो है ना गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है, जो कि भाई बिल्कुल मेरे समझ से परे है। आप पता नहीं भाई क्या ही सोचा है उन्होंने। और अगर हम देखें तो गाइस ये रही श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन और श्रीलंका की जो टीम है आपको आज के इस मुकाबले के अंदर पहले बल्लेबाजी भी करते हुए नजर आएंगी। और श्रीलंका की टीम की तरफ से आपको जो है ना तिलकरत्ने दिलशान और दिलशान के साथ जो है ना आपको उपुल तरंगा पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। और गाइस दिलशान और उपुल तरंगा ये दोनों जो है ना एक ऐसे बल्लेबाज है कि अगर ये दोनों बल्लेबाज चल जाते हैं तो फिर भाई मुकाबले को जीतने से जो है ना कोई भी यहाँ पे रोक नहीं सकता है।
अगर आप देखें तो दिलशान जो कि टीम के कप्तान है और उपुल तरंगा जो कि टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज है। और अगर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को मुकाबला जीतना है तो दिलशान और दिलशान के साथ जो उपुल तरंगा जो है ना, इनको पावर प्ले के अंदर ही आउट करना होगा, वरना अगर ये पावर प्ले के अंदर आउट नहीं होते हैं तो फिर समझो कि भैया कहानी समाप्त है। और वहीं पे अगर आप देखें तो आपको जो है आज के इस मुकाबले के अंदर नंबर तीन पे खेलते हुए आपको इसरो उड़ाना नजर आएंगे, जो कि आपको नंबर तीन पर जो है ना यहाँ पे बल्लेबाजी करते नजर आएंगे आज के इस मुकाबले के अंदर इसरो उड़ाना, जो कि नंबर तीन पर यहाँ पे बल्लेबाजी करेंगे इसरो उड़ाना। वहीं पे अगर आप नंबर चार पे देखें तो नंबर चार पे खेलते हुए आपको आज के इस मुकाबले के अंदर Asela Gunaratne नजर आएंगे, जो कि यहाँ पे नंबर चार पे बल्लेबाजी करेंगे Asela Gunaratne. नंबर पांच पे खेलते हुए आपको Sanath Jayasuriya नजर आएंगे। नंबर छह पे खेलते हुए आपको Nuwan Kulasekara नजर आएंगे। नंबर सात पे आपको जो है ना ईशान जयरत्ने नजर आएंगे। आठ पे खेलेंगे चतुरंगा द सिल्वा। नौ पर खेलेंगे यहाँ पे Jeevan Mendis. नंबर दस पे खेलते हुए आपको यहाँ पे Chamara Silva नजर आएंगे और नंबर ग्यारह पे आपको Mahela Udawatte नजर आएंगे। तो ये जो है ना कुल मिलाकर के Sri Lanka Legends की टीम की प्लेइंग इलेवन है। अब टॉस तो यहाँ पे जो है ना वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती है, लेकिन कहीं ना कहीं मुकाबला जो है ना Sri Lanka Legends की टीम जीत सकती है। नित्यम सिंह जी कह रहे चैट के अंदर कि वेस्ट इंडीज की टीम जो इस मुकाबले को जीतेगी। भाई देखो टॉस जो है ना कहीं ना कहीं यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम जीत चुकी है, लेकिन टॉस के साथ साथ क्या मैच भी यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम जीत पाएगी, ये कहीं ना कहीं देखना दिलचस्प रहेगा, काफी रोमांच के मुकाबला रहेगा। और ये गाइस सेमीफाइनल मैच है। अगर यहाँ पे आज श्रीलंका जीतती है तो श्रीलंका फाइनल खेलेगी भारत के साथ, और वहीं पे अगर आज वेस्ट इंडीज की टीम जीतती है तो वेस्ट इंडीज की टीम जो है ना यहाँ पे फाइनल खेलेगी इंडिया लीजेंड्स के साथ। आप देखते हैं सेमीफाइनल मुकाबले के अंदर कौन सी टीम जो है मुकाबले को जीतती है। गाइस आप यहाँ पे Sri Lanka Legends की टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को जो है आप इस मुकाबले के अंदर सपोर्ट कर रहे हो, अपने अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा। और यहाँ पे नित्यम सिंह जी लगातार बने हुए, काजिम अली जी हमारे साथ बने हुए हैं। और यहाँ पे आपको Sri Lanka Legends की कप्तानी करते हुए Tillakaratne Dilshan नजर आएंगे और वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की कप्तानी करते हुए यहाँ पे आपको ब्रेन लारा नजर आएंगे। और भाई देखो Tillakaratne Dilshan और उपुल तरंगा जो है ना पारी की शुरुआत यहाँ पर करेंगे। और देखते गाइस यहाँ पे अगर हम देखें तो गाइस पिच का जो स्कोर है, मतलब जो कोई भी टीम गाइस यहाँ पर पहले बल्लेबाजी करती है, रायपुर के मैदान में मैच खेला जा रहा है नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम में, और जो कोई भी टीम यहाँ पे गाइस पहले पारी के अंदर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 177 रन बनाती है, और जो कोई भी टीम दूसरे पारी के अंदर यहाँ पर बल्लेबाजी करती है वो यहाँ पे 166 रन बनाती है। मतलब जो है ना गाइस पहले बल्लेबाजी करना इस पिच के ऊपर काफी आसान है, दूसरे पारी के अंदर गेंद थोड़ा सा रुक करके आता है और कहीं ना कहीं थोड़ा सा फंस करके भी आता है।
और बात करें यहाँ पे पिच के हाईएस्ट टोटल की, तो पिच का जो हाईएस्ट टोटल है वो यहाँ पे 213 का है। गाइस मैं आपको बता दूं अभी तक जो है ना इस मैदान के ऊपर 213 रनों से ज्यादा रन नहीं बने हैं। अगर आज यहाँ पे श्रीलंका की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 213 रनों से ज्यादा रन बना लेती है तो एक नया रिकॉर्ड जो है पिच के ऊपर बन जाएगा। और वहीं पे अगर हम बात करें पिच के लोवेस्ट टोटल के बारे में, तो पिच का जो लोवेस्ट टोटल है वो है यहाँ पे 143 का। और बात करें पिच के हाईएस्ट रन चेस की, तो पिच का जो हाईएस्ट रन चेस है वो यहाँ पे है 177 का। गाइस मैं आपको बता दूं अभी तक अगर आप देखें ना तो इस पिच के ऊपर 177 रनों से ज्यादा रन अभी तक के चेस नहीं हुए। अगर आज यहाँ पे श्रीलंका की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 177 रनों से ज्यादा रन बना लेती है तो जीतने के चांसेस इनके बढ़ जाएंगे। और वहीं पे अगर हम बात करें वेदर कंडीशंस की, तो गाइस आज का जो मैच है खेला जा रहा है नारायण सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम जो कि रायपुर में है। और बात करें यहाँ पे तो 80% यहाँ पे ह्यूमिडिटी है और यहाँ पे देखा जाए तो क्लाउडी सा वेदर है, लेकिन इस वक्त जो है ना मौसम बिल्कुल साफ है और बारिश आने की बिल्कुल भी यहाँ पे गुंजाइश नहीं है। तो आपको जो है ना पूरे के पूरे 20 ओवर का एक शानदार मुकाबला होते हुए नजर आएगा। और यहाँ पे नारदी रोबोट कह रहे हैं कि भैया श्रीलंका लीजेंड्स की टीम इस मुकाबले को जीतेगी। भाई मुझे भी ये लगता है कि श्रीलंका लीजेंड्स की टीम इस मुकाबले को जीतेगी। और वहीं पे गाइस अगर हम देखें तो पिच का जो आंकड़ा कुछ ये कहता है, तो गाइस हेड टू हेड मुकाबलों के अंदर देखें तो श्रीलंका लीजेंड्स और वेस्ट इंडीज लीजेंड्स जो है ना एक बार आमना सामना हो चुका है दोनों ही टीमों का। और वहां पे जो है ना गाइस श्रीलंका लीजेंड्स की टीम ने जीती थी और वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को वहां पे हार का सामना करना पड़ा था। तो मतलब गाइस यहाँ पे हेड टू हेड मुकाबलों के अंदर श्रीलंका लीजेंड्स के जो आंकड़े हैं ना वो काफी अच्छे हैं। और वहीं पे अगर हम बात करें तो अगर आप देखें तो श्रीलंका लीजेंड्स की जो टीम है ना पिछले चार मुकाबले यहाँ पर कंटिन्यू जीत कर आई है। तो यहाँ पे श्रीलंका लीजेंड्स की टीम के पास कॉन्फिडेंस भी काफी ज्यादा है क्योंकि चार मुकाबले कंटिन्यू जीत कर यहाँ पे आई है। और वहीं पे अगर हम बात करें वेस्ट इंडीज लीजेंड्स के बारे में, तो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की जो टीम है पिछले पांच में से तीन मुकाबले जीती है और दो मुकाबले हारी है। और गाइस मैं आपको बता दूं ये मैच है शुरू होने वाला है। India legends sorry Sri Lanka legends बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का सेमीफाइनल टू मैच है। और यहाँ पे अगर आज श्रीलंका की टीम जीतती है तो गाइस फाइनल में पहुंचेगी, और अगर वेस्ट इंडीज की टीम जीतती है तो वेस्ट इंडीज की टीम जो है ना फाइनल में पहुंचेगी। करो या मरो का मुकाबला है। और गाइस ये मैच है शुरू होने के पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को जो है ना इस मुकाबले को बिल्कुल फ्री में देखना है और गाइस आपको ऑनलाइन आईडी खरीदनी है तो मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ कोहिनूर ऑनलाइन बुक है, भारत की काफी ट्रस्टेड ऑनलाइन बुक है। यहाँ पे गाइस आप जो है व्हाट्सएप पे मैसेज करके आईडी परचेज कर सकते हो।
और मुकाबले को बिल्कुल फ्री में देख करके पैसे कमा सकते हो। और गाइस मैंने जो व्हाट्सएप नंबर है ना वो चैट के अंदर डाल दिया है, यहाँ पे मैसेज कीजिए, आईडी खरीदिए और यहाँ पे जो है ना ढेर सारा पैसा कमाइए। और गाइस आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिए आप श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को सपोर्ट कर रहे हो या फिर जो है ना वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम को जो है यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो। अब ये तो आने वाले वक्त ही बताएगा कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पे जीतती है। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का मुकाबला है। प्लेयर्स यहाँ पे मैदान में आ चुके हैं तिलक रत्न दिलशान और तिलक रत्न दिलशान के साथ अगर आप देखें तो उपुल तरंगा जो है ना आपको यहाँ पर पारी की शुरुआत करते नजर आएंगे। श्रीलंका लेजेंड्स की टीम की तरफ से उपुल तरंगा और उपुल तरंगा के साथ आपको यहाँ पे जो है ना दिलशान नजर आएंगे। और अगर ये दोनों ही बल्लेबाज चल जाते हैं तो फिर भैया एक बड़ा टोटल मिल जाएगा वेस्ट इंडीज की टीम को और फिर वो जो रन चेस है ना वो करने में यहाँ पे हालत कहीं ना कहीं काफी टाइट हो जाएगी। अब ये तो आने वाले वक्त ही बताएगा कि श्रीलंका लेजेंड्स इस मुकाबले को जीतती है या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम। टॉस की बात करें तो टॉस यहाँ पे जो है ना श्रीलंका वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम ने जीती है और वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम ने टॉस को जीतने के बाद पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। और आपको जो है ना आज के इस मुकाबले के अंदर पहले बल्लेबाजी करते हुए श्रीलंका लेजेंड्स की टीम नजर आएगी। आप देखते हैं श्रीलंका लेजेंड्स की जो टीम है पहले बल्लेबाजी करते हुए यहाँ पे कितने रन बना पाती है। और गाइज आप लोग जो है ना अपनी अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिए, आप यहाँ पे श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को सपोर्ट कर रहे हो या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम को सपोर्ट कर रहे हो। क्या लगता है गाइस श्रीलंका लेजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स, कौन सी टीम इस मुकाबले को जीती है? वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम ने टॉस को यहाँ पर जीता है, गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। भाई मैंने दिलशान को कैप्टन, वाइस कैप्टन स्मिथ को बनाया है। अरे राकिब भाई आज तो आप पक्का बताएगा यहाँ पर जीतोगे कॉन्टेस्ट और कम से कम आप आठ करोड़ का इनाम जीतोगे राकिब भाई। और भैया थोड़ी सी पार्टी वार्टी दे देना राकिब भाई अगर आप जीत जाते हो तो। बहुत बहुत शुक्रिया राकिब भाई, लाइक कर देना। और मैंने आपको इंस्टाग्राम पे तो मैसेज किया था, आ, आपने मेरे को रिप्लाई नहीं दिए। भाई मैं सच्ची बोलूँ तो भाई मैं फैंटेसी तो नहीं खेलता हूँ, लेकिन बाकी जो सेशंस होते हैं, भाव होते हैं, वो मैं खेलता हूँ। इस वक्त गाइस अगर आप वेस्ट इंडीज की टीम में तीन सौ सत्तर रुपये लगाओगे तो आपको हजार रुपये के आसपास मिलेंगे। अगर आप वेस्ट इंडीज की टीम पे गाइस अभी तीन सौ सत्तर रुपये लगाओगे तो यहाँ पे आपको हजार रुपये मिलेंगे। थर्टी सेवन, थर्टी सेवन पैसों का भाव चल रहा है। और चले गाइस यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम गेंदबाजी करने के लिए आ रही है और तिलक रत्न दिलशान के साथ साथ देखा जाए तो उपुल तरंगा दोनों ही बल्लेबाज बिल्कुल तैयार है और यहाँ पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आने वाले हैं। उपुल तरंगा, उपुल तरंगा के साथ जो है ना यहाँ पर तिलक रत्न दिलशान जो है ना मैदान में आते हुए नजर आ रहे हैं और मुकाबला शुरू हो चुका है। श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का यह मुकाबला है, जहां पे टॉस जीती है वेस्ट इंडीज की टीम ने और पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। और आज के जो गाइस एम्पायर है उमेश दुबे और आर सिंह, ये दोनों ही मैदान में आ चुके हैं। और यहाँ पे ब्रायन लारा की टीम यहाँ पर आ चुकी है मैदान के अंदर। ब्रायन लारा की टीम बोलने से वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की जो टीम है मैदान में आ चुकी है और मुकाबला यहाँ पर शुरू होता हुआ नजर आ रहा है। और श्रीलंका लीजेंड्स की टीम की तरफ से आपको उपुल तरंगा और उपुल तरंगा के साथ जो है ना आपको दिलशान यहाँ पे नजर आएंगे। अब देखने वाली बात है कौन सी टीम यहाँ पे जो है इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का यह मुकाबला है जो कि आपको अब से कुछ देर बाद शुरू होता हुआ जो है नजर आएगा। अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा श्रीलंका लीजेंड्स की टीम यहाँ पर इस मुकाबले को जीतती है या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। और गाइस सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और यहाँ पे गेंद जो है ना देखते किसको दी जाती है, पहला ओवर कौन डालता है। काफी रोमांचक मुकाबला गाइस, सभी के सभी एक साथ मिलकर लाइक कर दीजिए जिन्होंने भी लाइक नहीं किया है। आप सभी तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो गाइस चलिए, जैसे कि मैंने कहा था, और यहाँ पे जो है ना गाइस पारी की शुरुआत करने के लिए महिला उटावट्टे आए हैं और यहाँ पे सनंत जयसूर्या आए हैं। यहाँ पे दिलीप रत्ने दिलशान नहीं आए हैं पारी की शुरुआत करने के लिए। भाई मैं थोड़ा सा यहाँ पे शौक हो चुका हूँ, यहाँ पे दिलशान पारी की शुरुआत करने के लिए नहीं आए हैं, यहाँ पे सनंत जयसूर्या आए हैं। और सनंत जयसूर्या के साथ अगर आप देखें तो यहाँ पे महिला उटावट्टे आ चुके हैं पारी की शुरुआत यहाँ पर करने के लिए। और बात करें तो यहाँ पे गेंदबाजी करने के लिए बुलाया गया है डैरेन पॉवेल को और डैरेन पॉवेल जो है ना आपको यहाँ पर गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे, जो कि मुकाबले का पहला ओवर डालेंगे डैरेन पॉवेल और सामना करेंगे बल्लेबाज महिला उडावट्टे। देखते हैं कौन सी टीम मुकाबले को जीतती है। श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला है। टॉस यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती है, गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। क्या टॉस के साथ साथ क्या मैच भी यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम जीत पाएगी, देखने वाली बात है। कप्तान ब्रेन लारा ने गेंद थमा दी है डैरन पॉवेल के हाथ में। डैरन पॉवेल जो है गेंदबाजी करेंगे, मुकाबले का पहला ओवर डालेंगे और आपको सामना करते हुए जो है ना महिला उठावट्टे नजर आएंगे। भाई मैं यहाँ पे कंफ्यूज हूँ कि यहाँ पे क्यों दिलशान पारी की शुरुआत करने के लिए नहीं आए। डैरन पॉवेल की ओवर द विकेट से पहली गेंद थी और यहाँ पे ऑफ साइड पे गेंद थी, टप्पा खाने के बाद जो गेंद है उसको काफी उछाल मिला, गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ और गेंद जा चुकी है यहाँ पर विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। बहुत ही शानदार गेंद थी। देखा जाए तो यहाँ पे जो है ना तेज गेंदबाजों को मदद है।
और श्रीलंका लीजेंड्स यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करने के लिए आई है। मुझे लगा था कि तिलक रत्न दिलशान और उपुल थरंगा आएंगे बल्लेबाजी करने के लिए, पारी की शुरुआत करने के लिए। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद है, महिला उठावट्टे की ओवर की दूसरी गेंद है, पैड पे जाके लगी है। एलबीडब्ल्यू की अपील, एम्पायर ने यहाँ पे not out दिया है। शायद कहीं ना कहीं लेग साइड पे गेंद थी, गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ था, गेंद जो है ना पैड पे जाके लगी थी और गेंद चले गई है फाइन लेग की दिशा में। पीछे फील्डर मौजूद थे, लेकिन जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों ही बल्लेबाजों कर दोनों ही बल्लेबाजों ने सिंगल यहाँ पे चुरा लिया है। इसी के साथ देखा जाए तो खाता खुल चुका है सिंगल के साथ। और यहाँ पे मैच टीवी कहते हुए भाई इंडिया लीजेंड्स का फाइनल कब है? भाई देखो, अगर यहाँ पे आज श्रीलंका लीजेंड्स की टीम जीतती है तो श्रीलंका लीजेंड्स की टीम फाइनल खेलेगी, और अगर इंडिया लीजेंड्स की टीम मतलब अगर आज वेस्ट इंडीज की टीम जीती तो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम यहाँ पे फाइनल खेलेगी। इसी के साथ डैरन पोवेल ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुकी, इस बार ओवर की तीसरी गेंद थी, शॉर्ट पिच गेंद थी और बल्लेबाज सनत जयसूर्या ने बल्ले का मुंह खोला है, गेंद को जो है ना थर्ड मैन की दिशा में ढकेल दिया है। पीछे फील्डर मौजूद जरूर थे, लेकिन जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों बल्लेबाजों ने भाग करके यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। काफी अच्छा तालमेल और रनिंग बिटवीन the wicket यहाँ पे देखने को मिलता हुआ। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है, इस बार बहुत अच्छी गेंद थी, ऑफ साइड पे शॉर्ट पिच गेंद थी, बल्लेबाज यहाँ पे इस गेंद पे बड़ा शॉट खेलना चाहते थे महिला, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ है, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन इस गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा। चार गेंदों के खेल के बाद स्कोर पहुंच चुका है दो रनों पे बिना किसी विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ अब ओवर की पांचवी गेंद लेकर निकल चुके हैं गेंदबाज। ओवर की पांचवी गेंद इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, कट किया इस गेंद को कवर्स की दिशा में, चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। खराब गेंद थी डैरन पॉवेल की, धीमी गति की गेंद थी, ऑफ साइड पे गेंद थी, काफी ज्यादा समय था बल्लेबाज के पास, पढ़ लिया था बल्लेबाज महिला ने कि ये गेंद धीमी गति की है, लेंथ बॉल थी, कट किया है महिला ने इस गेंद को और गेंद चले गई है कवर्स के खिलाड़ी के बगल में से और चौका मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। मुकाबले की पहली बाउंड्री आ चुकी है महिला उटावट्टे के बल्ले से। इसी के साथ स्कोर बोर्ड पहुंच चुका है छह रनों पे। काफी रोमांचक ये मुकाबला चल रहा है। इसी के साथ ओवर की अंतिम गेंद, इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी, पंच किया इस गेंद को डीप मिड विकेट की दिशा में, एक और चौका मिल जाएगा। Back to back boundaries, back to back boundary लगा दी है महिला उडावट्टे ने। जब यहाँ पे मैंने देखा था कि दिलशान पारी की शुरुआत करने के लिए नहीं आए हैं और साथ ही में उपुल तरंगा नहीं आए हैं, तो मैं यही सोच रहा था कि भाई क्यों नहीं आए हैं, क्योंकि भाई जिस तरीके से बेबी को बेस पसंद है, दिलशान को ओपनिंग करना पसंद है, लेकिन यहाँ पे दिलशान ओपनिंग करने के लिए नहीं आए हैं और महिला आए हैं और साथ ही में सनत जयसूर्या आए हैं। और जिस तरीके से इन्होंने दो चौके लगाए हैं ना बैक टू बैक, इनको यहाँ पे जो है ना पहले बल्लेबाजी करते उनको लाइसेंस दिया गया कि भैया आप जाके बल्ला घुमाइए, आपके पास यहाँ पे लाइसेंस है।
तो गाइस आप यहाँ पे बता दीजिए, आप यहाँ पे श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो या फिर जो है ना आप यहाँ पे वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो। आप जो है ना अपनी अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा। पिछला जो ओवर है वो डैरन पॉवेल ने डाला था, जहां पे उन्होंने 10 रन दिए थे। इसी के साथ अब कप्तान ब्रायन लारा बातचीत कर रहे हैं और अब देखने वाली बात है कि अब किसको यहाँ पर गेंद थमा दे हैं। और गाइज आप सभी तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस मुकाबले में जुड़े रहने के लिए। सभी के सभी गाइज एक साथ मिलकर स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा, जिन्होंने भी लाइक नहीं किया है। काफी रोचक ये मुकाबला चलता हुआ इस वक्त। आप कौन सी टीम जो इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब रहेगी ये देखना दिलचस्प रहेगा। टॉस यहाँ पे वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम ने जीती है और पहले यहाँ पे गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है और गेंद थमा दी गई है टेलर के हाथ में और टेलर जो है ना कहीं ना कहीं यहाँ पे गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। और आपको पारी के मतलब स्ट्राइक के ऊपर नजर आ रहे हैं सनंत जयसूर्या, लिजेंडरी प्लेयर। और ये खराब गेंद है टेलर की, काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद फेंकी थी और यहाँ पे देखा जाए तो गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और इस गेंद के ऊपर कोई रन नहीं मिलेगा, एक अतिरिक्त रन मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। खराब गेंद थी, काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद थी और यहाँ पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में, एक अतिरिक्त रन मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ देखा जाए तो आ, मुकाबला काफी रोमांचक स्थिति में इस वक्त। कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतेगी ये देखने वाली बात है। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके ओवर की दूसरी गेंद है, इस बार अच्छी गेंद थी, धीमी गति गेंद थी और बल्लेबाज सनत जुरिया सनत जयसूर्या ने बल्ले का मुंह खोला है, गेंद को जो है थर्ड मैन की दिशा में ढकेल दिया और पीछे देखा जाए तो फील्डर वहां पे मौजूद थे और जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों बल्लेबाजों ने भाग करके यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। काफी बढ़िया तालमेल और काफी बढ़िया जो है ना रनिंग बिटवीन द विकेट इस गेंद के ऊपर देखने को मिलती हुई। इसी के साथ यहाँ पर स्कोर पहुंच चुका है बारह रनों पे। इसी के साथ अब देखा जाए तो टेलर जो है ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं। और गाइस अगर आप लोगों के मन में कुछ भी सवाल होगा इस लाइव मैच से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ लीजिएगा, मैं जो है आप लोगों के सारे सवालों के यहाँ पे जवाब दूंगा। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं टेलर। ओवर की दूसरी गेंद इस बार धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज टेलर ने पंच किया इस गेंद को, शॉर्ट पिच गेंद थी, ज्यादा जोर से जो है मारने की कोशिश नहीं करी, खाली बल्ले का मुंह खोला है, गेंद को ढकेल दिया है फाइन लेग की दिशा में और पीछे जो है ना फील्डर यहाँ पे मौजूद है, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर भी। पहली गेंद पे भी सिंगल मिला था, ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर भी जो है ना यहाँ पर सिंगल मिल चुका है।
इसी के साथ अब ओवर की तीसरी गेंद लेके गेंदबाज टेलर यहाँ पे निकल चुके हैं। जी रोम टेलर आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। ओवर की तीसरी गेंद है यहाँ पे जीरोम टेलर की, सामना करेंगे Sanath Jayasuriya. Over the wicket से तीसरी गेंद है और ये तो बहुत खराब गेंद थी यार, इस पे तो चौका मिलना ही चाहिए था। काफी खराब गेंद थी ओवर की तीसरी गेंद थी जीरोम टेलर की, काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद थी। अगर इस गेंद को छोड़ भी देते तो वाइड होती। बल्ले का मुंह खोला है बल्लेबाज सनत जयसूर्या ने और गेंद यहाँ पे चले गई है विकेट कीपर के बगल में से और चार रन यहाँ पर मिल जाएंगे। ज्यादा जोर से जो है ना यहाँ पर मारने की कोशिश भी नहीं करी, खाली बल्ले का मुंह खोला और चार रन जो है ना इस गेंद के ऊपर बटोर लिए है। इसी के साथ अब देखा जाए तो स्कोर यहाँ पर पहुंच चुका है सत्रह रनों पे। काफी रोमांचक मुकाबला चलता हुआ। एक दशमलव तीन गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है सत्रह रनों पे। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद इस बार धीमी गति की गेंद थी। बल्लेबाज सनत जयसूर्या ने बल्ले का मुंह खोला है और गेंद को ढकेल दिया है थर्ड मैन के दिशा में। पीछे फील्डर जरूर मौजूद है और जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। काफी बढ़िया तालमेल और काफी बढ़िया जो है ना रनिंग बिटवीन द विकेट इस गेंद के ऊपर देखने को मिलती हुई। सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर बड़े आसानी से। अब कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतेगी ये देखने वाली बात है। और यहाँ पे नो बॉल का इशारा कर दिया है, मतलब ये जो गेंद है गाइस अब फ्री हिट हो चुकी है, फ्री हिट गेंद है ये। क्योंकि जब यहाँ पे जीरोम टेलर गेंदबाजी कर रहे थे तो इनका जो पहला पैर है ना वो लकीर के आगे चले गया था और एम्पायर ने यहाँ पे नो बॉल का इशारा दिया है। गाइस ये फ्री हिट गेंद है और सामना करते हुए आपको महिला उडावट्टे नजर आ रहे हैं। क्या लगता है गाइस ये फ्री हिट गेंद पे चौका जाएगा या फिर बल्लेबाज महिला जो है छक्का लगाएंगे? फ्री हिट गेंद है, चौका या फिर छक्का। इस बार हवाई फायर, छह रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। बहुत ही बढ़िया ये शॉट है जीरोम टेलर की। ओवर की चौथी गेंद थी, फ्री हिट गेंद थी, सामना कर रहे थे बल्लेबाज महिला। देखा जाए तो स्लॉट में गेंद थी और बल्लेबाज महिला ने बल्ला घुमा दिया, गेंद को मार दिया डीप मिड विकेट की दिशा में और गेंद और बल्ले का संपर्क बहुत ही बढ़िया तरीके से हुआ और गेंद चले गई है सीमा रेखा के बाहर। और यहाँ पे देखा जाए तो छह रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ स्कोर पहुंच चुका है पच्चीस रनों पे। मौजूदा रन रेट पंद्रह रनों का चल रहा है। यहाँ पे अगर वेस्ट इंडीज की टीम को इस मुकाबले को जीतना तो विकेट चटकानी बेहद ही जरूरी रहेंगी। इसी के साथ ओवर की पांचवी गेंद इस बार धीमी गति की गेंद थी और बल्लेबाज महिला ने इस गेंद के ऊपर भी बड़ा शॉट खेलने की कोशिश करी थी, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का यहाँ पे संपर्क नहीं हुआ और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में। कोई भी रन इस गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा।
एक दशमलव पाँच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। एक दशमलव पाँच गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुँच चुका है। पच्चीस रनों पर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। अब देखा जाए तो टेलर की इस ओवर की आखिरी गेंद है। ओवर की आखिरी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज महिला उठावट्टे। ओवर की अंतिम गेंद है। और इस बार देखा जाए तो एक और शॉर्ट पिच गेंद थी। इस बार भी देखा जाए तो बल्लेबाज महिला जो है ना इस गेंद को पंच करना चाहते थे स्क्वायर लेग बाउंड्री की दिशा में, लेकिन यहाँ पे भी जो है ना गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के स्थानों में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। ब्रो महिला नो महिला। ओके मेरे भाई मैक्स टीवी और सरिनंद केशव कह रहे कि 200 के पास जी हाँ श्रीलंका लेजेंड्स के स्कोर 200 रन देखा जाए तो two overs completed and Sri Lanka legends score is 25। और गाइस जितने भी लोग हमारे स्ट्रीम को देख रहे हैं सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को यहाँ पे लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन यहाँ पे आ जाए। आप देखते हैं कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का यह मुकाबला चल रहा है। आप देखने वाली बात है कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है, श्रीलंका लेजेंड्स या फिर देखा जाए तो वेस्ट इंडीज लेजेंड। देखा जाए तो अब गेंदबाजी करने के लिए पॉवेल आए, पॉवेल की ओवर की पहली गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज सनंत जयसूर्या। ऑफ साइड पे गेंद थी, बल्लेबाज सनंत जयसूर्या ने बल्ले का मुँह खोला है, गेंद को जो है थर्ड मैन की दिशा में ढकेल दिया है और इस गेंद के ऊपर सिंगल मिल जाएगा। देखा जाए तो मौजूदा रन रेट जो है पे बारह रनों का चल रहा है। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद है, इस बार सामना करेंगे बल्लेबाज उडावटे। ओवर की दूसरी गेंद थी, इस बार उडावटे ने बल्ला घुमाया था, गेंद जो है फाइनल की दिशा में चली गई। फाइनल का जो खिलाड़ी है सर्कल के अंदर था, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के अंदर, डॉट ये गेंद है। 220 रन श्रीलंका का। जितने भी लोग हमारे स्ट्रीम को देख रहे हैं सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को यहाँ पे लाइक कीजिएगा। चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको जो है नोटिफिकेशन आ जाए। इसी के साथ देखा जाए तो डैरन पॉवेल जो है ना ओवर की तीसरी गेंद लेके निकल चुके हैं और ये खराब गेंद है और यहाँ पे एम्पायर ने आउट दे दिया है। ओवर की तीसरी गेंद थी डैरन पॉवेल की, काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद थी, मुझे लगा कि ये गेंद जो है ना शायद वाइड हो सकती है और यहाँ पे कुछ तो आवाज आई थी, मुझे लगा कि गेंद जो है ना पैड को जाके लगी है, लेकिन एम्पायर ने यहाँ पे आउट दिया है। अपील तो शानदार करी थी, एम्पायर की यहाँ पर उंगली भी खड़ी हो चुकी है और भाई ये लीग के अंदर तो रिव्यू मौजूद भी नहीं है। और यहाँ पे जो उदावट्टे है ना कहीं ना कहीं काफी ज्यादा नाखुश नजर आ रहे हैं।
विकेट यहाँ पे गिर चुकी है। उडावट्टे 11 गेंदों में 15 रन बना करके आउट हो चुके हैं। ओवर की तीसरी गेंद थी डैरन पॉवेल की, लेग साइड पे गेंद थी। बल्लेबाज इस गेंद को फाइनल की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पे बल्ले का भारी किनारा लगा और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कैच यहाँ पे पकड़ लिया है और विकेट गिर चुकी है। और इसी के साथ अब श्रीलंका की कप्तान तिलक रत्न दिलशान आ चुके हैं। दिलशान यहाँ पर आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। तिलक रत्न दिलशान यहाँ पर आ चुके हैं बल्लेबाजी करने के लिए। आप देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतेगा। जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी के सभी जो एक साथ मिलकर यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कीजिएगा। और जो स्कोर अगर आप देखें तो दो दशमलव तीन गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। स्कोर पहुंच चुका है छब्बीस रनों पे, एक विकेट के नुकसान पे। बड़ी विकेट वहां पे गिरी है। अब ये तो हालांकि आने वाला वक्त ही बताएगा कौन सी टीम इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है, श्रीलंका लेजेंड्स की टीम या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम। और गाइस सभी के सभी मिलकर स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए, जिन्होंने भी स्ट्रीम को लाइक नहीं किया है। चैनल पे अगर आप सभी तमाम लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। गाइस सभी के सभी स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। इसी के साथ ओवर की अगली गेंद, और ये तो बहुत खराब गेंद है। डैरन पॉवेल भाई काफी ज्यादा ऑफ साइड पे गेंद फेंकी थी। दिलशान ने इस गेंद को जाने दिया, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और एम्पायर ने अपने दोनों हाथ खोल दिए और वाइड का यहाँ पर इशारा दिया है और एक अतिरिक्त रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पे मिल जाएगा। आप स्कोर पहुंच चुका है दो दशमलव तीन गेंदों के खेल के बाद सत्ताईस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है। इस बार धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज दिलशान ने फ्लिक किया इस गेंद को लेग साइड में, पीछे फील्डर मौजूद जरूर थे ब्रायन लारा, लेकिन ब्रायन लारा जब तक इस गेंद को थ्रो करते आ, दोनों बल्लेबाजों ने भाग करके जो है ना सिंगल यहाँ पे चुरा लिया है और सिंगल के साथ यहाँ पे दिलशान ने अपना खाता खोला है और अब स्ट्राइक के ऊपर आ चुके हैं सनंत जयसूर्या। सनंत जूरिया सनंत जयसूर्या की बात करें तो पांच गेंदे यहाँ पे खेली है सनंत जयसूर्या ने और आठ रन जो है ना यहाँ पर बना चुके हैं। आप देखते हैं कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। इसी के साथ ओवर की पांचवी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज सनंत जयसूर्या। फुल टॉस गेंद थी, गेंद को ढकेल दिया कवर्स की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद जरूरत है, लेकिन जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। काफी बढ़िया तालमेल और काफी बढ़िया जो ना रनिंग बिटवीन the wicket यहाँ पे देखने को मिलती हुई और यहाँ पे जो है ना एक अतिरिक्त रन मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। खराब गेंद थी, फुल टॉस गेंद थी। इसी के साथ अब स्कोर पहुंच चुका है दो दशमलव पांच गेंदों के खेल के बाद उनतीस रनों पे दो दशमलव पांच गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। स्कोर पहुंच चुका है उनतीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ ओवर की आखिरी गेंद है डैरन पॉवेल की, सामना करेंगे बल्लेबाज दिलशान। धीमी गति गेंद थी डैरन, डैरन पॉवेल की। दिलशान ने यहाँ पे कदमों का इस्तेमाल किया था बड़ा शॉट खेलने के लिए, लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ, गेंद चली गई है विकेट कीपर के दस्तानों में।
तो बहरहाल गाइस अगर आप देखें तो तीन ओवर का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त और तीन ओवर के खेल के बाद श्रीलंका लेजेंड्स की टीम का जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है उनतीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। Indian safety, yes yes Indian safety. और गाइस मैं आपको बता दूं ये मैच अगर श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जीतती है तो श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जो है फाइनल में पहुंचेगी, और अगर यहाँ पे इंडिया लेजेंड्स की टीम इस मुकाबले को जीतती है तो इंडिया लेजेंड्स की टीम जो है ना यहाँ पे फाइनल में पहुंचेगी। तो मतलब ये फाइनल का मुकाबला रहेगा, ये सेमीफाइनल मैच है। आप देखना दिलचस्प रहेगा कि श्रीलंका लेजेंड्स इस मुकाबले को जीतने में कामयाब रहती है या फिर इंडिया लेजेंड्स की टीम, सॉरी या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम। टॉस तो यहाँ पे जीती है वेस्ट इंडीज की टीम ने और पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया था। आप देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहती है। तीन ओवर के खेल के बाद स्कोर है उनतीस रन एक विकेट के नुकसान पे। अब यहाँ पे क्रिश्मर सांटो की को बुलाया गया है गेंदबाजी करने के लिए और देखा जाए तो सांटो की जो है ना यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। सांटो की, की ओवर की पहले गेंद है, सामना करके बल्लेबाज है सनत जयसूर्या और यहाँ पे देखा जाए तो काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद थी। एम्पायर ने अपने दोनों हाथ खोल दिए और एक अतिरिक्त रन मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। खराब गेंद थी, काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद थी और यहाँ पे एम्पायर ने इशारा दिया है वाइड का और एक अतिरिक्त रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पर मिल जाएगा। एक अतिरिक्त रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पर मिल जाएगा। इसी के साथ देखा जाए तो स्कोर पहुंच चुका है तीस रनों पे। अब ओवर की दूसरी गेंद लेके निकल चुके सांटो की ओवर की दूसरी गेंद है। इस बार बल्लेबाज सनंत जयसूर्या ने कट किया इस गेंद को लॉग ऑन और लॉग ऑफ की दिशा में। पीछे देखा जाए तो फील्डर वहां पे मौजूद है। दोनों ही बल्लेबाजों के बीच काफी बढ़िया तालमेल हुआ है और दो रन जो है ना यहाँ पे चुरा लिए है। काफी बढ़िया तालमेल और काफी बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट यहाँ पे देखने को मिली है। दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके जो है ना दो रन यहाँ पे चुरा लिए। इसी के साथ अब ओवर की तीसरी गेंद सामना करेंगे बल्लेबाज सनंत जयसूर्या। इस बार धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज सनंत जयसूर्या ने कट किया इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद है, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। अब इसी सिंगल के साथ जो है ना दिलशान स्ट्राइक के ऊपर आ चुके हैं। दिलशान ने दो गेंदें खेली हैं और एक रन यहाँ पे बना चुके हैं। दिलशान जो है ना श्रीलंका लेजेंड्स के कप्तान है और एक कप्तानी पारी की उम्मीद रहेगी इनके बल्ले से। इसी के साथ अब ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं गेंदबाज सांटो की। ओवर की ये तीसरी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज दिलशान। दिलशान ने दो गेंदों का सामना किया है, एक रन यहाँ पे बनाए हैं और कहीं ना कहीं दिलशान एक काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर है श्रीलंका की टीम के।
ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं गेंदबाज यहाँ पर सांटो की सामना करेंगे दिलशान। इस बार अच्छी गेंद थी, देखा जाए तो तीन स्टंप की लाइन पे गेंद थी, बल्लेबाज दिलशान ने ज्यादा जोर से जो यहाँ पे मारने की कोशिश नहीं करी, खाली गेंद को जो है मिड ऑफ की दिशा में ढकेल दिया है और मिड ऑफ का खिलाड़ी वहाँ पे मौजूद था, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। और इसी के साथ देखा जाए तो सिंगल के साथ स्ट्राइक के ऊपर आ चुके हैं अब सनंत जयसूर्या। सनंत जयसूर्या ने आठ गेंदों का सामना किया है, ग्यारह रन बनाए हैं। और इसी बीच इसी बीच देखा जाए तो संदीप भाई हमारे स्ट्रीम पे आ चुके हैं, बहुत बहुत शुक्रिया संदीप भाई हमारी आपको स्ट्रीम पे आने के लिए। आप देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद लेकर निकल चुके हैं सांटो की। सांटो की किस ओवर की चौथी गेंद है और अब सामना करते हुए आपको बल्लेबाज है सनंत जयसूर्या यहाँ पर नजर आने वाले हैं। ओवर की चौथी गेंद इस बार सांटो की यॉर्कर डालने का प्रयास कर रहे थे, गेंद चले गई फुल टॉस, बल्लेबाज है सनंत जयसूर्या ने खेल दिया इस गेंद को डीप स्क्वायर लेके खिलाड़ी के सर के ऊपर से चार रन मिल जाएंगे। खराब गेंद यहाँ पे सांटो की, की यॉर्कर डालना चाहते थे सांटो की, लेंथ से चूके, गेंद चले गई फुल टॉस। सनंत जयसूर्या ने पंच किया इस गेंद को डीप मिड विकेट के खिलाड़ी के सर के ऊपर से और गेंद चले गई है सीमा रेखा के बाहर, चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। स्कोर पहुंच चुका है पैंतीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। बहरहाल ओवर की पांचवी गेंद इस बार कदमों का इस्तेमाल किया था जयसूर्या ने बड़ा शॉट खेलने के लिए और जैसे देखा गेंदबाज ने कि जयसूर्या जो है कदमों का इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ पे इन्होंने धीमी गति की गेंद फेंकी थी और गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है आ, तीन दशमलव पांच गेंदों के खेल के बाद थर्टी एट रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो अब यहाँ पे ओवर की आखिरी गेंद है, ओवर की आखिरी गेंद लेके जो है ना यहाँ पे सांटो की निकल चुके हैं। ओवर की आखिरी गेंद इस बार फुल टॉस गेंद थी, स्वीप किया इस गेंद को, गेंद चले गए इस वाले बाउंड्री की दिशा में और पीछे जो है फील्डर मौजूद थे इस गेंद के ऊपर, यहाँ पर सिंगल मिल जाएगा। पाकिस्तान पाकिस्तान में तो इंग्लैंड को कमेंट नहीं करोगे क्या भाई? उसका मुश्किल है यार, देखता हूँ मैं बीच बीच में कुछ करूँगा जुगाड़। ओके भाई, अब मैंने ये वाली स्ट्रीम चालू कर दी है। अब चार ओवर का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। चार ओवर के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है उनतीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे चार ओवर के खेल के बाद। आप देखने वाली बात है कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। गाइस सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और साथ ही में अगर आपको ऑनलाइन आईडी परचेज करनी है तो गाइस आप लोग जो है कोहिनूर ऑनलाइन बुक पे जाके परचेज कर सकते हो। ये भारत की जो है ना एक ट्रस्टेड ऑनलाइन बुक है जहाँ पे आप जो है ना गाइस अपनी आईडी परचेज कर सकते हो और आपको जो है ना काफ़ी सारे मैचेज भी आपको बिल्कुल फ्री में देखने को मिलेंगे। तो गाइस व्हाट्सएप नंबर का जो लिंक है मैंने चैट के अंदर डाल दिया है, आप व्हाट्सएप पे हमारे साथ बातचीत कर सकते हो।
चार दशमलव एक गेंद के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है 139 रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। देखने वाली बात है ये आगे का खेल यहाँ पे किस प्रकार से चलता है और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। Sri Lanka Legends बनाम West Indies Legends का मुकाबला चल रहा है। देखा जाए तो अब गेंदबाजी करने के लिए डैरन पॉवेल आए हैं। ओवर की पहली गेंद है, कोई रन नहीं मिलेगा। इसी के साथ देखा जाए तो डैरन पॉवेल की ओवर की दूसरी गेंद सामना करेंगे बल्लेबाज सनत जयसूर्या। शॉर्ट पिच गेंद थी, सनत जयसूर्या जो इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई रन जो है ना इस गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा। दो गेंदें डैरन पॉवेल के इस ओवर से हो चुकी है और दोनों ही गेंदों पे कोई भी रन यहाँ पे मिला नहीं है। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है 39 रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। अब ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं डैरन पॉवेल। ओवर की तीसरी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज सनत जयसूर्या। ओवर की तीसरी गेंद इस बार धीमी गति की गेंद थी, बल्लेबाज सनत जयसूर्या ने कदमों का इस्तेमाल किया था यहाँ पर बड़ा शॉट खेलने के लिए, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का यहाँ पे संपर्क नहीं हुआ है, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा। डॉट ये गेंद है, बिंदी ये गेंद है। और देखा जाए तो तीन गेंदें इस ओवर से हो चुकी है डैरन पॉवेल की और तीनों ही गेंदों के अंदर कोई भी रन यहाँ पे आया नहीं है। चार दशमलव तीन गेंदों खेल के बाद स्कोर पहुंच चुका है उनतीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। अब ओवर की चौथी गेंद थी, इस गेंद के ऊपर भी गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, गेंद चले गई विकेट कीपर के दस्तानों में और ये गलत थ्रो, चार रन मिल जाएंगे बेफालतू के। देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद थी डैरन पॉवेल की, बल्लेबाज सनत जयसूर्या ने इस गेंद को फाइन लेग की दिशा में खेला था और जो फाइन लेग के फील्डर है डायरेक्ट हिट मारना चाहते थे, लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पे संपर्क नहीं हुआ और गेंद चले गई चौके के लिए। चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर, चार रन जो है ना इस गेंद के ऊपर मिल जाएंगे। खराब ओवर थ्रो का बेफालतू का चौका मिल जाएगा। अरे संदीप भाई कॉन्ग्रेचुलेशन मेरे भाई, आपको आपको जो है ढेर सारी कॉन्ग्रेचुलेशन, ढेर सारी बधाई। आप जो है स्कोर बोर्ड पहुंच चुका है चार दशमलव चार गेंदों के बाद 43 रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। अब ओवर की पांचवी गेंद है सनत जयसूर्या की, इस बार लेग साइड पे गेंद फ्लिक किया इस गेंद को डीप मिड विकेट की दिशा में, चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। ओवर की पांचवी गेंद थी, लेग साइड पे गेंद थी, सनत जयसूर्या तैयार थे इस गेंद के लिए, खड़े खड़े फ्लिक किया इस गेंद को, गेंद चले गई डीप मिड विकेट के खिलाड़ी के सर के ऊपर से और यहाँ पे जो है ना चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। बहुत ही बढ़िया ये शॉट है, ज्यादा जोर से जो है ना यहाँ पे मारने की कोशिश भी नहीं करी और चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर।
फ्लिक किया इस गेंद को, इसी के साथ जो स्कोर है पहुंच चुका है 47 रनों पे। ओवर की अगली गेंद इस बार बड़ा शॉट, गेंद हवा में, हवाई फायर और एक और चौका जीनी, यहाँ पे दो रन मिल जाएंगे। देखा जाए तो ओवर की आखिरी गेंद थी डैरन पॉवेल की, बल्लेबाज सनंत जयसूर्या ने कदमों का इस्तेमाल किया था बड़ा शॉट खेलने के लिए, गेंद बहुत ही ऊंची गई थी, ज्यादा दूर नहीं, और फील्डर जो है ना गेंद के पीछे यहाँ पर भाग जरूर रहे थे, लेकिन खाली गेंद को उठाकर वापस से फेंकने के लिए। और देखा जाए तो स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है 49 रनों पे, एक विकेट के नुकसान पे। तो बहरहाल गाइस पांच ओवरों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। स्कोर है यहाँ पे 49 रन एक विकेट के नुकसान पे। देखने वाली बात है श्रीलंका लीजेंड्स यहाँ पर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स, कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। काफी रोमांचक ये मुकाबला है। श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला जीत रहा चल रहा है। अब देखने वाली बात है कि कौन सी टीम इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहती है, ये एक बड़ा सवाल यहाँ पर रहेगा। अब देखा जाए तो मौजूदा रन रेट जो है श्रीलंका की टीम का वो नौ दशमलव अस्सी है और टॉस यहाँ पे जीती थी वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम ने और टॉस को जीतने के बाद पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया था, जिसके चलते पहले बल्लेबाजी करने के लिए श्रीलंका लीजेंड्स की टीम आई है, जहाँ पे पांच ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर है 49 रन एक विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो अब तिलक रत्न दिलशान स्ट्राइक के ऊपर मौजूद है। ओवर की पहले गेंद है, इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, दिलशान ने कदमों का इस्तेमाल किया था बड़ा शॉट खेलने के लिए, लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पर नहीं मिलेगा। डॉट ये गेंद है, बिंदी ये गेंद है। और देखने वाली बात है श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला कौन जीतेगा इस मुकाबले को। टॉस यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती थी। देखा जाए तो अब ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं गेंदबाज सांटो की। सांटो की इस ओवर की दूसरी गेंद है। इस बार सांटो की जो है यॉर्कर डालना चाहते थे, गेंद चले गए फुल टॉस, खेल दिया इस गेंद को कवर्स के खिलाड़ी के सर के ऊपर से। और देखा जाए तो इस गेंद के ऊपर जो है ना बड़े आसानी के साथ अब सिंगल मिल जाएगा। ओवर की पहले गेंद के ऊपर कोई रन नहीं मिला था, लेकिन देखा जाए तो ओवर की आ, दूसरी गेंद पे सिंगल मिलेगा। इसी सिंगल के साथ अब सनंत जयसूर्या स्ट्राइक के ऊपर आ चुके हैं। सनंत जयसूर्या ने सत्रह गेंदें खेली हैं और छब्बीस रन यहाँ पे बनाए हैं। इसी के साथ ओवर की तीसरी गेंद है सांटो की, सामना करेंगे बल्लेबाज सनंत जयसूर्या। ओवर की ये तीसरी गेंद है, अराउंड द विकेट से गेंदबाजी करते हुए इस बार बल्लेबाज सनंत जयसूर्या कट करना चाहते थे इस गेंद को कवर्स की दिशा में, लेकिन यहाँ पर जो है ना गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है, गेंद चली गई है विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। ये पावर प्ले का अंतिम ओवर है।
और कहीं ना कहीं यहाँ पे पावर प्ले के अंतिम ओवर में दोनों बल्लेबाज रन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अब ओवर की चौथी गेंद और ये आउट हो सकते जी हाँ ओवर की चौथी गेंद थी सांटो की, की यॉर्कर गेंद थी। और यहाँ पे बल्लेबाज सनंत जय सूर्या इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे लेफ़्ट साइड पे। गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ। गेंद जो है सीधा जाके पैड पे लगी। एम्पायर मतलब गेंदबाज ने काफ़ी शानदार यहाँ पे एलबीडब्ल्यू की अपील करी थी। एम्पायर ने अपना समय लिया और समय लेने के तुरंत बाद ही जो एम्पायर ने अपनी उंगली यहाँ पर खड़ी कर दी है। और यहाँ पे सनत जय सूर्या की जो कहानी है ना, वो यहाँ पर समाप्त हो चली है। सनंत जय सूर्या जो है ना, यहाँ पर लगभग देखें तो 19 गेंदों में 26 रन बना करके यहाँ पर आउट हो चुके हैं। और स्कोर यहाँ पे पहुँच चुका है पाँच दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद पचास रन, दो विकेट के नुकसान पे चार दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद। इंडिया लीजेंड्स बनाम इंडिया, सॉरी, Sri Lanka Legends बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला है। और गाइज़ मैं आपको बता दूँ, ये सेमीफाइनल टू है। अगर यहाँ पे आज देखा जाए तो श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को जीती तो भारत के साथ फाइनल खेलेगी और वेस्ट इंडीज की टीम अगर इस मुकाबले को जीतती है तो वेस्ट इंडीज की टीम जो है ना यहाँ पर फाइनल खेलेगी। तो करो या मरो का मुकाबला है। पाँच दशमलव चार गेंदों का खेल यहाँ पे समाप्त हो चला। स्कोर यहाँ पे पहुँच चुका है पचास रनों पे और दो विकेट्स यहाँ पे गिर चुकी है। आप देखा जाए तो उपुल तरंगा आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। मुझे लगा था कि शायद उपुल तरंगा पहले बल्लेबाजी करने के लिए आएँगे, लेकिन जी नहीं, उपुल तरंगा को थोड़ा सा आखिरी में भेजा है बल्लेबाजी करने के लिए। आप देखते हैं उपुल तरंगा कितने रन यहाँ पे बना पाते हैं और कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतने में कामयाब रहती है। और अब देखते हैं यहाँ पे किस तरीके से खेल यहाँ पे आगे बढ़ता है, कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। इसी के साथ ओवर की पांचवी गेंद है। इस बार देखा जाए तो उपुल तरंगा स्ट्राइक के ऊपर मौजूद है। लेफ़्ट साइड पे गेंद थी बल्लेबाज उपुल तरंगा ने बल्ले का मुँह खोला, गेंद चली गई फाइनल की दिशा में और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो स्कोर पहुँच चुका है पाँच दशमलव पाँच गेंदों के बाद इक्यावन रन, दो विकेट के नुकसान पर इस ओवर की आखिरी गेंद लेके जो है सांटो की निकल चुके हैं। ओवर की आखिरी गेंद थी सांटो की, की सामना करेंगे बल्लेबाज यहाँ पे दिलशान। दिलशान ने खेली है पाँच गेंदे, बनाए हैं तीन रन। ओवर की आखिरी गेंद है। इस बार देखा जाए तो ऑफ़ साइड पे गेंद फेंकी थी सांटो की ने, बल्लेबाज दिलीप रत्न दिलशान ने बल्ले का मुँह खोला है, गेंद को जो है थर्ड मैन की दिशा में ढकेल दिया है। पीछे फील्डर मौजूद ज़रूर थे और जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। अब छह ओवर का खेल यहाँ पे समाप्त हो चला है और छह ओवर के खेल के बाद अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो वो यहाँ पे पहुँच चुका है 52 रन दो विकेट के नुकसान पे।
क्या लगता है गाइस कौन जीतेगा, श्रीलंका लेजेंड्स या फिर यहाँ पर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स? आप प्रेडिक्शन बता दीजिएगा। क्या लगता है गाइस कौन जीतेगा इस मुकाबले को? इंडिया ये गाइस जो अगर यहाँ पे इस मुकाबले को श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जीतती है तो यहाँ पर जो है ना फाइनल में पहुंचेगी। अगर यहाँ पे क्या लगता है श्रीलंका लेजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स कौन जीतेगा इस मुकाबले को? और गेंदबाजी करने के लिए यहाँ पे बुलाया गया है कप्तान ब्रायन लारा के द्वारा। कौन आया भाई गेंदबाजी करने के लिए, देख लेते हैं कौन यहाँ पर गेंदबाजी करने के लिए आया है। यहाँ पर डैरन पॉवेल आया है गेंदबाजी करने के लिए। डैरन पॉवेल की ओवर की पहली गेंद है, इस बार लेग साइड पे गेंद थी, बल्लेबाज ने बल्ले का मुंह खोला है और गेंद चली गई है फाइनल की दिशा में। और इस गेंद के ऊपर देखा जाए तो सिंगल मिल जाएगा। छह दशमलव एक गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और छह दशमलव एक गेंद के बाद स्कोर बोर्ड देखा जाए तो यहाँ पर पहुंच चुका है 53 रनों पे दो विकेट के नुकसान पे छह दशमलव एक गेंद के बाद। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं डैरन पॉवेल। डैरन पॉवेल की इस ओवर की दूसरी गेंद है। आ, सामना करते हुए आपको जो है ना उपुल तरंगा नजर आएंगे। ओवर की दूसरी गेंद है, इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी, बल्लेबाज दिलशान ने बल्ले का मुंह खोला है, गेंद को जो है थर्ड मैन की दिशा में ढकेल दिया है। पीछे जो है फील्डर मौजूद है, सिंगल मिल जाएगा। दोनों ही बल्लेबाज चाहे दिलशान हो या फिर उपुल तरंगा होना, दोनों ही बल्लेबाज यहाँ पे बड़ा शॉट खेलने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, खाली सिंगल डबल खेल के स्ट्राइक को रोटेट किया जा रहा है। पार्टनरशिप की अगर हम बात करें तो चार गेंदों के अंदर यहाँ पे चार रनों की पार्टनरशिप जो है ना दोनों ही बल्लेबाजों के बीच हो चुकी है। इसी के साथ अब डैरन पॉवेल जो ओवर के तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं, सामना करके बल्लेबाज दिलशान। इस बार लेग साइड पे गेंद थी, फ्लिक किया इस गेंद को डीप मिड विकेट की दिशा में और इस गेंद के ऊपर भी जो है ना सिंगल मिलेगा। तीन गेंदें अभी तक के डैरन पॉवेल ने इस ओवर में डाली है और तीनों ही गेंदों में सिंगल मिलेगा। और संदीप कुमार जी का कमेंट है कि भाई श्रीलंका जीतेगी इस मुकाबले को। भाई ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा श्रीलंका जीतती है या फिर वेस्ट इंडीज की टीम। टॉस तो यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती और पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। क्या टॉस यहाँ पे जीती है वेस्ट इंडीज की टीम, लेकिन क्या मुकाबला श्रीलंका की टीम जीतेगी, ये देखना दिलचस्प रहेगा। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है और ओवर की चौथी गेंद में भी सिंगल मिलेगा। चार गेंदें इस ओवर से हो चुकी है और चारों ही गेंदों में जो है ना यहाँ पे सिंगल आ चुका है। और अब जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है छह दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद छप्पन रन दो विकेट के नुकसान पे। उपुल तरंगा और दिलशान, ये तो मेरे को लगा था कि पारी की शुरुआत करने के लिए आए गए, लेकिन भाई नंबर तीन पे दिलशान आए और नंबर चार पे बल्लेबाजी करने के लिए यहाँ पे उपुल तरंगा आए हैं। तो अलग रणनीति अपनाते हुए यहाँ पर दोनों ही बल्लेबाज।
इसी के साथ ओवर की पांचवी गेंद इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी। बल्लेबाज दिलशान इस गेंद को कवर की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पे नहीं मिलेगा। डॉट ये गेंद है। इसी के साथ अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो ये पहुंच चुका है यहाँ पर छह दशमलव पाँच गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त और छह दशमलव पाँच गेंदों के खेल के बाद स्कोर है यहाँ पे 56 रनों पे दो विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ ओवर की आखिरी गेंद इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी। बल्लेबाज दिलशान इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर दस्तानों में। विकेट कीपर जो है ना यहाँ पे आउट की अपील कर रहे हैं, हालांकि यहाँ पे एम्पायर ने not out दिया है, लेकिन जो अपील है ना वो यहाँ पर काफी शानदार हुई थी। और इसी के साथ देखा जाए तो कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। चार रन इस ओवर से आए हैं, चार रन इस ओवर से आए हैं। स्कोर यहाँ पर पहुंच चुका है सात ओवर के खेल के बाद छप्पन रनों पे दो विकेट के नुकसान पे। और इंडिया फाइनल जीते गए थे प्रमोद भाई कह रहे हैं। गाइस मैं आपको बता दूं, अगर ये मुकाबला जो है ना Sri Lanka Legends जीतती है तो फाइनल होगा भारत लीजेंड्स के साथ, और अगर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जीतती है तो भारत और वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का फाइनल होगा। भारतीय लीजेंड्स की टीम जो है भाई बड़े आसानी से मैच को देख रही होगी इस वक्त। क्या लगता है Sri Lanka Legends या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतेगी, और आप जो है ना किस मुकाब इस मुकाबले के अंदर जो है किस टीम को सपोर्ट कर रहे हो, ये भी आप कमेंट सेक्शन के अंदर जो है ना कहीं ना कहीं बता दीजिएगा। आप ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। काफी रोमांचक ये मुकाबला है, Sri Lanka Legends बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का ये मुकाबला चलता हुआ। और गाइस आप लोग अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा, आप Sri Lanka Legends की टीम को यहाँ पे आज के इस मुकाबले के अंदर सपोर्ट कर रहे हो या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को जो है ना आज के इस मुकाबले के अंदर यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो। इसी के साथ अब ड्वेन स्मिथ को बुलाया गया गेंदबाजी करने के लिए। ड्वेन स्मिथ की ओवर की पहली गेंद थी, धीमी गति गेंद थी। बल्लेबाज उपुल तरंगा ने कलाइयों का शानदार उपयोग किया, गेंद को जो है मिड ऑफ की दिशा में ढकेल दिया है और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। भाई नया नाम बोलो, Neha ji, shout out to you. Pramod आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करने के लिए, और संदीप कुमार जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। और जितने भी लोग यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं ना, बेल आइकन को दबा दीजिएगा। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद लेके जो है ना ड्वेन स्मिथ निकल चुके हैं। ओवर की दूसरी गेंद है यहाँ पे ड्वेन स्मिथ की, सामना करेंगे बल्लेबाज तिलकरत्ने दिलशान। ओवर की दूसरी गेंद है और यहाँ पे क्या गेंद और बल्ले का संपर्क हुआ है, शायद ऐसा लग रहा कि विकेट गिरी। जी हाँ, देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद थी ड्वेन स्मिथ की, धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज दिलशान जो है ना इस गेंद को कट करना चाहते थे कवर्स की दिशा में, लेकिन यहाँ पे जो है ना गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ। और यहाँ पे जो है देखा जाए तो बल्ले का भारी किनारा लगा है, मैं आपको बता दूं। ओवर की ये दूसरी गेंद थी, गेंद और बल्ले का हल्का सा संपर्क यहाँ पे हुआ है, बल्ले के स्टिकर पे जाके ये गेंद लगी है और इस गेंद पे देखा जाए ना तो विकेट गिरी है और दिलशान ने जो है ना गाइस यहाँ पे आउट हो चुके हैं और श्रीलंका की टीम ने जो है ना अपना यहाँ पर तीसरा विकेट गवा दिया है। और देखा जाए तो सात दशमलव दो गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त और सात दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पर पहुंच चुका है सत्तावन रनों पे तीन विकेट के नुकसान पे। आप कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होगी, श्रीलंका लीजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स, कहीं ना कहीं ये देखना जो है ना बेहद दिलचस्प और रोचक रहेगा। और देखते गाइस अगले बल्लेबाज कौन आते हैं यहाँ पर बल्लेबाजी करने के लिए, देखने दिलचस्प रहेगा। क्योंकि अगर आप देखें तो मौजूदा रन रेट जो है ना यहाँ पे सात दशमलव सात सात का जो है ना यहाँ पर मौजूदा रन रेट चल रहा है। सात दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है फिफ्टी सेवन रनों पे तीन विकेट के नुकसान पे। और यहाँ पे देखा जाए तो बल्लेबाज जिसको बल्लेबाजी करने के लिए आना था वो तैयार ही नहीं थे भाई। अभी वो यहाँ पे हेलमेट और पैड पहन रहे। बताओ भाई ये क्या बात हुई, आपका विकेट गिर चुका है, अब आपकी बल्लेबाजी करने के लिए पारी आ चुकी तो आपको बैटिंग करने के लिए जाना चाहिए ना। तो भाई बल्लेबाज अभी तैयार हो रहे हैं, बताओ ये तो गलत बात है भाई। आप देखा जाए तो सात दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर है सत्तावन रन दो विकेट के नुकसान पे। अब जो नए बल्लेबाज है वो यहाँ पे आए हैं ईशान, ईशान आए बल्लेबाजी करने के लिए। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है सात दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद अट्ठावन रन तीन विकेट के नुकसान पे सात दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद। और धीमे धीमे करके खेल यहाँ पे आगे की तरफ बढ़ रहा है। देखते हैं कौन से मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की तीसरी गेंद है, इस बार अच्छी गेंद थी, धीमी गति गेंद थी ड्वेन स्मिथ की बल्लेबाज। देखा जाए तो स्ट्राइक के ऊपर जो है ना ईशान मौजूद थे, सम्मान दिया इस गेंद को, गेंद चली गई है पॉइंट के फील्डर के हाथ में जो कि ब्रेन लारा है और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के, सिंगल ही मिलेगा। अच्छी फील्डिंग है ब्रेन लारा की, डायल लगा के गेंद को रोका है। भाई आपकी कमेंट्री बहुत सुपर है प्रमोद भाई, इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे भाई, नहीं किए हो तो।
तीन गेंदें इस ओवर से हो चुकी, मात्र एक रन अभी तक आया है। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद थी ड्वेन स्मिथ की, धीमी गति की शॉर्ट पिच गेंद थी और बल्लेबाज ईशान जो है ना इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे जो है ना गेंद और बल्ले का इस बार भी संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में। और यहाँ पे जो है ना एक बिंदी गेंद देखने को मिली है, डॉट ये गेंद है। चार गेंदें हो चुकी इस ओवर से, मात्र देखा जाए तो एक ही रन अभी तक के आया है। इसी के साथ देखा जाए तो ड्वेन स्मिथ जो है ओवर की पांचवी गेंद लेकर निकल चुके हैं। ड्वेन स्मिथ की ओवर की पांचवी गेंद है, सामना करते हुए बल्लेबाज ईशान नजर आएंगे। ओवर की पांचवी गेंद है और इस बार देखा जाए तो बल्लेबाज बल्लेबाज ने जो है ना यहाँ पे कदमों का इस्तेमाल किया है, डाउन द ग्राउंड खेल दिया है गेंदबाज के सर के ऊपर से चार रन मिल जाएंगे। ड्वेन स्मिथ की ओवर की पांचवी गेंद थी और बल्लेबाज ईशान ने जो है ना कदमों का इस्तेमाल किया है, गेंद को खेल दिया है गेंदबाज के सर के ऊपर से, एकदम तीर की तरह सीधा ये शॉट है, चौका मिल जाएगा। इसी के साथ अब ओवर की आखिरी गेंद है, लॉग ऑन और लॉग ऑफ की दिशा में खेल दिया इस गेंद को, काफी बड़ी वो गैप थी और यहाँ पे जो है ना दो रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर भी। माफी चाहेंगे, मैं आपको बता दूं दिलशान यहाँ पे आउट नहीं हुए हैं, उपुल तरंगा वहां पे आउट हुए थे। अब आठ ओवर का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। आठ ओवर के खेल के बाद जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है सिक्सटी फोर रनों पे, तीन विकेट भी नुकसान पे। इंडिया लेजेंड्स बनाम और गाइस बता दूं आपको, अगर यहाँ पे आज श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जीतती है तो फिर आपको जो है ना इंडिया लेजेंड्स का मैच होता हुआ नजर आएगा। आप देखने वाली बात है कि श्रीलंका लेजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब रहती है। काफी रोचक ये मुकाबला चल रहा है श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का। आप देखते हैं यहाँ से कितने रन यहाँ पे और बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। आप श्रीलंका लेजेंड्स की टीम यहाँ पे इस मुकाबले को जीतेगी या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब रहेगी, ये देखने वाली बात रहेगी। आठ ओवर का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर पहुंच चुका है चौसठ रनों पे, तीन विकेट के नुकसान पे। और देखा जाए तो यहाँ पे अब गेंदबाजी करने के लिए टेलर आए हैं। टेलर की इस ओवर की पहली गेंद है, सामना करते हुए आपको बल्लेबाज तिलक रत्न दिलशान नजर आएंगे। पहली गेंद थी टेलर की इस ओवर की और बल्लेबाज दिलशान जो है ना इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ और दिलशान जो है ना यहाँ पे बोल्ड हो चुके हैं, डंडा बाहर हो चुका है, विकेट यहाँ पे गिर चुकी है।
जीरोम टेलर की ओवर की पहली गेंद थी, धीमी गति गेंद थी। बल्लेबाज तिलक रत्न दिलशान जो है ना इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है सीधा स्टंप पे जाके लगी है और यहाँ पे विकेट गिर चुकी है। बहुत ही बड़ी विकेट है। दिलशान जो कि कप्तान थे, कप्तान है श्रीलंका लेजेंड्स की टीम के, वो यहाँ पर आउट हो चुके हैं और कहीं ना कहीं ये काफी बड़ा विकेट है। गाइस आप लोग यहाँ पे बता दीजिए, आप इंडिया लेजेंड्स की टीम को जो है इस मुकाबले के अंदर जो है सपोर्ट कर रहे हो या फिर जो है ना श्रीलंका श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को जो है गाइस सपोर्ट करो। आप यहाँ पे अपने अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा, आप यहाँ पे इंडिया लेजेंड्स की टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो इस मुकाबले के अंदर या फिर श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को जो है यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो। टॉस यहाँ पे वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम ने जीती है और कहीं ना कहीं जो मुकाबला जो है ना श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जीतेगी, ऐसी मेरी प्रेडिक्शन है। अब देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। आठ दशमलव एक गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है सिक्सटी फोर रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। दिलशान जो है ना बारह गेंदों में सात रन बनाकर आउट हो चुके हैं और श्रीलंका लेजेंड्स की टीम ने अपने चार विकेट बहुत ही जल्दी गंवा दिए हैं और ऐसा लग रहा है कि अब जो है ना यहाँ पे श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जो है ना कहीं ना कहीं यहाँ पे ऑल आउट भी हो सकती है। श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जो है ना कहीं ना कहीं यहाँ पर अब ऑल आउट भी हो सकती है। और देखा जाए तो स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है आठ दशमलव एक गेंद को बाद सिक्सटी फोर रनों पे चार विकेट के नुकसान पे। मोबाइल देखो तुम्हारा। देखा जाए तो यहाँ पे जो मौजूदा रन रेट है ना सात दशमलव आठ चार का यहाँ पर मौजूदा रन रेट चल रहा है। स्कोर हो चुका है आठ दशमलव एक गेंद के बाद सिक्सटी फोर रन चार विकेट के नुकसान पे। और दो मिनट और देखा जाए तो अब देखते हैं कितने रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। ये देखना जो है कहीं ना कहीं दिलचस्प रहने वाला है। काफी रोमांचक है जो है ना मुकाबला चलता हुआ। इसी के साथ देखा जाए तो अभी जो मौजूदा रन रेट जो है ना सात दशमलव आठ चार का यहाँ पे चल रहा है। अब ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतने में यहाँ पर कामयाब होती है, श्रीलंका लेजेंड्स की टीम या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम।
और आठ दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर यहाँ पे सिक्सटी फोर रन, चार विकेट के नुकसान पे। काफी रोमांचक ये जो है मुकाबला इस वक्त चल रहा है। और अब बल्लेबाजी करने के लिए यहाँ पे चतुरंगा द सिल्वा को बुलाया गया है। और चतुरंग चतुरंगा द सिल्वा जो है ना यहाँ पर आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। ओवर की दूसरी गेंद है और एक हाफ गेंद है। काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद थी, एम्पायर ने अपने दोनों हाथ खोल दिए है और यहाँ पे जो है ना वाइड का इशारा दिया है और एक रन जो है ना इस गेंद के ऊपर मिल जाएगा। अतिरिक्त एक अतिरिक्त रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पे मिल जाएगा। खराब गेंद थी है, काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद थी। इसी के साथ देखते हैं अब ओवर की अगली गेंद पे क्या होता है। क्या तुम क्लिक कर ना। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके गेंदबाज गेंदबाज जीरोम टेलर। ओवर की दूसरी गेंद है, सामना करेंगे यहाँ पर बल्लेबाज चतुरंगा दा सिल्वा। ओवर की ये देखा जाए तो दूसरी गेंद है और इस बार बल्लेबाज ने हल्के हाथों से गेंद को जो है ना थर्ड मैन की दिशा में ढकेल दिया है और इस गेंद को जो है ना कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। देखा जाए तो अब आठ दशमलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और आठ दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद स्कोर बोर्ड यहाँ पर है सिक्सटी सिक्स रनों पर चार विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो जीरोम टेलर जो है ना ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं। सामना करते हुए आपको बल्लेबाज ईशान नजर आ रहे हैं। ओवर की तीसरी गेंद थी। इस बार देखा जाए तो शॉर्ट पिच गेंद थी, बल्लेबाज ईशान ने कट किया इस गेंद को थर्ड मैन के दिशा में और यहाँ पे देखा जाए तो गेंद और बल्ले का ठीक से संपर्क नहीं हुआ, गेंद जो है थर्ड मैन की दिशा में चले गई है और फील्डर जो है ना वहां पर मौजूद थे, लेकिन सिंगल यहाँ पे मिल जाएगा। इसी के साथ जो स्कोर है वो पहुंच चुका है सिक्सटी सेवन रनों पर चार विकेट के नुकसान पे। ओवर की चौथी गेंद है यहाँ पे टेलर की ओवर की चौथी गेंद थी, बल्लेबाज चतुरंग दा सिल्वा ने इस गेंद को स्वीप किया है। गेंद चले गई स्क्वायर लेग बाउंड्री की दिशा में और पीछे जो है ना फील्डर मौजूद थे इस गेंद के ऊपर भी यहाँ पे आपको सिंगल नजर आएगा। आठ दशमलव चार गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। आठ दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद श्रीलंका लेजेंड्स की टीम का स्कोर पहुंच चुका है सिक्सटी एट रनों पे चार विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की पांचवी गेंद है, जीरोम टेलर की ओवर की पांचवी गेंद है। सामना करते हुए आपको नजर आएंगे बल्लेबाज ईशान। ओवर की पांचवी गेंद है। इस बार बल्लेबाज ईशान ने कदमों का इस्तेमाल किया है, डाउन द ग्राउंड खेल दिया इस गेंद को गेंदबाज के सर के ऊपर से एकदम तीर की तरह सीधा ये शॉट है, छह रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। ओवर की पांचवी गेंद थी जीरोम टेलर की, सामना कर रहे थे बल्लेबाज ईशान और इस गेंद को जो है ना खेल दिया है डाउन द ग्राउंड गेंदबाज के सर के ऊपर से एकदम तीर की तरह सीधा ये शॉट है, छह रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर।
इसी के साथ जो स्कोर है वो पहुंच चुका है 74 रनों पे, चार विकेट के नुकसान पे आठ दशमलव पांच गेंदों के बाद। बहरहाल ओवर की आखिरी गेंद इस बार सिंगल मिल जाएगा और स्ट्राइक जो है ना अपने पास यहाँ पर रखेंगे बल्लेबाज ईशान। अब नौ ओवर का खेल यहाँ पे हो चुका है, स्कोर है 75 रन, चार विकेट के नुकसान पे। देखा जाए तो यहाँ पे जो टॉस है वो जीती है वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम ने और पहले यहाँ पे गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। आप देखते टॉस तो यहाँ पे वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जीती है, लेकिन मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी ये कहीं ना कहीं देखना दिलचस्प रहेगा। देखते क्या कुछ यहाँ पे होता है, कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतती है, देखने वाली बात रहेगी। और अब यहाँ से देखते हैं कितने रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब होती है। नौ ओवर का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त और नौ ओवर के खेल के बाद जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है सेवेंटी फाइव रन, चार विकेट के नुकसान पे। जो मौजूदा रन रेट है वहाँ पे आठ दशमलव तीन तीन का जो है मौजूदा रन रेट चल रहा है। इसी के साथ ओवर the wicket से ड्वेन स्मिथ गेंदबाजी करने के लिए आए। ड्वेन स्मिथ की ओवर की पहली गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज ईशान। इस बार फुल टॉस गेंद थी, ईशान ने जो है ना ज्यादा जोर से मारने की कोशिश नहीं करी, खाली बल्ले का मुंह खोला है, गेंद चले गए डीप स्क्वायर लेके दिशा में और अब पीछे जो है ना फील्डर वहां पे मौजूद थे और जब तक इस गेंद को थ्रो किया चाहता दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। काफी बढ़िया तालमेल और काफी बढ़िया जो है ना रनिंग बिटवीन द विकेट इस गेंद के ऊपर देखने को मिलती हुई नजर आई है और सिंगल मिल जाएगा बड़े आसानी से इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ अब ओवर की दूसरी गेंद है डिवाइन स्मिथ की और अब स्ट्राइक के ऊपर जो है यहाँ पर आ चुके हैं दस सिल्वा, चतुरंगा द सिल्वा आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। ओवर की दूसरी गेंद है, इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, कट किया इस गेंद को थर्ड मैन के दिशा में और बल्लेबाज जब तक इस गेंद को थ्रो, गेंदबाज इस, मतलब सॉरी फील्डर इस गेंद को थ्रो करते दोनों बल्लेबाजों ने भाग करके जो है ना सिंगल चुरा लिया इस गेंद के ऊपर, सिंगल मिल जाएगा। इसके साथ अगर आप देखें तो नौ दशमलव दो गेंदों का खेल यहाँ पे समाप्त हो चुका हो चला है। स्कोर है यहाँ पे 78 रन, चार विकेट के नुकसान पे नौ दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद। और गाइस आप यहाँ पे इंडिया वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को सपोर्ट करो या फिर श्रीलंका लीजेंड्स की टीम को जो है ना सपोर्ट कर रहे हो, कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। बहरहाल ओवर की ये तीसरी गेंद है, इस बार देखा जाए तो शॉर्ट पिच गेंद थी, बल्लेबाज यहाँ पे चतुरंग द सिल्वा ने बल्ले का मुंह खोला है, गेंद को ढकेल दिया थर्ड मैन की दिशा में और पीछे देखा जाए तो फील्डर मौजूद थे, लेकिन जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर।
और इसी सिंगल के साथ अगर आप देखें स्कोर बोर्ड पहुंच चुका है 79 रनों पे, चार विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है ड्वेन स्मिथ की और बल्लेबाज ईशान स्ट्राइक के ऊपर मौजूद। इस बार ओवर की चौथी गेंद थी, लेग साइड पे गेंद थी, स्वीप किया इस गेंद को स्क्वायर लेग की दिशा में और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर भी। चार गेंदें इस ओवर से हो चुकी है, पांच रन अभी तक के आए हैं। अब देखा जाए तो नौ दशमलव चार गेंदों का खेल यहाँ पे समाप्त हो चला है। स्कोर पहुंच चुका है अस्सी रनों पे, चार विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ अब ओवर की पांचवी गेंद है ड्वेन स्मिथ की, इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी। बल्लेबाज देखा जाए तो चतुरंग दा सिल्वा जो इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ अब ओवर की आखिरी गेंद लेकर निकल चुके हैं ड्वेन स्मिथ, सामना करेंगे बल्लेबाज चतुरंग दा सिल्वा। ओवर की आखिरी गेंद इस बार फुल टॉस गेंद थी, बल्लेबाज ने खेल दिया इस गेंद को लॉग ऑन और लॉग ऑफ की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद थे, लेकिन जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके दो रन चुरा लिए। काफी बढ़िया तालमेल और काफी बढ़िया जो है ना रनिंग बिटवीन द विकेट है दोनों ही बल्लेबाजों के बीच देखने को मिली है और दो रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पर मिल जाएंगे। अब यहाँ पे दस ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है 82 रनों पे, चार विकेट के नुकसान पे। इंडिया लीजेंड्स बनाम। गाइस मैं आपको बता दूं, अगर यहाँ पे आज श्रीलंका लीजेंड्स की टीम मुकाबले को जीतती है तो इंडिया लीजेंड्स और श्रीलंका लीजेंड्स का फाइनल होगा, और अगर आज यहाँ पे वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जीतती है तो यहाँ पे वेस्ट इंडीज लीजेंड्स और इंडिया लीजेंड्स के बीच यहाँ पे फाइनल होगा। अब यहाँ पे देखना पड़ेगा कितने रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। अगर हम बात करें तो श्रीलंका टीम का जो मौजूदा रन रेट है यहाँ पे आठ दशमलव दो जीरो का जो है ना यहाँ पे मौजूदा रन रेट चलता हुआ। दस ओवर के खेल के बाद स्कोर 82 रन, चार विकेट के यहाँ पे नुकसान पे। और गाइस अगर आप लोगों को इस मुकाबले को बिल्कुल फ्री में देखना है और आपको जो है ना गाइस ऑनलाइन आईडी परचेज करें तो गाइस आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर व्हाट्सएप नंबर का लिंक मिलेगा, आप वहाँ पे मैसेज कर सकते हो, आईडी परचेज कर सकते हो और मुकाबले को जो है ना बिल्कुल फ्री में देख सकते हो। तो गाइस व्हाट्सएप नंबर का जो लिंक है मैंने चैट बॉक्स के अंदर डाला है, मैसेज कीजिए, आईडी खरीदिए और मुकाबले को फ्री में देखिए। इसी के साथ अब गेंदबाजी करने के लिए यहाँ पे सुलेमान बैन को बुलाया। सुलेमान बैन की ओवर की पहली गेंद थी और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर।
इसी के साथ देखा जाए तो बैन जो है ना, ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज चतुरंग द सिल्वा। ओवर की दूसरी गेंद है। इस बार यहाँ पे स्टंपिंग हुई है, यहाँ विकेट गिरी है। जी हाँ, यहाँ पे विकेट गिरती हुई पांचवा विकेट गिर चुका है श्रीलंका लेजेंड्स की टीम का। ओवर की दूसरी गेंद थी सुलेमान बैन की और बल्लेबाज इस गेंद के ऊपर स्ट्राइक के ऊपर थे चतुरंग द सिल्वा। चतुरंग द सिल्वा जो है ना इस गेंद को कवर्स में दिशा में खेल करके सिंगल चुराना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पे बल्ले का भारी किनारा लगा और गेंद जा चुकी है सीधा विकेट कीपर के दस्तानों में और कैच को यहाँ पे जो है ना पकड़ लिया गया है। कैच को यहाँ पे पकड़ लिया गया है और विकेट यहाँ पे गिर चुकी है। पांचवा विकेट जो है ना यहाँ पर गिर चुका है। अगर आप देखें तो लगातार विकेट से जो है ना यहाँ पर गिरते हुए चले जा रहे हैं। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है दस दशमलव दो गेंदों के बाद 83 रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे दस दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद। और ये कहाँ पे रोमांचक मुकाबला चलता हुआ इन श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का। श्रीलंका की जो टीम है लगातार विकेट गंवाती हुई चली जा रही है। जब शुरू शुरू में मुकाबला चल रहा था तो ऐसा लग रहा था कि इस मुकाबले को जो है ना बड़े आसानी से जीत जाएगी आ, इंडिया, मतलब श्रीलंका लेजेंड्स की टीम की दो ओवर में तीस रन बने थे, लेकिन उसके बाद से अगर आप देखें तो लगातार विकेट्स यहाँ पे गिरती हुई चली जा रही है। पांच विकेट यहाँ पे गिर चुकी है। मौजूदा रन रेट की अगर हम बात करें तो आठ दशमलव जीरो तीन का जो है ना यहाँ पे मौजूदा रन रेट चल रहा है। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की तीसरी गेंद लेके सुलेमान बैन निकल चुके हैं। ओवर की तीसरी गेंद है सुलेमान बैन की। अब नए बल्लेबाज आया है जीवन मेंडिस। एक सौ तेईस का इनका स्ट्राइक रेट है, बल्लेबाजी कर सकते हैं जीवन मेंडिस भी, लेकिन उतनी अच्छी नहीं कर सकते हैं। बड़े शॉट नहीं खेल सकते हैं, सिंगल डबल खेल सकते हैं। थर्टी नाइन साल की उम्र हो चुकी है इनकी। जीवन मेंडिस स्ट्राइक के ऊपर मौजूद है। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं सुलेमान बैन। ओवर की तीसरी गेंद इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी। बल्लेबाज जीवन मेंडिस इस गेंद को कवर्स की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में। कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद को। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद इस बार गुगली गेंद थी। बल्लेबाज जीवन मेंडिस ने बल्ले का मुंह खोल दिया, गेंद को ढकेल दिया लॉग ऑन की दिशा में। इस गेंद के ऊपर सिंगल मिल जाएगा। इसी के साथ गोहिल हरदीप भाई हमारे साथ जो आप जो कि काफी खुश लग रहे हैं यहाँ पे गोहिल भाई। दस दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर एटी फोर रन पांच विकेट के नुकसान पे दस दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की पांचवी गेंद है यहाँ पे सुलेमान बैन की। ओवर की पांचवी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज ईशान। ईशान स्ट्राइक के ऊपर मौजूद है। इसी के साथ ओवर की पांचवी गेंद है। इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, कट किया इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा में और पीछे जो है ना फील्डर मौजूद है और यहाँ पे जो है ना इस गेंद के ऊपर भी आ, सिंगल मिल जाएगा। पिछली गेंद में भी सिंगल मिला था, इस गेंद में भी सिंगल मिलेगा। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है एटी फाइव रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे दस दशमलव पांच गेंदों के बाद। इसी के साथ अब ओवर की आखिरी गेंद है और ओवर की आखिरी गेंद लेके जो है सुलेमान बैन निकल चुके हैं। सामना करते हुए आपको नजर आएंगे बल्लेबाज जीवन मेंडिस। ओवर की आखिरी गेंद है, right arm over the wicket से गेंद है, इस बार गुगली गेंद थी और बल्लेबाज इस गेंद के ऊपर जो है बड़ा शॉट खेलना चाहते थे जीवन मेंडिस, लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ है। गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पे नहीं मिलेगा। अब ग्यारह ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है एटी फाइव रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे ग्यारह ओवर के खेल के बाद इंडिया लेजेंड्स और यहाँ पे देखना पड़ेगा गाइस इंडिया लेजेंड्स की टीम जो है ना फाइनल में पहुंच चुकी है। अगर आज यहाँ पर मुकाबले को Sri Lanka Legends की टीम जीतती है तो श्रीलंका और इंडिया का फाइनल होगा, और अगर आज यहाँ पे वेस्ट इंडीज जीतती है तो भारत और वेस्ट इंडीज का फाइनल होगा। इसी के साथ गेंदबाजी ओवर की पहली गेंद हवाई फायर और छह रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। बड़ा शॉट यहाँ पे छह रन मिल जाएंगे। पहली गेंद थी यहाँ पे ड्वेन स्मिथ की इस ओवर की, शॉर्ट पिच गेंद थी, सामना कर रहे थे बल्लेबाज ईशान। बल्लेबाज ईशान ने बल्ला घुमा दिया, गेंद को खेल दिया स्क्वायर लेके खिलाड़ी के सर के ऊपर से। गेंद वाकई में बहुत ही ऊंची गई थी और साथ ही में दूर भी गई, एक कैच का मौका भी था। फील्डर का यहाँ पे गेंद के ऊपर हाथ लगा है और छह रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर में, छह रन मिल जाएंगे। इसी के साथ अब ड्वेन स्मिथ ओवर की दूसरी गेंद है, इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी, धीमी गति की बल्लेबाज ईशान ने कट किया इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद है, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। पारी है कि दूसरी पारी मैच की, आ, पहली पारी चल रही है ब्रो। श्रीलंका वेस्ट इंडीज की टीम ने टॉस को जीती है, गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। श्रीलंका की टीम जो है पहले बल्लेबाजी कर रही है और ग्यारह दशमलव दो गेंदों का खेल यहाँ पे समाप्त हो चुका है और ग्यारह दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद स्कोर है बानवे रन पांच विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ यहाँ पे देखा जाए तो टॉस यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती है, लेकिन मुकाबला यहाँ पर कौन सी टीम जीतेगी ये कहीं ना कहीं देखना बेहद दिलचस्प और रोचक रहेगा। इसी के साथ ओवर की तीसरी गेंद इस बार ड्वेन स्मिथ की धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज बल्लेबाज जीवन मेंडिस ने गेंद को खेल दिया है पॉइंट की दिशा में और ब्रेन लारा मौजूद है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर।
इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद लेकर निकल चुके हैं ड्वेन स्मिथ। इस बार बल्ले के बाहर किनारा गेंद चली गई है। विकेट कीपर के बगल में से चार रन मिल जाएंगे। ड्वेन स्मिथ की ओवर की चौथी गेंद थी, धीमी गति की गेंद थी। बल्लेबाज जीवन मेंडिस इस गेंद को मिड ऑफ की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का उतना अच्छा संपर्क नहीं हुआ है और बल्ले का बाहरी किनारा लगा है, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के बगल में से चार रन मिल जाएंगे। खेलना कहीं और चाहते थे, गेंद कहीं और चली गई है, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। फाइनल कब है भाई? फाइनल यहाँ पे है कल, कल यहाँ पे फाइनल है। कल अगर यहाँ पे श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जीतती है तो फाइनल खेलेगी, अगर वेस्ट इंडीज की टीम जीती तो कल यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम फाइनल खेलेगी। कल यहाँ पे फाइनल मैच है और कल दो दो फाइनल है। कल सीपीएल का भी फाइनल है मेरे भाई, कल यहाँ पे सीपीएल का भी फाइनल है और रोड सेफ्टी सीरीज का भी फाइनल है। इसी के साथ अब देखा जाए तो ग्यारह दशमलव पांच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर एक सौ दो रन छह विकेट के नुकसान पे। ओवर की पांचवी गेंद के ऊपर जो है ना यहाँ पे छक्का लगा दिया। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की आखिरी गेंद है और इस बार सामना करेंगे बल्लेबाज जीवन मेंडिस। शॉर्ट पिच गेंद थी और जीवन मेंडिस इस गेंद को कट करना चाहते थे थर्ड मैन के दिशा में, लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पे मिलेगा नहीं। अब देखा जाए तो बारह ओवर्स का खेल यहाँ पर हो चुका है समाप्त। बारह ओवर के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है एक सौ दो रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे। क्या लगता है इस कौन सी टीम इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब रहेगी? इंडिया लेजेंड्स बनाम श्रीलंका लेजेंड्स का ये मुकाबला चल रहा है, जहाँ पे टॉस जीतने के बाद पहले गेंदबाजी करने का जो है निर्णय लिया है। और देखते हैं कितने रन और बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब होती है। चाहे भी कोई भी आ जाए फाइनल में तो इंडिया जीतेगा भाई। फाइनल तो वैसे कल है, कल तो दो दो फाइनल है, कल सीपीएल का भी फाइनल है और इंडिया लेजेंड्स का भी फाइनल है। इसी के साथ अब देखना पड़ेगा गेंदबाजी करने के लिए यहाँ पर किसको बुलाया गया है। स्कोर पहुंच चुका है एक सौ तीन रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे। देखा जाए तो इस बार गेंदबाजी करने के लिए यहाँ पे बैन को बुलाया गया है। बैन की इस ओवर की पहले गेंद थी, बल्लेबाज ईशान ने कट किया इस गेंद को कवर्स की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद जरूर है, सिंगल मिलेगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ अब ओवर की दूसरी गेंद लेके बैन निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज जीवन मेंडिस। ओवर की दूसरी गेंद बार शॉर्ट पिच गेंद थी, हवाई फायर और चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर।
खराब गेंद थी सुलेमान बैन की, काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद थी। अगर इस गेंद को छोड़ दिया जाता तो वाइड होती और बल्लेबाज जीवन मेंडिस ने स्वीप किया इस गेंद को डीप मिड विकेट के खिलाड़ी के सर के ऊपर से। और अगर आप देखें तो यहाँ पे जो है ना मिल जाएंगे आपको चार रन। आप देखते हैं कितने रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतती है। इसी के साथ देखा जाए तो सुलेमान बैन ओवर की तीसरी गेंद है, इस गेंद के ऊपर भी जो है ना सिंगल मिल जाएगा। पिछली गेंद पे चौका लगाया था और इस गेंद के ऊपर जो है ना सिंगल यहाँ पर मिल जाएगा। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है बारह दशमलव तीन गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। बारह दशमलव तीन गेंदों का खेल के बाद स्कोर है एक सौ नौ रन पांच विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो सुलेमान बैन जो है ना ओवर की चौथी गेंद लेकर निकल चुके, ओवर की चौथी गेंद है। सामना करते हुए आपको बल्लेबाज जीवन मेंडिस नजर आएंगे। भारतीय टीम का जो मौजूदा सॉरी अगर देखा जाए तो श्रीलंका लेजेंड्स की टीम का जो मौजूदा रन रेट है वो आठ दशमलव सात दो का यहाँ पर चल रहा है। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का ये मुकाबला चल रहा है। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है, इस बार कदमों का इस्तेमाल किया जीवन मेंडिस ने, खेल दिया इस गेंद को डाउन the ground, गेंदबाज के सर के ऊपर से चार रन मिल जाएंगे। सुलेमान बैन की ओवर की चौथी गेंद थी, बल्लेबाज जीवन मेंडिस ने कदमों का इस्तेमाल किया है, डाउन the ground खेल दिया है गेंदबाज के सर के ऊपर से और इस गेंद के ऊपर जो है ना चौका मिल जाएगा। इसी चौके के साथ स्कोर पहुंच चुका है एक सौ पंद्रह रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे बारह दशमलव पांच गेंदों के बाद। इसी के साथ अब देखा जाए तो ओवर की आखिरी गेंद है, इस बार कदमों का इस्तेमाल किया जीवन मेंडिस ने, गेंद को खेल दिया है मिड ऑफ की दिशा में और इस गेंद के ऊपर जो है ना सिंगल मिल जाएगा। शुरुआत हुई थी इस ओवर की सिंगल के साथ और अंत हुआ इस ओवर का सिंगल के साथ। तो शुरुआत हुई थी इस ओवर की सिंगल के साथ और देखा जाए तो अंत हुआ इस ओवर का सिंगल के साथ। और देखने वाली बात है कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब होती है। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है एक सौ सोलह रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे। और अब यहाँ से जो है ना ज्यादा गेंदों का खेल बचा नहीं है। देखने वाली बात है कौन सी टीम यहाँ पर इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। गाइस आप लोग जो है ना अपनी अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिए, आप किस टीम को जो है आप सपोर्ट कर रहे हो। इस वक्त जो मौजूदा रन रेट है वो आठ दशमलव नौ दो का चल रहा है और एक समय लग रहा था कि श्रीलंका की टीम जो है दो सौ के ऊपर का टारगेट देगी। उसके बाद जो है ना वेस्ट इंडीज की टीम की तरफ से अच्छी गेंदबाजी का प्रदर्शन वहां पे हुआ है।
देखा जाए तो तेरह ओवर का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर है 116 रन, पाँच विकेट के नुकसान पे। तेरह ओवर के खेल के बाद देखने वाली बात है किस तरीके से खेल यहाँ पे आगे तरफ बढ़ता है। श्रीलंका लेजेंड्स की टीम इस मुकाबले को जीतती है या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम जीतती है। और देवेंद्र बिशो को बुलाया गया गेंदबाजी करने के लिए। देवेंद्र बिशो की ओवर की ये पहली गेंद है और आपको जो है ना स्ट्राइक के ऊपर नजर आ रहे हैं बल्लेबाज जीवन मेंडिस। जीवन मेंडिस की अगर हम बात करें तो उन्होंने बारह गेंदों का सामना किया है और चौबीस रनों के जो है ना व्यक्तिगत स्कोर में पहुंच चुके हैं। इंडिया लीजेंड्स का जो है इस फाइनल है कल, अगर यहाँ पे श्रीलंका की टीम जीतेगी तो फाइनल खेलेगी और अगर वेस्ट इंडीज की टीम जीतेगी तो वेस्ट इंडीज की टीम फाइनल खेलेगी। इसी के साथ ओवर की पहली गेंद है देवेंद्र बिशो की, गुगली गेंद थी, बल्लेबाज जीवन मेंडिस ने कट किया इस गेंद को कवर्स की दिशा में और पीछे देखा जाए तो फील्डर मौजूद थे, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। इसी सिंगल के साथ जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है एक सौ सत्रह रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे। तेरह दशमलव एक गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर है एक सौ सत्रह रन पांच विकेट के नुकसान पे। अब देखा जाए तो ओवर की ये दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं देवेंद्र बिशो और देखने वाली बात है कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की ये दूसरी गेंद है, इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, कट किया इस गेंद को, गेंद चली गई थर्ड मैन की दिशा में और इस गेंद के ऊपर भी जो है ना सिंगल मिल जाएगा। ओवर की पहली गेंद के ऊपर भी सिंगल मिला था और देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर भी जो है ना यहाँ पर सिंगल मिल चुका है। और यहाँ पे तेरह दशमलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और तेरह दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद स्कोर है एक सौ उन्नीस रन पांच विकेट के नुकसान पे। ओवर की तीसरी गेंद के ऊपर जो है ना यहाँ पर सिंगल मिल जाएगा। क्या लगता है श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स, कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहेगी? आप यहाँ पर नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। काफी रोमांचक मैच है। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद लेकर देवेंद्र बिशो निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज ईशान। ओवर की चौथी गेंद इस बार गुगली गेंद थी, हवाई फायर, पीछे फील्डर मौजूद है, ड्वेन स्मिथ वहां पे मौजूद जरूर थे, लेकिन देखा जाए तो गेंद जो है ना उनके आगे घर गिरी थी। ड्वेन स्मिथ ने आगे की तरफ डाइव भी लगाया था कैच को पकड़ने के लिए, लेकिन कैच को जो है ना यहाँ पे पकड़ नहीं पाए हैं। और इसी के साथ अगर देखें तो स्कोर बोर्ड यहाँ पे पहुंच चुका है एक सौ बीस रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे। और देखने वाली बात है इंडिया लेजेंड्स बनाम वेस्टर्न सॉरी श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का मुकाबला चल रहा है इस वक्त।
देखा जाए तो ओवर की पांचवी गेंद देवेंद्र विशो की सामना करेंगे जीवन मेंडिस और ये लीजिए, डंडा बाहर हो चुका है, विकेट का पतन हो चुका है। ओवर की पांचवी गेंद थी देवेंद्र बिशो की। देखा जाए तो गुगली गेंद थी और बल्लेबाज जीवन मेंडिस इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे। लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पर जो है ना, गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है और गेंद चले गई है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पर मिलेगा नहीं। आप देखते हैं कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। और गाइज़ मैं आपको बता दूँ, कल यहाँ पे फाइनल मैच है। अगर गाइज़ ये मुकाबला जो है ना श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जीतती है तो कल फाइनल होगा इंडिया लेजेंड्स के साथ में। लेकिन अगर आज यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम जीतती है तो वेस्ट इंडीज के साथ यहाँ पे फाइनल होगा। और देखने वाली बात है कौन सी टीम इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब होती है। छह विकेट यहाँ पे गिर चुकी है। और अब तो भाई ऐसी सिचुएशन आ चुकी है कि यहाँ पे जो है ना, श्रीलंका लेजेंड्स की टीम अलाउड भी हो सकती है। गोयल भाई लगातार कह रहे कि भाई 165 बनेंगे। भाई 165 बन सकते हैं अगर ये आखिरी तक खेले, लेकिन अगर विकेट्स गिरती हुई चले जाएगी तो भाई उतने रन भी बनना जो है ना मुश्किल रहेगा। इंडिया लेजेंड्स बनाम कल किसका फाइनल होगा देखने वाली बात है। कल जो है ना यहाँ पे फाइनल होने वाला है। आप देखते हैं कौन सी टीम के बीच यहाँ पर फाइनल होता है। और गाइस अगर आप लोगों को ऑनलाइन आईडी परचेज करनी है और आप किसी ट्रस्टेड ऑनलाइन बुक का वेट कर रहे हो तो आपका वेट यहाँ पे खत्म हो चुका है। ओके, मैं आपके लिए कोहिनूर ऑनलाइन बुक लेके आ चुका हूँ। इनका जो व्हाट्सएप नंबर है ये आपको चैट बॉक्स के अंदर मिलेगा। आप यहाँ पे मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पे और आईडी परचेज कर सकते हो। इसी के साथ अब ओवर की आखिरी गेंद है देवेंद्र बिशो और इस बार देखते ओवर की आखिरी गेंद है, क्या कुछ होता है ओवर की आखिरी गेंद, बड़ा शॉट लॉग ऑन की दिशा में, वहाँ पे बाउंड्री काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है और दो रन जो है ना इस गेंद के ऊपर मिल जाएंगे। दो रन जो है ना इस गेंद के ऊपर मिल जाएंगे। काफ़ी बढ़िया तालमेल और काफ़ी बढ़िया जो है ना रनिंग बिटवीन द विकेट यहाँ पे देखने को मिली है। और अगर आप देखें तो अब यहाँ से चौदह ओवर का खेल समाप्त हो चला है। चौदह ओवर के खेल के बाद स्कोर बोर्ड जो है ना वो यहाँ पे पहुंच चुका है एक सौ बाईस रनों पे, छह विकेट के नुकसान पे चौदह ओवर के खेल के बाद। देखते हैं यहाँ पे इंडिया लेजेंड्स या फिर सॉरी श्रीलंका लेजेंड्स इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहती है। ये कहीं ना कहीं देखना दिलचस्प रहने वाला है। काफ़ी रोमांचक ये मुकाबला चल रहा है।
और अब देखते हैं आखिरी आखिरी के छत्तीस गेंदों का खेल बचा हुआ है। आखिरी छह गेंद, छह ओवर का खेल बचा हुआ है। कितने रन यहाँ पे बन पाएंगे, कहीं ना कहीं ये देखना जो है ना दिलचस्प रहने वाला है। और अब मुकाबले का अगला ओवर डालने के लिए कप्तान किस गेंदबाज को बुलाते हैं ना, ये भी देखना दिलचस्प रहेगा। देखा जाए तो यहाँ पे पार्टनरशिप ब्रेक हो चुकी है, छह विकेट यहाँ पे गिर चुकी है। और यहाँ पे अगर एक और विकेट गिर जाती है ना तो फिर भाई यहाँ पे कहानी पलट सकती है और यहाँ पे जो है ना ऑल आउट की सिचुएशन भी बन जाएगी। इसी के साथ देखा जाए तो अब गेंदबाजी करने के लिए बैन को बुलाया गया है। बैन की ओवर की पहले गेंद इस बार फुल टॉस गेंद थी, बल्लेबाज ईशान ने इस गेंद को लॉग ऑन और लॉग ऑफ की दिशा में खेल दिया। पीछे फील्डर वहां पे मौजूद थे और देखा जाए तो दो रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद इस बार बल्लेबाज ईशान इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे। गुगली गेंद थी, बल्ला तो घुमाया था लेकिन गेंद और बल्ले का जो है ना यहाँ पे संपर्क नहीं हुआ है। गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ अब ओवर की तीसरी गेंद लेके जो है निकल चुके हैं गेंदबाज है सुलेमान बैन। ओवर की तीसरी गेंद इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी, कट किया इस गेंद को कवर्स की दिशा में। ब्रायन लारा वहां पे मौजूद थे। ब्रायन लारा जब तक इस गेंद को थ्रो करते हैं दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके जो है ना यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। तीन रन अभी तक इस ओवर से आ चुके हैं, तीन गेंदें और बची हैं इस ओवर को समाप्त होने के लिए। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की चौथी गेंद लेके सुलेमान बैन निकल चुके हैं। ओवर की चौथी गेंद है, सामना करते हुए आपको बल्लेबाज ईशान जया रत्ने नजर आएंगे। आप देखते हैं कितने रन यहाँ पे और बन पाती है और कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतती है। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद थी, इस बार भी जो है ना इस गेंद के ऊपर सिंगल मिलेगा। दोनों ही बल्लेबाज जो है ना इस, इस, इस ओवर में जो है ना बड़े शॉट्स खेलने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। खाली देखा जाए तो सिंगल डबल खेल के जो है ना स्ट्राइक को यहाँ पे रोटेट किया जा रहा है दोनों ही छोरों से। और ये गाइस सेमीफाइनल मैच है, कल यहाँ पे फाइनल है और गाइस फाइनल में ऑलरेडी इंडिया लेजेंड्स की टीम पहुंच चुकी है। अगर यहाँ पे आज श्रीलंका की टीम जीतेगी तो श्रीलंका और भारत का फाइनल होगा, और अगर आज यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम जीतेगी तो वेस्ट इंडीज और भारत का फाइनल होगा। क्या लगता है गाइस कौन जीतेगा, कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। इसी के साथ देखा जाए तो यहाँ पे रन आउट हो चुके हैं। ये लीजिए गाइस एक और विकेट गिर चुकी है। पिछले ओवर में जीवन मेंडिस आउट हुए थे। ओवर की यहाँ पे पांचवी गेंद थी सुलेमान बैन की और कदमों का इस्तेमाल किया था, डीप मिड विकेट की दिशा में खेला था। फील्डर वहां पे मौजूद थे ड्वेन स्मिथ और बल्लेबाज तैयार नहीं थे गेंद की रन लेने के लिए। और यहाँ पे जो है ना ड्वेन स्मिथ का काफी बढ़िया थ्रो और यहाँ पे जो है ना सातवां विकेट गिर चुका है श्रीलंका लेजेंड्स की टीम का।
ईशान जयरत्ने जो कि अच्छा खेल रहे थे, 19 गेंदों का सामना किया था, 31 रन बना के आउट हो चुके हैं। भाई बहन यूट्यूब पर दूसरे चैनल वाले भाई बंद हो तो 6 लाख सब्सक्राइबर है। आ, बिल्कुल सही कहा आपने गोहिल भाई, हम हमारे भी होंगे। आप यार सपोर्ट ही नहीं करते गोहिल भाई, शेयर वेयर ही नहीं करते। क्या गोहिल भाई शेयर वेयर करो, सब्सक्राइबर वगैरह बढ़ाओ थोड़ा। आप यहाँ पे देखा जाए तो जो मौजूदा रन रेट जो है ना वो 8.56 का है। और भाई ये मैच कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था एक समय पे कि जो श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जो है ना एक बड़ा टोटल बनाएगी लगभग 180-200 का, लेकिन उसके बाद अगर हम देखें ना तो लगातार विकेटें यहाँ पे गिरती हुई चली जा रही है, लगातार विकेट्स यहाँ पर गिर रही है। आप देखते हैं यहाँ पे बचा हुआ खेल किस तरीके से यहाँ पे आगे चलता है और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को। और गाइस कल यहाँ पे फाइनल, कल यहाँ पे दो दो फाइनल है, एक सीपीएल का फाइनल है और अगर आप देखें तो सीपीएल का फाइनल सुबह से 4:30 बजे खेला जाएगा और साथ ही में जो दूसरा फाइनल है वो है इंडिया लेजेंड्स वाला। कल तो दो दो फाइनल है भाई, कल दो दो फाइनल है, कल बड़े मुकाबले हैं। और आप सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया इस मुकाबलों के अंदर हमारे साथ बने रहने के लिए। इंडिया लेजेंड्स बनाम आ, कल किसका मुकाबला होगा भाई? देखो मेरे को लगता है कि कल जो फाइनल है ना वो यहाँ पे होगा इंडिया लेजेंड्स और श्रीलंका लेजेंड्स की टीम। इस वक्त जो है श्रीलंका लेजेंड्स की हालत थोड़ी सी पतली है, लेकिन फिर भी आ, मुझे लग रहा है कि मुकाबला जो है ना श्रीलंका लेजेंड्स की टीम में जीतेगी। यहाँ पे बात करें टॉस की तो टॉस यहाँ पे जो है ना वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम ने जीती है और पहले गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है और आपको पहले बल्लेबाजी करते हुए जो है ना आज के इस मुकाबले के अंदर नजर आ रही है श्रीलंका लेजेंड्स की टीम। और श्रीलंका लेजेंड्स की टीम की शुरुआत तो बहुत ही अच्छी हुई थी, जहाँ पे 8.56 का मौजूदा रेट अभी भी चल रहा है। अभी भी जो मौजूदा रेट है वो अच्छा है, बस दिक्कत यही है कि यहाँ पे जो है ना विकेट श्रीलंका की गिर चुकी है, वो भी साथ साथ। और अब देखते हैं कितने रन यहाँ पे और बन पाते हैं, कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम यहाँ पर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का मुकाबला चल रहा है। टॉस यहाँ पे वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम ने जीती है, लेकिन मुकाबला कहने की शायद श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को जीतना तो चाहिए, लेकिन अब देखते हैं। आप बल्लेबाजी करने के लिए Asela Gunaratne आए हैं। अगर आप देखें तो भाई बल्लेबाजी में गहराई तो है श्रीलंका के पास, लेकिन उतनी भी गहराई नहीं है कि नौवे दसवें नंबर के जो प्लेयर है वो भी बल्लेबाजी कर पाएगा।
इसी के साथ ओवर की आखिरी गेंद है और ओवर की आखिरी गेंद गुगली गेंद थी। बल्लेबाज असीला इस गेंद को पे सिंगल निकालना चाहते थे कवर्स की दिशा में खेल के, लेकिन अगर आप देखें तो इस गेंद पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के स्थानों में। अब पंद्रह ओवर का खेल यहाँ पे समाप्त हो चुका है और पंद्रह ओवर के खेल के बाद अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो वो यहाँ पर पहुंच चुका है एक सौ सत्ताईस रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे। पंद्रह ओवर के खेल के बाद अगर हम देखें तो जो मौजूदा रन रेट है ना वो आठ दशमलव चार सात का यहाँ पे मौजूदा रन रेट चल रहा है। अब देखना पड़ेगा इंडिया ले-, अ, कल इंडिया लेजेंड्स का जो फाइनल है वहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम खेलती है या फिर श्रीलंका लेजेंड्स की टीम खेलती है। देखना जो है ना बेहद दिलचस्प और रोचक यहाँ पे रहने वाला है। क्या लगता है गाइस कौन जीतेगा? तीस गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है। पंद्रह ओवर के खेल के बाद स्कोर है एक सौ सत्ताईस रन पांच विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ ओवर की पहली गेंद है, चौका लगा दिया है। सुलेमान मैन की ओवर की पहली गेंद थी और बल्लेबाज यहाँ पे चतुरंगा द सिल्वा ने खेल दिया इस गेंद को। ऑफ साइड पे देखा जाए तो सारे खिलाड़ी सर्कल के अंदर थे, गैप में मारी है, चौका मिल जाएगा। इस ओवर की शुरुआत तो चौके के साथ करी है बल्लेबाज सिल्वा ने। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद है, इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी, हवाई फायर, क्या पीछे फील्डर मौजूद है? पीछे फील्डर मौजूद जरूर है लेकिन गेंद तक पहुंच नहीं पाया, सिंगल मिल जाएगा। ओवर की पहली गेंद के ऊपर चौका मिला था लेकिन देखे तो ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर जो है ना सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। अब पंद्रह दशमलव दो गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। स्कोर यहाँ पे एक सौ बत्तीस रन सात विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो सुलेमान बैन जो ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं और सामना करते हुए आपको बल्लेबाज असीला गुनारत्ने नजर आएंगे। ओवर की ये तीसरी गेंद है, ओवर की पहले गेंद पे चौका आया था, ओवर की दूसरी गेंद पे सिंगल आ चुका है। इसी के साथ ओवर की ये तीसरी गेंद है, गेंदबाज सुलेमान बैन की इस बार स्ट्राइक के ऊपर मौजूद है बल्लेबाज गुनारत्ने। ओवर की तीसरी गेंद है, फुल टॉस गेंद थी, हल्के हाथों से स्वीप किया इस गेंद को स्क्वायर लेग बाउंड्री की दिशा में और पीछे देखा जाए तो फील्डर मौजूद थे और इस गेंद के ऊपर जो है ना सिंगल मिल जाएगा। ओवर की पहली गेंद के ऊपर चौका मिला था, ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर सिंगल मिला है और ओवर की तीसरी गेंद के ऊपर भी जो है ना सिंगल यहाँ पे मिल चुका है। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है 133 रनों पे सात विकेट के नुकसान पे।
इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है, इस बार गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है, विकेट कीपर भी इस गेंद को पकड़ नहीं पाए हैं और यहाँ पे जो है ना दो रन मिल जाएंगे, भाग करके चुरा लिया है। ओवर की चौथी गेंद थी सुलेमान बैन की, सामना कर रहे थे बल्लेबाज सिल्वा, गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ और विकेट कीपर इस गेंद को पकड़ नहीं पाए, पैड में जाके लगी थी विकेट कीपर के। और यहाँ पे अगर आप देखें तो दो रन यहाँ पे भाग के चुरा लिए, इस गेंद के ऊपर भी जो है ना दो रन बड़े आसानी से मिल जाएंगे। अब इसी के साथ ओवर की ये पांचवी गेंद, इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी, हवाई फायर, क्या पीछे फील्डर मौजूद है और जी हाँ फील्डर मौजूद है, विकेट गिर चुकी है। ओवर की पांचवी गेंद थी सुलेमान बैन की, शॉर्ट पिच गेंद थी और देखा जाए तो बल्लेबाज इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट लगाना चाहते थे, बल्ले के स्टिकर पे जाके गेंद लगी थी, गेंद वाकई में ऊंची बहुत गई थी लेकिन ज्यादा दूर नहीं और स्क्वायर लेग की दिशा में मौजूद थे ड्वेन स्मिथ। ड्वेन स्मिथ ने पकड़ी है आसान सी कैच, श्रीलंका ने गंवा दिया है अपना आठवां विकेट। अब यहाँ पे पंद्रह दशमलव पांच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और पंद्रह दशमलव पांच गेंदों के खेल के बाद अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो वो यहाँ पर पहुंच चुका है एक सौ पैंतीस रनों पे आठ विकेट के नुकसान पे। अब इंडिया लेजेंड्स इस मुकाबले को यहाँ पर, सॉरी कल फाइनल है, कल फाइनल किस टीम के साथ होगा ये देखने वाली बात है। कल यहाँ पे जो है ना गाइस फाइनल होगा, देखते गाइस कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। और अब यहाँ पे इसरू उडाना आया है बल्लेबाजी करने के लिए। और गाइस मैं आपको बता दूं इसरू उडाना भी जो है ना बल्लेबाजी कर सकते हैं, ठीक है, इसरू उडाना बल्लेबाजी कर सकते हैं, ऑलराउंडर है, बड़े बड़े शॉट खेल सकते हैं और जो बाउंड्री है ना वो भी छोटी है और बना सकते हैं रन यार। इसरू उडाना को मैंने देखा है खेलते हुए, बिग बैश में भी इन्होंने खेला था और साथ ही में आईपीएल के अंदर भी आरसीबी के टीम का हिस्सा रह चुके हैं। और ये लीजिएगा इस खाता ही खोला चौके के साथ देवेंद्र बिशो की ओवर की पांचवें गेंद थी और पहली गेंद खेल रहे थे इसरू उडाना। इस बार इसरू उडाना ने जो है ना कदमों का इस्तेमाल किया है, डाउन द ग्राउंड खेल दिया इस गेंद को गेंदबाज के सर के ऊपर से और यहाँ पे जो है ना चार रन मिल जाएंगे, एकदम तीर की तरह सीधा यह शॉट है, चौका मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। अब देखा जाए तो सोलह ओवर का खेल हो चुका है समाप्त और सोलह ओवर के खेल के बाद अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो वो यहाँ पे पहुंच चुका है वन थर्टी नाइन रनों पे, आठ विकेट के नुकसान पे सोलह ओवर के खेल के बाद। आप देखते हैं किस प्रकार से यहाँ पे आगे का खेल आगे बढ़ता है। इंडिया लेजेंड्स के साथ कल फाइनल कौन खेलेगा ये देखने वाली बात है। कल फाइनल मैच है गाइस लीजेंड्स लीग का और देखते हैं कल फाइनल यहाँ पे कौन खेलता है।
अब 16 ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर है 139 रन, आठ विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो अब गेंदबाजी करने के लिए यहाँ पे सुलेमान बैन को बुलाया गया है। सुलेमान बैन की ओवर की पहली गेंद है और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। और अब स्ट्राइक के ऊपर इसरू उड़ाना आ चुके हैं। इसरू उड़ाना ने अभी तक एक गेंद खेली है और चार रन यहाँ पे बना चुके हैं। देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद लेकर जो है सुलेमान बैन निकल चुके हैं। ओवर की दूसरी गेंद है यहाँ पे सुलेमान बैन की, सामना करेंगे बल्लेबाज इसरू उड़ाना। इसरू उड़ाना ने एक गेंद खेली है और चार रन यहाँ पे बना चुके हैं। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद है, इस बार अच्छी गेंद थी, गुगली गेंद थी। बल्लेबाज ने इस गेंद को सम्मान दिया है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर, कोई भी रन जो है इस गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा। इसी के साथ अब ओवर की तीसरी गेंद लेके जो है ना निकल चुके हैं सुलेमान बैन। ओवर की तीसरी गेंद इस बार भी गुगली गेंद थी, इस बार भी देखा जाए तो कोई रन नहीं मिलेगा यहाँ पर। तीन गेंदें इस ओवर से हो चुकी है। ओवर की पहली गेंद के ऊपर सिंगल आया था, लेकिन ओवर की दूसरी गेंद पे कोई रन नहीं आया है और ओवर की तीसरी गेंद के ऊपर भी कोई रन नहीं आया। अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, बिल्कुल स्टंप टू स्टंप। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है 140 रनों पे, आठ विकेट के यहाँ पे नुकसान पे। ओवर की चौथी गेंद है सुलेमान बैन की, इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, खेल दिया इस गेंद को मिड ऑफ की दिशा में, रनआउट का मौका। अगर डायरेक्ट हिट होता तो काम तमाम था, सिंगल मिल जाएगा। ब्रेन लारा वहाँ पे फील्डर मौजूद जरूर थे, लेकिन ब्रायन लारा जब तक इस गेंद को थ्रो करते दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। और अब सोलह दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर यहाँ पर पहुंच चुका है 141 रनों पे, आठ विकेट के नुकसान पे। आप देखा जाए तो ओवर की आखिरी गेंद है सुलेमान बैन की। आप देखते हो ओवर की आखिरी गेंद पे क्या कोई बड़ा शॉट आता है। और देखा जाए तो यहाँ पे फ्री हिट गेंद दे दी है, फ्री हिट गेंद है गाइस। यहाँ पे जो है ना सुलेमान बैन ने यहाँ पे यॉर्कर डालने का प्रयास किया था, लेकिन गेंद जो है नो बॉल चली गई। हाइट काफी ज्यादा थी, ज्यादा थी गेंद की। एम्पायर ने यहाँ पे अब फ्री हिट दे दी है। क्या लगता है गाइस इस फ्री हिट गेंद के ऊपर चौका जाएगा या फिर छक्का जाएगा? फ्री हिट ये गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज इसरो उड़ाना। फ्री हिट गेंद है, चौका छक्का क्या आएगा? आप गाइस यहाँ पे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिए, फ्री हिट गेंद है, चौका जाएगा या फिर छक्का जाएगा इस गेंद के ऊपर। मौजूदा रन रेट जो है आठ दशमलव पांच आठ का चल रहा है। ओवर की अंतिम गेंद लेके निकल चुके हैं गेंदबाज यहाँ पे सुलेमान बैन। ओवर की आखिरी गेंद है, सामना करते हुए नजर आ रहे हैं इसरो उड़ाना। ओवर की आखिरी गेंद है, इस बार हवाई फायर, फ्री हिट गेंद और अच्छे रन। चलिए फ्री हिट गेंद थी सुलेमान बैन की, सामना कर रहे थे बल्लेबाज इसरो उड़ाना। हल्की सी धीमी गति गेंद थी, खड़े खड़े खेल दिया इसरो उड़ाना ने इस गेंद को। लॉगॉन के खिलाड़ी के सर के ऊपर से छह रन मिल जाएंगे।
फ्री हिट गेंद थी और फ्री हिट गेंद का जो है ना पूरा फ़ायदा उठा दिया है और छह रन मिल जाएँगे इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ अब ओवर की आखिरी गेंद लेकर निकल चुके हैं सुलेमान बैन। सामना करेंगे बल्लेबाज इसरू उडाना। इस बार देखा जाए तो ऑफ़ साइड पे गेंद थी, कट किया इस गेंद को कवर्स की दिशा में और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ देखा जाए तो इसरू उडाना जो है ना, अपने पास यहाँ पे स्ट्राइक रखेंगे। अब सत्रह ओवर का खेल हो चुका है समाप्त और स्कोर यहाँ पर पहुँच चुका है 150 रनों पे, आठ विकेट्स के यहाँ पे नुकसान पे। क्या लगता है इस कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतेगी और आप किस टीम को जो आज के इस मुकाबले के अंदर सपोर्ट कर रहे हो, आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। गाइस आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा आप जो है ना इस मुकाबले के अंदर किस टीम को जो है यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो। काफी रोचक ये मुकाबला चल रहा है दोनों टीमों के दरमियान। अब आखिरी जो है ना तीन ओवर्स का खेल यहाँ पे बचा हुआ है। इसरू उडाना ने जो है ना छह गेंदें खेली है, बारह रन बनाए। बात करें सत्रह सात गेंदों के अंदर यहाँ पे जो है ना पंद्रह रनों की पार्टनरशिप हो चुकी है दोनों ही बल्लेबाजों के बीच। और गोहिल भाई लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और अब कप्तान ब्रायन लारा ने गेंद थमा दी है, किसके हाथ में थमाई है भाई? आ, सांटोकी के, सांटोकी आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। सांटोकी की ओवर की पहली गेंद right arm over the wicket से इस बार धीमी गति गेंद थी लेग साइड पे और इस बार खेल दिया इस गेंद को लॉग ऑन और लॉग ऑफ के बीच में गैप वहाँ पे काफी बड़ी है और जब तक इस गेंद को ड्वेन स्मिथ थ्रो करते दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके यहाँ पे दो रन चुरा लिया है और दो रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पे मिल जाएगा। इसी के साथ अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो यहाँ पर पहुँच चुका है 152 रनों पे आठ विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर के तीसरी गेंद लेके जो है ना सांटो की निकल चुके हैं। सॉरी, ओवर की पहले गेंद पे सिंगल ही आया, दो रन की कोशिश करी थी। आप देखते हैं यहाँ पे क्या कोशिश है, यहाँ पे शॉर्ट रन लिया है, शॉर्ट रन लिया है यहाँ पे। दो रन तो भागे ज़रूर थे, लेकिन उसमें से जो एक रन है ना वो यहाँ पे शॉर्ट रन था, मतलब यहाँ पे सिंगल ही मिलेगा। इसी के साथ अब देखा जाए तो ओवर की अगली गेंद इस बार भी सिंगल मिल जाएगा। लेग साइड पे गेंद थी, फ्लिप किया इस गेंद को फाइन लेग के दिशा में, इस गेंद के ऊपर भी जो है ना सिंगल मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप देखें तो लगभग लगभग सत्रह दशमलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और सत्रह दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है 153 रनों पे आठ विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो अब सांटो की जो है ना ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं। अब सामना करेंगे बल्लेबाज इसरू उडाना। ओवर की ये तीसरी गेंद है, right arm over the wicket से गेंदबाजी कर रहे हैं। इस बार देखा जाए तो हल्की सी फुल टॉस गेंद थी, बल्लेबाज ने इस गेंद को मिड ऑफ की दिशा में ढकेल दिया है और इस गेंद के ऊपर भी अगर आप देखें ना तो सिंगल मिल जाएगा। इस गेंद के ऊपर सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। और अब देखो जाए तो सत्रह दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। हार्दिक जोगारिया जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इसी के साथ अब ओवर की चौथी गेंद लेकर निकल चुके हैं गेंदबाज सांटो की। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद लेके यहाँ पे क्रिश्मार सांटो के निकल चुके हैं। ओवर की ये चौथी गेंद है, क्रिश्मार सांटो की, की सामना करेंगे बल्लेबाज असीला। ओवर की चौथी गेंद है, इस बार फुल टॉस गेंद एक और एक थी। अगर देखा जाए तो दो गेंदें अभी तक के, मतलब चार गेंदें अभी तक इस ओवर से हुई है, जिसमें से दो फुल टॉस थी और दोनों ही गेंदों पर सिंगल सिंगल मिला है। और हार्दिक जोगिया जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और कह रहे हैं कि भाई वेस्ट इंडीज विन करेंगे। भाई देखो टॉस तो यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती थी, लेकिन क्या टॉस के साथ साथ क्या मैच भी यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम जीतने में कामयाब रहेगी, ये कहीं ना कहीं देखना दिलचस्प रहेगा। अगर आप देखें तो सत्रह दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर है यहाँ पे 155 रन आठ विकेट के नुकसान पे। अब ओवर की पांचवी गेंद थी कृष्ण और सांटो की ओवर की पांचवी गेंद थी, धीमी गति की शॉर्ट पिच गेंद थी। बल्लेबाज इसरू उडाना जो है इस गेंद को कवर्स की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के स्थानों में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की आखिरी गेंद है राइट आर्म ओवर द विकेट से, और ये लीजिए गाइस ओवर की आखिरी गेंद थे सांटो के की स्ट्राइक के ऊपर मौजूद थे बल्लेबाज इसरू उडाना। इसरू उडाना इस गेंद को लॉन्ग ऑन की दिशा में खेल करके सिंगल निकालना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है, गेंद जाके लगी है विकेटों पे और विकेट यहाँ पे गिर चुकी है। और यहाँ पे देखा जाए ना तो अब बल्लेबाजी करने के लिए आया है कुलासेकरा। इसरू उडाना जो है ना ग्यारह गेंदों में सोलह रन बना करके आउट हो चुके हैं। अब यहाँ से आखिरी बारह गेंदों का खेल बचा हुआ है। क्या लगता है इस कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है?
अब यहाँ से आखिरी बारह गेंदों का खेल बचा हुआ है। देखते हैं कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब होती है। गाइस आपको क्या लगता है कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतेगी और आप किस टीम को जो है ना इस मुकाबले के अंदर सपोर्ट कर रहे हो, आप कमेंट सेक्शन के अंदर यहाँ पे बता दीजिएगा। अब यहाँ से बारह गेंदों का खेल बचा हुआ और मात्र एक विकेट यहाँ पे बची हुई है। देखने वाली बात है कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। अठारह ओवर का खेल हो चुका है, समाप्त स्कोर है 159 रन 155 रन, नौ विकेट के नुकसान पे। देखते गाइस क्या होता है, अठारह ओवर का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। स्कोर है एक सौ पचपन रन, नौ विकेट के नुकसान पे, बारह गेंदों का खेल बचा हुआ है। और देखने वाली बात है इन बारह गेंदों में कितने रन यहाँ पे बन पे हैं। देखा जाए तो यहाँ पे पहली गेंद इस ओवर की लेग साइड पे गेंद थी, पैड में जाके गेंद लगी है। और देखा जाए तो यहाँ पे गेंदबाज टेलर ने आउट की अपील जरूर करी थी, एम्पायर ने यहाँ पे नॉट आउट दिया है। और कहीं ना कहीं गेंद जो है ना लेग साइड के स्टंप को, लेग स्टंप को मिस कर रही थी, उसी के चलते जो एम्पायर ने यहाँ पे नॉट आउट दिया है। और स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है एक सौ छप्पन रनों पे, नौ विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ जो है अब टेलर, जीरोम टेलर जो है ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं। ओवर की दूसरी गेंद है जीरोम टेलर की, सामना करते हुए आपको बल्लेबाज कुलासेकरा नजर आएंगे। Right arm over the wicket से जो है ना यहाँ पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं कुलासेकरा। ओवर की दूसरी गेंद है, इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, बड़ा शॉट खेलने की कोशिश करी थी कुलासेकरा ने, लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पे जो है ना गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा। ये जो गेंद है डॉट गेंद है, बिंदी गेंद है, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। और यहाँ से अब दस गेंदों का खेल बचा हुआ है मात्र। स्कोर है यहाँ पे श्रीलंका लेजेंड्स की टीम का एक सौ छप्पन रन, नौ विकेट के नुकसान पे।
इसी के साथ ओवर की तीसरी गेंद है जीरोम टेलर की। इस बार देखा जाए तो फुल टॉस गेंद थी, बल्लेबाज कुलासेकरा ने जैसे तैसे बल्ला लगा दिया, गेंद चले गई मिड ऑफ की दिशा में। और देखा जाए तो पीछे जो है ना मिड ऑफ की दिशा में फील्डर मौजूद जरूर थे, लेकिन जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों बल्लेबाजों ने भाग करके जो है ना बड़ा आसानी के साथ यहाँ पे सिंगल चुरा लिया है। और इस गेंद के ऊपर जो है ना सिंगल मिल जाएगा। अठारह दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर है वन फिफ्टी सेवन रन, तीन नौ विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है। इस बार देखा जाए तो ऑफ साइड पे गेंद थी, खेल दिया इस गेंद को मिड ऑफ की दिशा में। इस गेंद के ऊपर भी सिंगल मिल जाएगा। चार गेंदें जो है ना अभी तक हो चुकी हैं और तीन रन अभी तक आ चुके हैं। तो बहरहाल गाइस अगर आप देखें तो अब यहाँ पे ओवर की पांचवी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज कुलासेकरा। ओवर की पांचवी गेंद थी और इस बार देखा जाए तो स्लॉट में गेंद थी, बल्लेबाज ने यहाँ पे कदमों का इस्तेमाल किया है, गेंद को खेल दिया है डाउन द ग्राउंड। गेंदबाज के सर के ऊपर से एकदम तीर की तरह सीधा ये शॉट है, चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। खराब गेंद थी ये और इस गेंद पे चौका मिल जाएगा। इसी के साथ देखा जाए तो अब यहाँ पे ओवर की आखिरी गेंद है, ओवर की आखिरी गेंद के ऊपर जो है ना यहाँ पर सिंगल मिलेगा। इसी के साथ देखा जाए तो अब उन्नीस ओवर का खेल हो चुका है समाप्त और उन्नीस ओवर के खेल के बाद अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो वो पहुंच चुका है वन सिक्सटी थ्री रनों पे नौ विकेट के नुकसान पे उन्नीस ओवर के खेल के बाद। तो बहरहाल गाइस उन्नीस ओवर का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है वन सिक्सटी थ्री रनों पे नौ विकेट के नुकसान पे। अब टॉस यहाँ पे जो है ना वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम ने जीती है और गेंदबाजी करने का निर्णय लिया है। अब यहाँ पे आखिरी छह गेंदों का खेल बचा हुआ है। क्या लगता है कि इन छह गेंदों के अंदर कितने रन यहाँ पे बनेंगे, आप अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा। और जितने लोग भी गए हमारे स्ट्रीम को देख रहे हो, जिन्होंने भी गए स्ट्रीम को लाइक नहीं किया है, लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि गाइस जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको जो है ना यहाँ पे नोटिफिकेशन आ जाए। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो है ना बेल आइकन दबाना बहुत ही ज़रूरी है। अब आखिरी छह गेंदों का खेल बचा हुआ, इसी के साथ ओवर की पहली गेंद है सांटो की आए गेंदबाजी करने के लिए। इस बार लेग साइड पे गेंद थी, फ्लिक किया इस गेंद को फाइनल की दिशा में और ओवर की पहली गेंद थी, ओवर की पहले गेंद पे अब सिंगल मिलेगा। अब पांच गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है। उन्नीस दशमलव एक गेंद के खेल के बाद स्कोर है वन सिक्सटी फोर रनों पे नौ विकेट के नुकसान पे।
इसी के साथ देखा जाए तो क्रिशमार सांटो की जो है ना ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं। सामना करेंगे बल्लेबाज गुरा रत्ने। ओवर की दूसरी गेंद इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, अच्छा शॉट, चार रन मिल जाएंगे। खराब गेंदबाजी यहाँ पे सांटो की जो है ना क्लीन बोल्ड करना चाहते हैं, विकेट लेना चाहते हैं, लेकिन वो जो है ना यहाँ पे यॉर्कर डालने के बजाय फुल टॉस डाल रहे हैं और बल्लेबाज गुरा रत्ने ने बड़े आसानी के साथ कट किया है इस गेंद को कवर्स के खिलाड़ी के सर के ऊपर से और गेंद यहाँ पर चले गई है सीमा रेखा के बाहर और चार रन जो है ना इस गेंद के ऊपर मिल जाएंगे। अब स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है 168 रनों पे नौ विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ अब ओवर की ये तीसरी गेंद है। इस बार अच्छी गेंद थी, हल्के से शॉर्ट पिच गेंद थी, कट किया इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा में। इस गेंद के ऊपर सिंगल मिल जाएगा। अगर आप देखें तो ओवर की पहले गेंद के ऊपर सिंगल मिला है, ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर चौका मिला है। स्कोर है एक रन, स्कोर जो है तीसरी गेंद पर सिंगल मिल चुका है। आप देखते गाइस उन्नीस दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर है यहाँ पे 169 रन नौ विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है, इस गेंद के ऊपर भी सिंगल मिल जाएगा। और गाइज अगर आप लोगों को ऑनलाइन आईडी परचेस करनी है और गाइज आप लोग किसी ट्रस्टेड ऑनलाइन बुक का वेट करो तो गाइज मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ कोहिनूर ऑनलाइन बुक। ये भारत की ऐसी पहली बुक है जिसका जो सर्विस है काफ़ी फास्ट है। और गाइज यहाँ पर जो है ना अपने जीते हुए पैसे तुरंत बैंक अकाउंट में विड्रॉल कर सकते हो। कोहिनूर ऑनलाइन बुक का जो व्हाट्सएप नंबर है चैट के अंदर डाल दियो, यहाँ पे आप मैसेज कीजिए, आईडी परचेज कीजिए और पैसा कमाइए। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की ये पांचवी गेंद है, इस बार धीमी गति की गेंद थी। बल्लेबाज असीला गुरा रत्न इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन देखा जाए तो गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। अब गाइस यहाँ पे ओवर की आखिरी गेंद है, श्रीलंका लेजेंड्स की टीम का जो स्कोर है वो जा चुका है 170 रनों पे नौ विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ अब ओवर की आखिरी गेंद लेके जो है ना सांटो की यहाँ पे निकल चुके हैं। सांटो की इस ओवर की आखिरी गेंद है, सामना करते हुए आपको बल्लेबाज नजर आएंगे असीला गरु रत्ने। ऐसा लग रहा था कि श्रीलंका की टीम ऑल आउट हो जाएगी, लेकिन भैया आखिरी गेंद तो खेल ली है। ओवर की आखिरी गेंद है, इस बार खड़े खड़े खेल दिया इस गेंद को डाउन द ग्राउंड गेंदबाज के बगल में से सिंगल मिला है, दूसरे रन के लिए भाग चुके हैं, दूसरा रन भी मिल चुका है। ओवर की आखिरी गेंद पे दो रन मिल जाएंगे। और गाइस जितने भी लोग हमारी स्ट्रीम को देख रहे हैं सभी के सभी स्टार मिलके स्ट्रीम को यहाँ पे लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करके जो है ना बेल आइकन दबा दीजिएगा। और गाइस अगर आप देखें तो अगर आप यहाँ पे पाँच सौ रुपये लगाओगे वेस्ट इंडीज की टीम पे तो आपको हजार रुपये मिलेंगे। और गाइस बात रही कि आपको ये पैसे लगाने का है तो गाइस आप जो है ना ये पैसे लगा चुके लगा सकते हो कोहिनूर ऑनलाइन बुक पे, क्योंकि गाइस ये भारत की बहुत ही ट्रस्टेड ऑनलाइन बुक है।
और गाइस आप जो है ना काफी सारे पैसे कमा सकते हो। तो गाइस मैसेज कीजिए कोहिनूर ऑनलाइन बुक के व्हाट्सएप नंबर पे, लिंक का जो है चैट के अंदर मैंने डाल दिया है, मैसेज कीजिए, आईडी खरीदिए। और गाइस आप जो है ना मुकाबले को बिल्कुल फ्री में भी देख सकते हो। कोहिनूर ऑनलाइन बुक का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन के अंदर है और चैट बॉक्स के अंदर है।
तो इसी के साथ गाइस यहाँ पे मुकाबला वापस शुरू होने वाला है। प्रभात भाई हमारे साथ जुड़ चुके हैं, गोयल भाई हमारे साथ बने हुए। तो चले गाइस ड्वेन स्मिथ आए हैं पारी की शुरुआत करने के लिए। और ड्वेन स्मिथ के साथ अगर हम देखें तो यहाँ पे जो है ना ब्रेन लारा आए हैं। कुलासेकरा की ओवर की पहले गेंद थी, बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ ने इस गेंद को जाने दिया, गेंद जा चुकी है। विकेट कीपर के दस्तानों में कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ अगर निश्चित रूप से अगर ये मुकाबला जीतना है श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को तो शुरू के ओवर्स में विकेट चटकाने पड़ेगी। अगर शुरू के ओवर्स में जो विकेट गिरती है तो कहने का खेल फंसेगा। इसी के साथ अगर हम बात करें तो ओवर की दूसरी गेंद लेके गेंदबाज ड्वेन स्मिथ यहाँ पे निकल चुके हैं। गेंदबाज कुलासेकरा यहाँ पे ओवर की दूसरी गेंद लेके निकल चुके हैं। सामना करेंगे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। इस बार धीमी गति की ऑफ साइड पे गेंद थी, कट किया इस गेंद को, गेंद चले गया थर्ड मैन की दिशा में और पीछे जो है ना फील्डर यहाँ पे मौजूद थे और इस गेंद के ऊपर देखा जाए तो सिंगल यहाँ पर मिल जाएगा, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। अगर आप देखें तो अब यहाँ पे दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। दो गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है एक रनों पे और अब स्ट्राइक के ऊपर आ चुके हैं बल्लेबाज अब Brian Lara. Over the wicket से कुलासेकरा की गेंद है। इस बार लेग साइड पे गेंद थी, फ्लिक किया ब्रेन लारा ने, गेंद चले गई सीमा रेखा के बाहर, चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। ओवर the wicket से गेंद थी, लेग साइड पे गेंद थी, बल्लेबाज ब्रेन लारा ने ज्यादा जोर से मारने की कोशिश नहीं करी, खाली बल्ले का मुंह खोला, गेंद को मार दिया फाइन लेग के खिलाड़ी के बगल में से चार रन मिल जाएगा। गेंदबाज की गति का इस्तेमाल किया है बल्लेबाज ब्रेन लारा ने और यहाँ पे जो है ना चौका बटोर लिया है। बहुत ही बढ़िया ये शॉट है, चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। अगर आप देखें तो यहाँ पे तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और तीन गेंदों के खेल के बाद अगर आप इसको देखें तो वो जो है ना यहाँ पर पहुंच चुका है पांच रनों पे बिना किसी विकेट के नुकसान पे तीन गेंदों के खेल के बाद। काफी रोमांचक मुकाबला चल रहा है, देखने वाली बात है कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब रहती है। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है कुलासेकरा की, सामना करके बल्लेबाज ब्रायन लारा। ओवर की चौथी गेंद थी, इस बार देखा जाए तो यॉर्कर डालने का प्रयास किया था, गेंद चले गए फुल टॉस। बल्लेबाज ब्रायन लारा ने कलाइयों का शानदार उपयोग किया, गेंद को ढकेल दिया लॉगऑन की दिशा में। वहां पे देखा जाए तो अजंता मेंडिस मौजूद थे, उसके बावजूद भी सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर।
अब ओवर की अगली गेंद लेकर निकल चुके हैं कुलासेकरा पांचवी गेंद इस ओवर की सामना करते हुए आपको नजर आएंगे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। ओवर की पांचवी गेंद इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, बल्लेबाज इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे ड्वेन स्मिथ, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का संपर्क यहाँ पे नहीं हुआ है, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं मिलेगा। पांच गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। वेस्ट इंडीज की टीम का स्कोर पहुंच चुका है छह रनों पे। इसी के साथ देखा जाए तो Kulasekara right arm over wicket से ओवर की आखिरी गेंद है इस बार एक और शॉर्ट पिच गेंद थी, बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ इस गेंद को कवर्स की दिशा में खेलना चाहते थे, ऑफ साइड की ये गेंद थी, इस बार भी गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई भी रन जो है ना इस गेंद पे भी यहाँ पे नहीं मिलेगा। यहाँ पे एक ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। एक ओवर के खेल के बाद अगर आप देखें तो वेस्टर्न लीजेंड्स की टीम का जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है छह रनों पे एक ओवर के खेल के बाद। इसके बाद आने वाले बल्लेबाज जो है पार्किंस है, डियोन आयरन्स है, एडवर्ड्स है, हयात है, टेलर है। तो बल्लेबाजी में गहराई जरूर है, अगर आप देखें ना तो बल्लेबाजी में गहराई काफी है। आप देखने वाली बात है कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। एक ओवर का खेल यहाँ पे समाप्त हो चुका है। एक ओवर के खेल के बाद स्कोर बोर्ड यहाँ पे पहुंच चुका है छह रनों पे। कुलासेकरा अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। देखा जाए तो अब कप्तान तिलक रत्न दिलशान किस गेंदबाज से यहाँ पे गेंदबाजी करेंगे करवाएंगे, ये देखने वाली बात है। तो यहाँ पे गेंदबाजी करने के लिए इसरू उडाना को बुलाया गया। चौंतीस साल के इसरू उडाना वन एटी एट मुकाबलों का अनुभव है, वन नाइन्टी वन की विकेट ले चुके हैं, आठ की इकोनॉमी, काफी शानदार गेंदबाजों में से एक है Isuru Udana. Right arm over the wicket से गेंद है और ये अंदर आती हुई गेंद थी, टप्पा खाने के बाद जो गेंद है अंदर आती हुई गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ है, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है इस गेंद पे नहीं मिलेगा। बहुत ही शानदार गेंद थी इसरू उडाना की, टप्पा खाने के बाद गेंद अंदर की तरफ आए गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद पे यहाँ पे नहीं मिलेगा। इसी के साथ अब एक दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त। वेस्ट इंडीज का स्कोर पहुंच चुका है छह रनों पे। Isuru Udana right arm over the wicket से दूसरी गेंद है, ये धीमी गति गेंद थी, कैच का मौका था। ओवर के दूसरे गेंद थी इसरू उडाना की, बल्लेबाज ब्रेन लारा तैयार नहीं थे इस गेंद के लिए। जहां पे बल्ले का स्टिकर होता है ना वहां पे जाके गेंद लगी थी और गेंद हवा में भी थी। गेंदबाज इसरू उडाना के पास मौका था कैच पकड़ने का, बाई तरफ डाइव भी लगाई थी कैच को पकड़ने के लिए, लेकिन कैच को यहाँ पे पकड़ नहीं पाया है और स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है एक दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद छह रनों पे बिना किसी विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ Isuru Udana right arm over the wicket से ओवर की है तीसरी गेंद है।
इस बार ऑफ़ साइड पे गेंद थी, कवर की दिशा में खेल दिया है। ब्रेन लारा का शानदार शॉट है। चार रन मिल जाएँगे इस गेंद के ऊपर। इसरो उड़ाना ओवर की तीसरी गेंद थी। ऑफ़ साइड पे गेंद थी, बल्लेबाज ब्रेन लारा तैयार थे इस गेंद के लिए। खड़े खड़े खेल दिया इस गेंद को। गैप में चार रन मिल जाएँगे। ब्रेन लारा जो है ना, उतना जम से मारने की कोशिश भी नहीं कर रहे हैं। खाली यहाँ पे गेंदबाज की गति का इस्तेमाल किया है और चार रन जो है ना, अपने खातों में यहाँ पे बटोर लिया बहुत ही शानदार बल्लेबाजी करते हुए। आज अगर ये मुकाबला जीतना है वेस्ट इंडीज की टीम को तो एक कप्तानी पारी खेलनी होगी ब्रेन लारा को। अब इसी के साथ ओवर की अगली गेंद है। इस बार देखा जाए तो लाइन और लाइन से बदलाव किया है। पिछली गेंद पे जब चौका खाया था तो वो गुड लाइन की गेंद थी और इस बार जो है लाइन में परिवर्तन किया है। शॉर्ट पिच की गेंद थी, शॉर्ट लाइन गेंद थी। बल्लेबाज ब्रेन लारा इस गेंद को बड़ा शॉट में खेलना चाहते थे, लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पे संपर्क नहीं हुआ है। गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और देखा जाए तो कोई भी रन जो है इस गेंद पे यहाँ पे नहीं मिलेगा। बहुत ही बड़ा मुकाबला है, बहुत ही बड़ा मुकाबला चलता हुआ देखा जाए तो स्कोर बोर्ड जो है धीमे धीमे करके आगे की तरफ़ बढ़ रहा है। एक दशमलव चार गेंदों खेल के बाद स्कोर है दस रन। वापस से गोयल भाई हमारे साथ दूसरे पारी के अंदर जुड़ चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ ओवर की अगली गेंद इस बार बल्लेबाज ब्रायन लारा ने कदमों का इस्तेमाल किया है, गेंद को खेल दिया है मिड ऑफ़ के खिलाड़ी के सर के ऊपर थे, चार रन मिल जाएँगे। इसरो उड़ाना खराब गेंदबाजी करते हुए स्लॉट में गेंद थी, बल्लेबाज ब्रेन लारा तैयार थे इस गेंद के लिए और इस गेंद को खेल दिया है मिड ऑफ़ के खिलाड़ी के सर के ऊपर से एक टप्पा खाने के बाद गेंद चले गई है चार रनों के लिए। ब्रेन लारा बहुत ही बड़ा नाम है इस खिलाड़ी का और उस हिसाब से परफॉर्मेंस भी दिख रही है। अब इसरो उड़ाना जो ओवर की आखिरी गेंद लेकर निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज Brian Lara. Right arm over the wicket से गेंद इस बार अच्छी गेंद थी, धीमी गति गेंद थी। बल्लेबाज ब्रेन लारा इस गेंद को स्क्वायर लेग की दिशा में खेलना चाहते थे, बल्ला तो घुमाया था लेकिन यहाँ पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है यहाँ पे विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन यहाँ पे नहीं मिलेगा। इसी के साथ दो ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। दो ओवर के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुँच चुका है चौदह रनों पे बिना किसी विकेट के नुकसान पे। दो ओवर के खेल के बाद बारह गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। स्कोर पहुँच चुका है चार चौदह चौदह रनों पे। बात करें तो मौजूदा रन रेट जो है सात का है और अगर यहाँ से मुकाबला जीतना है वेस्ट इंडीज की टीम को तो आठ दशमलव आठ तीन रन प्रति ओवर यहाँ से बनाने होंगे, जो कि कहीं ना कहीं उतना ज्यादा आसान होगा नहीं। और गाइस मैं आपको बता दूँ आज का जो मैच है वो रायपुर के मैदान में खेला जा रहा है। और गाइस इस मुकाबले के अंदर जो है ना पिछले पाँच में से चार मुकाबले पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो अगर इस हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे श्रीलंका की टीम के जीतने के चांसेस काफी ज्यादा है। कप्तान तिलक रत्न दिलशान ने गेंदबाजी दे दी है कुलासेकरा को। कुलासेकरा की ओवर की पहले गेंद और एक खराब गेंद है, काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद फेंकी थी कुलासेकरा ने। एम्पायर ने अपना हाथ खोल, अपने एम्पायर ने अपने दोनों बाजुएं खोल दिए और वाइड का इशारा दिया। इसी के साथ ओवर की अगली गेंद इस बार सामना करेंगे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। ओवर की पहली गेंद इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, कवर्स की दिशा में खेल दिया है। वहां पे देखा जाए तो अजंता मेंडिस मौजूद है। अजंता मेंडिस ने डाइव लगा के गेंद को रोका है और कोई रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पर नहीं मिलेगा, एक रन मिलेगा, माफी चाहेंगे। ड्वेन स्मिथ और ब्रेन लारा काफी बढ़िया तालमेल और काफी बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट यहाँ पे देखने को मिली है और यहाँ पे जो है ना रन मिल जाएंगे सिंगल। इसी सिंगल के साथ देखा जाए तो अब गेंदबाजी करने के लिए स्ट्राइक के ऊपर आ चुके बल्लेबाज ब्रेन लारा। ब्रेन लारा ने आठ गेंदों का सामना किया, तेरह रन बना चुके हैं। कुलासेकरा की ओवर की दूसरी गेंद इस बार बड़ा शॉट गैप में एक और चौका मिल जाएगा। पावर प्ले का जो है ना भरपूर फायदा उठाते हुए नजर आ रहे हैं बल्लेबाज ब्रेन लारा। ओवर की दूसरी गेंद थी, ऑफ साइड पे गेंद थी, ऑफ स्टंप पे गेंद थी, रूम बनाया बल्लेबाज ब्रेन लारा ने अपने लिए और बल गेंद को जो है आखिरी समय तक देखा और इस गेंद को खड़े खड़े खेल दिया है। मिड ऑफ के खिलाड़ी गए सर के ऊपर से गेंद जो है एक टप्पा खाने के बाद गेंद चली गई है सीमा रेखा के बाहर और चार रन जो है मिल जाएंगे वेस्ट इंडीज की टीम को। और इसी चौके के साथ वेस्ट इंडीज की टीम का स्कोर पहुंच चुका है बीस रनों पे। अब ओवर की ये तीसरी गेंद है, इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, एक और बढ़िया शॉट, लेकिन वहां पे दिलशान मौजूद है पॉइंट की दिशा में। तिलक रत्न दिलशान ने बाएं तरफ डाइव लगाई है, गेंद को रोका है और इस गेंद के ऊपर जो है ना कोई रन नहीं मिलेंगे। इसी के साथ देखा जाए तो अब दो दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और दो दशमलव तीन गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है बीस रनों पे। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद लेके जो है आ, कुलासेकरा निकल चुके। कुलासेकरा की इस ओवर की चौथी गेंद है, सामना करते हुए आपको बल्लेबाज ब्रेन लारा नजर आएंगे। ओवर की चौथी गेंद है, इस बार धीमी गति की गेंद है। बल्लेबाज ब्रेन लारा जो है ना इस गेंद को लॉग ऑन की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो यहाँ पर जो है ना गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जाके लगी है, सीधा विकेटों पर जाके गेंद लगी है और पहली सफलता मिल चुकी है श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को। यहाँ पे अगर देखें तो विकेट का पतन हो चुका है, विकेट यहाँ पे गिर चुकी है। ओवर की चौथी, ओवर की पांचवी गेंद थी कुलासेकरा की। बल्लेबाज ब्रेन लारा इस गेंद को लॉग ऑन की दिशा में खेलना चाहते थे। धीमी गति की गेंद थी, लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पे संपर्क नहीं हुआ और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और विकेट जो है ना यहाँ पे ब्रेन लारा की गिरी है। ब्रेन लारा जो कि एक अच्छे अंदाज से बल्लेबाजी कर रहे थे, ऐसा लग रहा था कि ब्रेन लारा जो है एक बड़ी पारी खेलेंगे आखिरी तक लेंगे, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें ना विकेट गिर चुकी है। और यहाँ पे जो है गाइस नो बॉल को चेक कर रहे हैं एम्पायर, और मेरे ख्याल से शायद ये गेंद नो बॉल हो सकती है, क्योंकि कुलासेकरा का जो पाव है वो आगे था और एम्पायर यहाँ पे चेक कर रहे हैं। और जी नहीं, एम्पायर ने यहाँ पे नो बॉल नहीं दी है, चेक तो किया था। ब्रेन लारा 11 गेंदों में 17 रन बनाकर आउट हो चुके हैं। और गाइस मैं आपको बता दूं, अगर आज ये जो मैच है श्रीलंका बनाम वेस्ट इंडीज का, अगर यहाँ पे अगर भारतीय टीम इस मुकाबले को सॉरी अगर आज श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को जीते तो भारत बनाम श्रीलंका का आपको फाइनल देखने को मिलेगा। या फिर अगर आप देखें तो अगर आज वेस्ट इंडीज की टीम इस मुकाबले को जीतती है तो वेस्ट इंडीज और भारत लीजेंड्स का आपका फा, आपको फाइनल देखने को मिल सकता है। फाइनल जो है ना गाइस यहाँ पे होने वाला है, कल ही मुकाबला है फाइनल का। और अगर आप देखें तो फाइनल मैच देखने वाली बात है कि फाइनल मैच है, कौन जीतेगा वो काफ़ी रोमांचक मुकाबले रह गए। आप सभी तमाम लोगों का जो है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस धुआंधार मुकाबले के अंदर छू रहने के लिए। 2.4 गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। 2.4 गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है 20 रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। अब देखते हैं कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। नए बल्लेबाज यहाँ पे आए, नर्सिंग आए गेंदबाज बल्लेबाजी करने के लिए। नर्सिंग भी जो है यहाँ पर बल्लेबाजी कर सकते हैं। और धीमे धीमे करके देखा जाए तो खेल यहाँ पे आगे की तरफ बढ़ रहा है। देखने वाली बात है वेस्ट इंडीज लेजेंड्स या फिर श्रीलंका लेजेंड्स, कौन सी टीम इस मुकाबले को जीती है। आज के इस मुकाबले के अंदर टॉस जो है ना कहीं ना कहीं वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम ने जीती थी, लेकिन मुकाबला जो है ना कहीं ना कहीं यहाँ पे श्रीलंका लेजेंड्स की टीम जीतते हुए नजर आ रही है। 2.5 गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है 20 रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। ओवर की आखिरी गेंद इस बार Kulasekara right arm over the wicket से गेंदबाजी कर रहे थे। धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज नर्सिंग ने कदमों का इस्तेमाल किया था बड़ा शॉट खेलने के, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो गेंद और बल्ले का यहाँ पे संपर्क नहीं हुआ है। गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद पे यहाँ पे नहीं मिलेगा। 3 ओवर का खेल यहाँ पे समाप्त हो चुका है। 3 ओवर के खेल के बाद वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम का जो स्कोर है वो यहाँ पर पहुंच चुका है 20 रनों पे एक विकेट के नुकसान पे 3 ओवर के खेल के बाद। आप देखने वाली बात है कौन सी टीम इस मुकाबले को यहाँ पर जीतेगी, देखने वाली बात है। आप बात करें तो आज के मुकाबले के अंदर जो टॉस है वो यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती थी और गेंदबाजी करने का निर्णय लिया था। बात करें तो ड्वेन स्मिथ एक जाने माने बल्लेबाज है, 5 गेंदें खेली ड्वेन स्मिथ ने, 2 रन मात्र बनाए हैं। अब देखने वाली बात है कि आगे का खेल यहाँ पे किस तरीके से चलता है और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहती है।
और इसी के साथ तीन ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर है बीस रन एक विकेट के नुकसान पे। Right arm over the wicket से गेंद है ड्वेन स्मिथ, हवाई फायर, पीछे फील्डर मौजूद है, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। धीमी गति की गेंद थी, गेंदबाजी करने के लिए इसरो उड़ाना आया है। धीमी गति की गेंद थी इसरो उड़ाना की और ड्वेन स्मिथ ने फ्लिक किया था इस गेंद को स्क्वायर लेग बाउंड्री की दिशा में और पीछे देखा जाए तो फील्डर वहाँ पे मौजूद थे और कोई रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पे नहीं मिलेगा, कोई भी रन जो है ना इस गेंद के ऊपर यहाँ पे नहीं मिलेगा। और इसी के साथ जो स्कोर बोर्ड है वो यहाँ पर पहुंच चुका है तीन दशमलव एक गेंद के बाद इक्कीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। इस तरीके से यहाँ पे खेल आगे की तरफ बढ़ता है और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब रहेगी, ये देखने वाली बात है। इसी के साथ देखा जाए तो इसरो उड़ाना की ओवर की दूसरी गेंद है, इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी। बल्लेबाज नार सिंह जो है ना इस गेंद को स्क्वायर लेग बाउंड्री की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का यहाँ पे संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में। कोई भी रन यहाँ पे इस गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा। अब तीन दशमलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और तीन दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद स्कोर जो है यहाँ पे पहुंच चुका है इक्कीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो right arm over the wicket से इसरो उड़ाना ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं। इस बार धीमी गति की लेग साइड पे गेंद थी, बल्लेबाज नरसिंह ने इस गेंद को कलाई का उपयोग किया, गेंद को स्क्वायर लेग बाउंड्री की दिशा में ढकेल दिया। वहां पे देखा जाए तो गेंदबाज कुलासेकरा मौजूद थे। जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों बल्लेबाजों ने काफी बढ़िया तरीके से सिंगल यहाँ पे चुरा लिया है। अगर हम देखें तो मौजूदा रन रेट जो है ना छह दशमलव दो दो, दो नौ का है और अगर ये मुकाबला जीतना है ना तो यहाँ पे लगभग यहाँ से नौ दशमलव एक पाँच रन प्रति ओवर बनाने पड़ेंगे। नौ दशमलव एक पाँच रन यहाँ से बनाने पड़ेंगे अगर ये मुकाबला जीतना है तो, जो कि कहीं ना कहीं उतना ज़्यादा आसान यहाँ से रहने वाला है नहीं। अब ये तो हालांकि आने वाला वक्त ही बताएगा कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीती। ओवर की अगली गेंद इस बार बल्ले का बाहरी किनारा, गेंद चली गई है ड्वेन स्मिथ। देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद थी यहाँ पे इसरो उड़ाना की सामना कर रहे थे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। बल्ले का भारी किनारा लगा है, गेंद चली गई है थर्ड मैन की दिशा में, फील्डर वहां पे मौजूद थे और जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों बल्लेबाजों ने भाग करके जो है ना यहाँ पे इस गेंद के ऊपर सिंगल चुरा लिया है। सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। इसी सिंगल के साथ अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो वो यहाँ पे पहुंच चुका है तीन दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और तीन दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद स्कोर बोर्ड यहाँ पर पहुंच चुका है तेईस रनों पे। इसी के साथ अब ओवर की पांचवी गेंद लेके इसरो उड़ाना निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज नरसिंह। ओवर की पांचवी गेंद है, इस बार धीमी गति की गेंद थी ऑफ साइड पे और बल्लेबाज नरसिंह ने इस गेंद को खेल दिया है मिड ऑफ के खिलाड़ी के सर के ऊपर से चार रन मिल जाएंगे। ओवर की पांचवी गेंद थी इसरो उड़ाना की, बल्लेबाज नरसिंह ने खेल दिया इस गेंद को मिड ऑफ के खिलाड़ी के सर के ऊपर से और एक टप्पा खाने के बाद गेंद चले गई है सीमा रेखा के बाहर और चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर।
अब तीन दशमलव पाँच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम का स्कोर यहाँ पे पहुँच चुका है सत्ताईस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। इसरू उड़ाना जो है ना right arm over the wicket से ओवर की आखिरी गेंद लेकर निकल चुके हैं। ओवर की आखिरी गेंद है इसरू उड़ाना की right arm over the wicket से इस बार ऑफ़ साइड पे गेंद थी, कट किया इस गेंद को, हवाई फायर और गेंद जो है ना छक्के के लिए चले गई है। अगर पिछली गेंद पे चौका लगाया था बल्लेबाज नरसिंह ने तो इस गेंद के ऊपर छक्का लगा दिया है। धीमी गति की शॉर्ट पिच गेंद थी और थर्ड मैन का खिलाड़ी जो है सर्कल के अंदर था, इस गेंद को खेल दिया है। थर्ड मैन के खिलाड़ी के सर के ऊपर थे और गेंद जो है ना एक टप्पा खाने के बाद गेंद गई है चौके के लिए। तो यहाँ पे मुझे लगा कि छह होगा, लेकिन बिल्कुल बाउंड्री जो होती है ना वहाँ पे एक टप्पा खाने के बाद गेंद गई है और चार रन मिल जाएँगे इस गेंद के ऊपर। अब चार ओवर का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त। चार ओवर के खेल के बाद स्कोर हो चुका है इकतीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। अगर आप देखें तो यहाँ पे जो, अगर आप देखें तो यहाँ पे जो मौजूदा रन रेट है ना वो यहाँ पे चल रहा है लगभग आठ दशमलव आठ आठ का जो है ना यहाँ पे मौजूदा रन रेट चल रहा है। आप देखते हैं कौन सा टीम इस मुकाबले को जीती है, श्रीलंका बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला जीतेगा कौन भाई? आ, मिलोन जी मेरे ख्याल से तो यहाँ पे श्रीलंका लीजेंड्स की टीम को जीतना चाहिए, लेकिन वेस्ट इंडीज की टीम भी जीत सकती है। आप कप्तान दिलशान ने गेंदबाजी करने के लिए कुलासेकरा को बुलाया है और यहाँ पे मिल जाएगा चौका। पहली गेंद थी कुलासेकरा की इस ओवर की, लेग साइड पे गेंद थी, गेंद जो है ना बल्ले को यहाँ पे नहीं लगी है। यहाँ पे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ के पैड में जाके गेंद लगी थी और विकेट कीपर ने डाइव तरफ़ डाइव लगाई थी गेंद को रोकने के लिए, लेकिन गेंद को रोक नहीं पाए। गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, गेंद जो है पैड में जाके लगी है। उसके बावजूद भी अगर आप देखें तो सिंगल मतलब चौका मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। उपुल तरंगा है विकेट कीपरिंग जो कि श्रीलंका के कर रहे हैं। लेग बाय का चौका मिल जाएगा। इसी के साथ देखा जाए तो कुलासेकरा ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ बाहर खड़े खड़े खेल दिया इस गेंद को डाउन द ग्राउंड, गेंदबाज के सर के ऊपर से चार रन मिल जाएँगे। कुलासेकरा ओवर की पहली गेंद पे तो भाई गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ था, लेकिन ओवर की दूसरी गेंद थी, स्लॉट में गेंद थी और बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ ने खड़े खड़े इस गेंद को खेल दिया है डाउन द ग्राउंड गेंदबाज के बगल में से और चार रन जो है ना इस गेंद के ऊपर मिल जाएँगे। बहुत ही शानदार ये शॉट है, चार रन मिल जाएँगे। दो गेंदों में दो चौके यहाँ पर आ चुके हैं। इसी के साथ देखा जाए तो बॉल की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं गेंदबाज कुलासेकरा। इस बार भी धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलने चाहते थे, लेकिन गाइस यहाँ पे गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर।
अगर आप देखें तो गाइस यहाँ पे जो है ना चार दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और चार दशमलव तीन गेंदों के खेल के बाद स्कोर पहुंच चुका है थर्टी नाइन रनों पे, एक विकेट के नुकसान पे। और गाइस ये सेमीफाइनल मैच है, जो कोई भी टीम इस मुकाबले को जीतेगी वो फाइनल खेलेगी कल भारत लेजेंड्स के साथ। आप देखने वाली बात है कि आगे का खेल यहाँ पे किस तरीके से चलता है और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। इसी सिंगल के साथ अब स्ट्राइक के ऊपर जो है ना नर्सिंग यहाँ पे आ चुके हैं। नर्सिंग ने छह गेंदों का सामना किया है और नौ रन के व्यक्तिगत स्कोर पे पहुंच चुके हैं नर्सिंग। इसी के साथ आप देखते ओवर की चौथी गेंद लेके निकल चुके हैं कुलासेकरा। आज सामना करेंगे बल्लेबाज यहाँ पर नर्सिंग और कप्तान दिलशान जो है ना यहाँ पे फील्ड में बदलाव करते हुए नजर आ रहे हैं। ओवर की पांचवी गेंद लेकर जो है कुलासेकरा निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज नर्सिंग। ओवर की पांचवी गेंद है, इस बार देखा जाए तो ऑफ साइड पे गेंद थी, मिड ऑफ की दिशा में खेल दिया है और इस गेंद के ऊपर भी देखा जाए तो कोई भी रन जो है ना नहीं मिलेगा। देखा जाए तो नौ रन जो है कुलासेकरा के इस ओवर से आ चुके हैं। अब एक और गेंद, मतलब एक और गेंद यहाँ पे बची है इस ओवर को यहाँ पे समाप्त होने के लिए। और गाइस ये सेमीफाइनल मैच है, भारत जो है ऑलरेडी फाइनल में पहुंच चुका है। अब इन दोनों टीमों में से जो कोई भी टीम जीतेगी वो भारत के साथ कल फाइनल खेलेगी। ओवर की आखिरी गेंद है कुलासेकरा की, सामना करेंगे बल्लेबाज नर्सिंग। ओवर की आखिरी गेंद इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी, बल्लेबाज नर्सिंग इस गेंद पे बड़ा शॉट खेलना चाहते थे लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पे बिल्कुल भी संपर्क नहीं हुआ है। गेंद जा चुकी है विकेट कीपर दस्तानों में, कोई रन नहीं मिलेगा। अगर आप देखें तो मौजूदा रन जो है ना यहाँ पे आठ दशमलव आठ सात का चल रहा है। अब पांच ओवर का खेल हो चुका है समाप्त और पांच ओवर के खेल के बाद अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो वो यहाँ पर पहुंच चुका है चालीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे पांच ओवर के खेल के बाद। तो बहरहाल गाइस पांच ओवर का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर है यहाँ पर चालीस रन एक विकेट के नुकसान पे। देखते हैं किस तरीके से खेल यहाँ पे आगे बढ़ता है और कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतती है, देखने वाले बात रहेगी। क्या लगता है इस कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतेगी, श्रीलंका लेजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम? आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा, क्योंकि ये मुकाबला नहीं है, आग का दरिया बह के निकल जाना है। और जो कोई भी टीम गाइस इस आग के दरिया को बह के निकलेगी ना, वही टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होगी। इसी के साथ देखा जाए तो अब गेंदबाजी करने के लिए शान जया रत्ने को बुलाया गया है। आप देखते हैं किस प्रकार से ये गेंदबाजी करते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है।
इसी के साथ ओवर द विकेट से गेंदबाजी कर रहे ईशान, सामना करेंगे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। ओवर की पहली गेंद थी, धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ जो है ना इस गेंद पे बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, गेंद जो है लॉग ऑन की दिशा में चले गई है, कोई भी रन जो है ना इस गेंद पे यहाँ पे नहीं मिलेगा। पांच दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है चालीस रनों पे आ, एक विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ अब देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद लेके गेंदबाज ईशान निकल चुके हैं। स्ट्राइक के ऊपर मौजूद है बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। ड्वेन स्मिथ ने खेली अभी तक के बारह गेंदें बना चुके हैं, नौ रन। ओवर की दूसरी गेंद लेके जो है ईशान यहाँ पे निकल चुके हैं। ओवर की दूसरी गेंद है यहाँ पे ईशान की, सामना करते हुए आपको नजर आ रहे हैं बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। ड्वेन स्मिथ ने बारह गेंदों का सामना किया है, नौ रन यहाँ पे बना चुके हैं। आप देखते हैं इस गेंद पे क्या होता है। ओवर की ये तीसरी गेंद है। इस बार देखा जाए तो शॉर्ट पिच गेंद थी, बल्लेबाज इस गेंद के ऊपर भी बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो इस गेंद के ऊपर भी जो है ना गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद पे यहाँ पर नहीं मिलेगा। अब पाँच दशमलव दो गेंदों का खेल यहाँ पर हो चला है समाप्त और पाँच दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद स्कोर पहुंच चुका है चालीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। दो गेंदें इस ओवर से हो चुकी है और दोनों ही गेंदें जो है ना यहाँ पे डॉट रही है। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की तीसरी गेंद लेके ईशान निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। ड्वेन स्मिथ ने तेरह गेंदों का सामना किया है, नौ रन यहाँ पे बना चुके हैं। ओवर की तीसरी गेंद है यहाँ पे ईशान की, सामना करेंगे बल्लेबाज Dwayne Smith. Over the wicket से गेंद है, इस बार यॉर्कर गेंद थी, बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन देखा जाए तो बल्ले के निचले भाग पर जाके गेंद लगी, गेंद चली गई पॉइंट के फील्डर के पास। दिलशान वहाँ पे मौजूद थे, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं ईशान। अगर देखा जाए तो जो मौजूदा रन है वो सात दशमलव दो सात का है और जीतने के लिए जो है ना लगभग नौ रन प्रति ओवर यहाँ से बनाने हैं, तभी जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीत पाएगी वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद लेकर निकल चुके हैं ईशान, सामना करेंगे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। ओवर की ये चौथी गेंद है, इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, बड़ा शॉट, बढ़िया शॉट है ये। चार रन इस गेंद पे नहीं मिलेंगे, लेकिन दो रन तो मिल ही जाएंगे यहाँ पे। देखा जाए तो ईशान के इस ओवर की चौथी गेंद थी और बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ इस गेंद को कट किया था कवर की दिशा में और दिलशान वहां पे मौजूद थे। दिलशान ने डाइव लगाई थी गेंद को रोकने के लिए, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद को ठीक से रोक नहीं पाए थे, लेकिन जब डाइव लगाई तो उनका हाथ लगा था और गेंद की गति कम हो गई थी और दो ही रन यहाँ पे मिलेंगे इस गेंद के ऊपर।
और स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है पाँच दशमलव चार गेंदों के बाद 42 रन एक विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की पांचवी गेंद लेके ईशान यहाँ पे निकल चुके हैं। ईशान के इस ओवर की पांचवी गेंद है, स्ट्राइक के ऊपर मौजूद है बल्लेबाज Dwayne Smith. Over the wicket से पांचवी गेंद है, इस बार यॉर्कर गेंद थी, इस बार भी जो है ना सिंगल ही मिलेगा। बहुत ही जबरदस्त किस्म की गेंदबाजी कर रहे हैं यहाँ पे ईशान। पांच गेंदें डाली हैं और देखा जाए तो मात्र जो है ना तीन ही रन अभी तक के दिए इस ओवर में। अब यहाँ से 85 गेंदों का खेल लगभग बचा हुआ है और इन 85 गेंदों के अंदर जो है ना 130 रन जीतने के लिए चाहिए। अब ओवर की आखिरी गेंद लेके निकल चुके हैं ईशान, सामना करेंगे बल्लेबाज नरसिंह। पाँच दशमलव पाँच गेंदों के खेल के बाद स्कोर पहुंच चुका है 43 रनों पे, एक विकेट के नुकसान पे। अब ये ओवर की आखिरी गेंद है। आप देखते क्या इस ओवर की आखिरी गेंद पे क्या कोई बड़ा शॉट खेलने की कोशिश करेंगे। देखते हैं आप ओवर की आखिरी गेंद है, इस बार धीमी गति की गेंद थी, ड्वेन स्मिथ रन आउट का मौका, फिर भी यहाँ पे देखा जाए तो सिंगल मिल जाएगा। देखते कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतती है। छह ओवर का खेल यहाँ पे समाप्त हो चुका है। छह ओवर के खेल के बाद स्कोर बोर्ड पहुंच चुका है यहाँ पे 44 रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। क्या लगता है गाइस कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतेगी, श्रीलंका लेजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स? आप इस मुकाबले के अंदर जो है ना किस टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो, एक बार नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का जो है ना मुकाबला चल रहा है। अब देखा जाए तो छः ओवर का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर है 44 रन एक विकेट के नुकसान पे। और सनंत जयसूर्या आए गेंदबाजी करने के लिए। सनंत जयसूर्या की बात करें तो भाई 53 साल के हो चुके हैं, 53 साल के हो चुके हैं और अभी भी खेल रहे हैं। और आज के इस मुकाबले के अंदर जयसूर्या ने बल्लेबाजी भी बहुत ही अच्छी करी थी। और देखा जाए तो जयसूर्या की ओवर की पहली गेंद है और सिंगल निकाल लिया दोनों बल्लेबाजों ने। अगर देखा जाए तो अगर यहाँ पर ऐसे सिंगल डबल निकले ना तो फिर भाई मुकाबला तो आसानी से जीत जाएंगे श्रीलंका लेजेंड्स की टीम। अगर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम को इस मुकाबले को जीतना है ना तो भाई चौके छक्के लगाने पड़ेंगे। जब आप बाउंड्री लगाओगे, चौके छक्के लगाओगे, तभी जो है ना आप इस मुकाबले को जीत पाओगे।
देखा जाए तो छह दशमलव गेंद का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है पैंतालीस रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। मौजूदा रन जो सात दशमलव तीस का चल रहा है और जीतने के लिए जो है ना नौ दशमलव दो पाँच रन प्रति ओवर चाहिए। इसी के साथ सनंत जयसूर्या के ओवर की दूसरी गेंद है, ड्वेन स्मिथ ने सम्मान दिया इस गेंद को, कोई रन नहीं मिलेगा। ड्वेन स्मिथ ने सत्रह गेंदें खेली है, बारह रन मात्र बनाए हैं। बड़े शॉटों की दरकार है वेस्ट इंडीज की टीम को। इसी के साथ ओवर की तीसरी गेंद इस बार ड्वेन स्मिथ गुगली गेंद थी, कवर्स की दिशा में खेल दिया है, सिंगल मिल जाएगा। ज्यादा जोर से जो है ना ड्वेन स्मिथ यहाँ पे मारने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, खाली यहाँ पे जो है ना सिंगल डबल खेल करके स्ट्राइक को यहाँ पे रोटेट किया जा रहा है दोनों ही छोरों से। अब देखते किस तरीके से खेल यहाँ पे आगे की तरफ बढ़ता है और कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतती है। इसी के साथ ओवर के तीसरी गेंद है, इस बार हवाई फायर, छह रन मिल जाएगा। ओवर की चौथी गेंद थी सनंत जयसूर्या की, सामना कर रहे थे बल्लेबाज नरसिंह और इस बार देखा जाए तो कदमों का इस्तेमाल किया है, गेंद को यहाँ पे खेल दिया है डाउन द ग्राउंड गेंदबाज के सर के ऊपर से और चार रन जो है ना इस गेंद पे मिल जाएंगे। ओवर की ये चौथी गेंद थी सनंत जयसूर्या की और यहाँ पे जो है ना चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। इसी चौके इसी छक्के के साथ जो स्कोर है वो पहुंच चुका है बावन रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। अब इसी के साथ ओवर की अगली गेंद, इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, इस बार सिंगल ही मिलेगा। पिछले गेंद के ऊपर छक्का लगाया था लेकिन इस गेंद पे जो है ना सिंगल मिलेगा। देखा जाए तो नौ रन अभी तक इस ओवर से आ चुके हैं और अब एक और गेंद जो है ना यहाँ पर बची है इस ओवर को यहाँ पर समाप्त होने के लिए। छह दशमलव पाँच गेंदों के खेल के बाद स्कोर है यहाँ पे फिफ्टी थ्री रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। नौ रन अभी तक इस ओवर से आ चुके हैं। ओवर की आखिरी गेंद है सनंत जयसूर्या की, सामना करेंगे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी, बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ इस गेंद पे बड़ा शॉट खेलना चाहते थे लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ है, गेंद जा चुकी है। विकेट कीपर के स्थानों में कोई रन नहीं मिलेगा। क्या लगता है गाइस कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है? अब यहाँ से देखा जाए तो 78 गेंदों का खेल लगभग यहाँ से बचा हुआ है और अगर आप देखें तो 78 गेंदों के अंदर लगभग 120 रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए, जो कि कहीं ना कहीं उतना ज़्यादा आसान यहाँ से रहेगा नहीं। 78 गेंदों में 120 रन जीतने के लिए चाहिए। और जितने भी गाइस तमाम लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर आप सभी तमाम लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन यहाँ पे आ जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद गाइस आप बेल आइकन दबाना बहुत ज़रूरी है।
इसी के साथ अब 78 गेंदों का खेल बचा हुआ है। 120 रन जीतने के लिए चाहिए कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतेगी, ये देखना कहीं ना कहीं बेहद दिलचस्प और रोचक यहाँ पर रहेगा। ऐसे आपको क्या लगता है कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतेगी, आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। अगर आप देखें तो ईशान गेंदबाजी कर रहे हैं और ईशान के ओवर की पहले गेंद पे सिंगल निकल गया है और इसी सिंगल के साथ अगर आप देखें तो अब स्ट्राइक के ऊपर जो है ना बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ आ चुके हैं और ड्वेन स्मिथ के पास भी वो काबिल है कि ये जो है ना बड़े शॉट्स खेल सकते हैं और चौके चौके लगा सकते हैं। नारदी रोबोट करेंगे श्रीलंका जीतेगा, तो बिल्कुल भाई श्रीलंका जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं और मुझे भी ये लग रहा है कि श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को जीतेगी। जितने भी लोग इस हमारे स्ट्रीम को देख रहे हैं सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद है, ईशान की सामना कर रहे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। इस बार देखा जाए तो यॉर्कर डालने की कोशिश कर रही थी गेंदबाज ईशान ने, गेंद चले गई है स्लॉट में और बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ ने खेल दिया इस गेंद को कवर्स के खिलाड़ी के सर के ऊपर से, चौका मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ ओवर के तीसरी गेंद इस बार धीमी गति गेंद है, ड्वेन स्मिथ ने बल्ला घुमा दिया है, गेंद ऊंची गई है और ज्यादा दूर नहीं और इस गेंद के ऊपर जो है ना सिंगल मिलेगा। अगर आप देखें तो ओवर की पहली गेंद के ऊपर सिंगल आया था, ओवर की दूसरी गेंद पे चौका, ओवर के तीसरी गेंद पे सिंगल। गोहिल भाई कैसे हो? देखा जाए तो जो मौजूदा रन रेट जो है ना वो यहाँ पे चल रहा है नौ दशमलव एक दो का और सॉरी जो मौजूदा रन रेट है वो सात दशमलव आठ सात का चल रहा है। और अगर आप देखें तो रिक्वायर्ड रन रेट जो है नौ दशमलव एक दो का है। अगर ये मुकाबला जीतना है तो भैया बल्लेबाजी बहुत ही शानदार करनी पड़ेगी वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को। इसी के साथ ओवर की अगली गेंद इस बार धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज ने इस गेंद को सम्मान दिया। इस गेंद के ऊपर भी जो है ना कोई रन यहाँ पे नहीं मिलेगा। अब सात दशमलव चार गेंदों का खेल समाप्त हो चला है। सात दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है साठ रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो ईशान जो है ना ओवर की पांचवी गेंद लेकर निकल चुके हैं। ईशान के इस ओवर की पांचवी गेंद है, सामना करते हुए आपको बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ यहाँ पे नजर आएंगे। ओवर की ये पांचवी गेंद है।
सात दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है साठ रनों पे एक विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ ओवर की ये पांचवी गेंद है। इस बार खड़े खड़े खेल दिया है, डाउन द ग्राउंड गेंदबाज के सर के ऊपर से चौका मिल जाएगा। ईशान जो है ना खराब गेंदबाजी कर रहे हैं, यॉर्कर डालने की कोशिश कर रहे थे, गेंद चले गई स्लॉट में और बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ तैयार थे इस गेंद के लिए, डाउन द ग्राउंड खेल दिया है और चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। एकदम मजदम, एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया फाइन, आप तो बढ़िया फिट एंड फाइंड है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे दिलशान खुश नहीं है क्योंकि दिलशान आज फाइनल मुकाबला है। अगर गाइस ये श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को हार जाती है तो फिर फाइनल में नहीं पहुंच पाएगी, तो अगर जीतना है श्रीलंका को तो विकेट निकालनी पड़ेगी। इसी के साथ ओवर की अगली गेंद है, इस बार सिंगल मिल जाएगा। अपने पास स्ट्राइक रखेंगे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। आप देखा जाए तो यहाँ से 72 गेंदों का खेल बचा हुआ है। अगर देखा जाए तो इन 72 गेंदों के अंदर जो है ना 108 रन यहाँ पे जीतने के लिए चाहिए। 72 गेंदों का खेल बचा हुआ है और 108 रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। क्या लगता है इस कौन जीतेगा इस मुकाबले को? आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। और गाइस आप लोग यहाँ पे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा आप इस धुआंधार मुकाबले के अंदर जो है ना किस टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो। आप जो है यहाँ पे वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो या फिर श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो, आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। बहरहाल इसरू उडाना आए गेंदबाजी करने के लिए। इसरू उडाना की ओवर की पहली गेंद है और यहाँ पे ड्वेन स्मिथ का विकेट गिरता हुआ। पहली गेंद थी, सॉरी सनंत जयसूर्या आए थे गेंदबाजी करने के लिए। पहली गेंद थी सनंत जयसूर्या की, गुगली गेंद थी। बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ जो है ना इस गेंद को स्वीप करना चाहते थे, लेकिन गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ। गेंद जो है पैट पे जाके लगी और एम्पायर की उंगली खड़ी हो चुकी है। ड्वेन स्मिथ 24 गेंदों में 23 रन बना करके आउट हो चुके हैं। स्कोर पहुंच चुका है 65 रनों पे दो विकेट के नुकसान पे आठ दशमलव एक गेंद के बाद। अब आठ दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त और जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है सिक्सटी फाइव रनों पे दो विकेट के नुकसान पे। अगर देखें तो मौजूदा रन रेट लगभग आठ के आसपास का और जीतने के लिए जो है ना लगभग नौ रन प्रति ओवर यहाँ से बनाने, जो कि कहीं ना कहीं उतना ज्यादा आसान यहाँ पे रहने वाला है नहीं। गाइस आपको क्या लगता है कौन जीतेगा, आप अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा।
और काफी रोमांचक ये मुकाबला गाइस सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा जिन्होंने भी स्ट्रीम को लाइक नहीं किया है। और गाइस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को यहाँ पे दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाए। तो जितने भी लोग गाइस हमारे स्ट्रीम को देख रहे हो सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके स्ट्रीम को यहाँ पे लाइक कीजिए। चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यहाँ पे दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन यहाँ पे आ जाए। क्या रहते गाइस, क्या होता है, कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतती है। आप देखा जाए तो 71 गेंदों का खेल बचा हुआ है और 108 रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। आप देखते हैं कौन सी टीम इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब होती है। क्या रहते गाइस, क्या अगर आप देखें तो ईशान गेंदबाजी कर रहे हैं और ईशान के ओवर की पहले गेंद पे सिंगल निकल गया है और इसी सिंगल के साथ अगर आप देखें तो अब स्ट्राइक के ऊपर जो है ना बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ आ चुके हैं और ड्वेन स्मिथ के पास भी वो काबिल है कि ये जो है ना बड़े शॉट्स खेल सकते हैं और चौके छक्के लगा सकते हैं। नारदी रोबोट करेंगे श्रीलंका जीतेगा तो बिल्कुल भाई श्रीलंका जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं और मुझे भी ये लग रहा है कि श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को जीतेगी। जितने भी लोग इस हमारे स्ट्रीम को देख रहे हैं सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद है, ईशान की सामना कर रहे बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ। इस बार देखा जाए तो यॉर्कर डालने की कोशिश कर रही थी गेंदबाज ईशान ने, गेंद चले गई है स्लॉट में और बल्लेबाज ड्वेन स्मिथ ने खेल दिया इस गेंद को कवर्स के खिलाड़ी के सर के ऊपर से, चौका मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ ओवर की तीसरी गेंद इस बार धीमी गति गेंद है, ड्वेन स्मिथ ने बल्ला घुमा दिया है, गेंद ऊंची गई है और ज्यादा दूर नहीं और इस गेंद के ऊपर जो है ना सिंगल मिलेगा। अगर आप देखें तो ओवर की पहली गेंद के ऊपर सिंगल आया था, ओवर की दूसरी गेंद पे चौका, ओवर के तीसरी गेंद पे सिंगल। गोहिल भाई कैसे हो? देखा जाए तो जो मौजूदा रन रेट जो है ना वो यहाँ पे चल रहा है 9.12 का और सॉरी जो मौजूदा रन रेट है वो 7.87 का चल रहा है।
और अगर आप देखें तो रिक्वायर्ड रन रेट जो है नौ दशमलव एक दो का है। अगर ये मुकाबला जीतना है तो भैया बल्लेबाजी बहुत ही शानदार करनी पड़ेगी वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को। इसी के साथ तो गाइस मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो है ना जय सूर्या हैट्रिक पे आ चुके हैं। एडवर्ड्स बल्लेबाजी करने के लिए आए थे और एडवर्ड्स जो है ना यहाँ पे आए चले गए, पता ही नहीं चला। और अगर आप देखें तो अभी हैट्रिक बॉल है और अब यहाँ से सत्तर गेंदों का खेल बचा हुआ है। और इन सत्तर गेंदों के अंदर अगर आप देखें तो 108 रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। सत्तर गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है और 108 रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। आप देखते हैं कौन सी टीम जो इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहती है, Sri Lanka Legends या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स। भाई मेरे ख्याल से तो ये मुकाबला जो है वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम जीतेगी, वरना वह तो ऐसे वैसा भी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब रहती है। और विलियम पर्किंस आए बल्लेबाजी करने के लिए। क्या लगता है कि इसके आज जयसूर्या की हैट्रिक होगी? और बात करें तो भाई तो जयसूर्या ने 53 साल के हैं और ऑलरेडी बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। एक दशमलव दो गेंदों का स्कोर है, नौ रन के हैट्रिक बॉल। इस बार हैट्रिक नहीं होगी, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। हैट्रिक तो यहाँ पे पूरी नहीं हो पाई है। जनंत जनंत सनंत जयसूर्या की ओवर की पहले गेंद पे विकेट मिला था, ओवर के दूसरी गेंद पे विकेट मिला है और ओवर के तीसरी गेंद पे अगर आप देखें तो सिंगल यहाँ पर मिला है। और अभी देखें तो लगभग 69 गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है और इन 69 गेंदों के अंदर जो है ना 107 रन यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। आप देखते हैं कितने रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को इस जीतने में कामयाब रहती है। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद है जनन सूर्या की, सामना करेंगे बल्लेबाज नरसिंह। ओवर की चौथी गेंद है, लेग साइड पे गेंद थी, फ्लिक किया है इस गेंद को और इस गेंद के ऊपर भी जो है ना सिंगल मिल जाएगा। देखा जाए तो पांच गेंदें जनन सूर्या की इस ओवर से हो चुकी हैं और लगभग तीन रन अभी तक आए हैं और दो विकेट यहाँ पे इस ओवर से आ चुकी है। जो ना मैच का टर्निंग ओवर है। ओवर की आखिरी गेंद है जयसूर्या की, ओवर की आखिरी गेंद बल्लेबाज इस गेंद पे स्वीप खेलना चाहते थे और एम्पायर शायद इस गेंद को वाइड दे सकते होगी। गेंद जो है ना टप्पा खाने के बाद गेंद काफी घुमा था और गेंद और बल्ले का यहाँ पे संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और एम्पायर ने यहाँ पे वाइड नहीं दिया है।
इसी के साथ अब गाइस नौ ओवर का खेल हो चुका है, समाप्त स्कोर है। सिक्सटी एट रन, तीन विकेट के नुकसान पे। और यहाँ से लगभग अब सिक्सटी सिक्स गेंदों का खेल बचा हुआ है। और इन सिक्सटी सिक्स गेंदों के अंदर अगर आप देखें तो 105 रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। सिक्सटी सिक्स गेंदों का खेल यहाँ पर बचा हुआ है और 105 रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए, जो कि कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो उतना ज़्यादा आसान रहेगा नहीं। अब देखते हैं किस प्रकार से यहाँ पे खेल होता है और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। इसी के साथ ओवर की पहली गेंद दिलशान और चलिए चौथी विकेट भी गिर चुकी है यहाँ पे। पहली गेंद तिलक रत्न दिलशान आए थे गेंदबाजी करने के लिए। दिलशान की ओवर की पहली गेंद थी, बल्लेबाज विलियम परकिंस जो है ना इस गेंद को लॉग ऑन की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो फील्डर वहां पे मौजूद थे, बिल्कुल आसान सा कैच था उनके लिए, यूं मानो कि कैच प्रैक्टिस करा रहे थे। विकेट यहाँ पे गिर चुकी है और अगर आप देखें तो अब जो है ना विलियम परकिंस यहाँ पर आउट हो चुके हैं। विलियम परकिंस जो है ना यहाँ पर आउट हो चुके हैं और इसी के साथ आप देखें तो जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है नौ दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त और नौ दशमलव एक गेंद के बाद स्कोर बोर्ड पहुंच चुका है सिक्सटी एट रनों पे चार विकेट के नुकसान पे। देखने वाली बात है कि कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। आप लोग यहाँ पे अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिए, आप इस मुकाबले के अंदर जो है ना किस टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो। श्रीलंका की टीम गाइस बहुत ही बढ़िया परफॉर्म कर रही है और इस मुकाबले को जो है ना बड़े आसानी से जीतते हुए भी नजर आ रही है। नौ दशमलव एक गेंद का खेल हो चुका है समाप्त और नौ दशमलव एक गेंद के खेल के बाद जो स्कोर है वो यहाँ पर पहुंच चुका है सिक्सटी एट रन चार विकेट के नुकसान पे नौ दशमलव एक गेंद के बाद। अब देखा जाए तो डंसा हयात आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। ओवर की दूसरी गेंद है डंसा की, मतलब दिलशान की, कोई रन नहीं मिलेगा। अब देखा जाए तो ओवर की पहले गेंद पे विकेट गिरी थी, ओवर के दूसरे गेंद पे यहाँ पे कोई रन आया नहीं है। इसी के साथ ओवर के तीसरी गेंद है, इस गेंद के ऊपर भी कोई रन नहीं आएगा। और अब यहाँ से जो है ना मौजूदा रन लगभग जो जीतने के लिए जो रन रेट है लगभग दस रन यहाँ से प्रति ओवर चाहिए अगर ये मुकाबला जीतना है वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद ऑफ साइड पे गेंद थी, कट किया इस गेंद को कवर की दिशा में और यहाँ पे देखा जाए तो डाइव लगा के गेंद को रोका गया है कुलासेकरा के तरफ से। अच्छी फील्डिंग कुलासेकरा के डाइव लगाई है बाई तरफ और गेंद को रोका है और कहीं ना कहीं शायद दो या एक रन तो अपने टीम के लिए जरूर बचाया है यहाँ पर।
चार रन मिल चुके हैं। माफ़ी चाहेंगे, जब उन्होंने डाइव लगाई थी ना तो उनका जो शरीर है वो बाउंड्री लाइन को टच हो चुका था और चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ जो स्कोर है वो पहुंच चुका है नौ दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद बहत्तर रन चार विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ जो है तिलक रत्न दिलशान ओवर की पांचवी गेंद लेकर निकल चुके दिलशान के इस ओवर की ये पांचवी गेंद है और सामना करेंगे बल्लेबाज डंजा हयात। ओवर की पांचवी गेंद इस बार धीमी गति गेंद थी, लेग साइड पे गेंद थी, बल्लेबाज दंजा हयात ने बल्ले का मुंह खोला है, गेंद चली गई है फाइनल के दिशा में। और देखा जाए तो पीछे फील्डर मौजूद जरूर थे, लेकिन जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों ही बल्लेबाजों ने काफी आसानी से सिंगल यहाँ पे चुरा लिया है। अब इस ओवर की अंतिम गेंद है, ओवर की आखिरी गेंद लेके जो है ना तिलक रत्न दिलशान लेके निकल चुके हैं और सामना करेंगे बल्लेबाज नरसिंह। और कहीं ना कहीं यहाँ से जो मुकाबला है ना वो वन साइड नजर आ रहा है। श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को बड़े आसानी से जीतते हुए नजर आ रही है। ओवर की आखिरी गेंद पे सिंगल मिलेगा। इसी के साथ देखा जाए तो नरसिंह जो है ना अपने पास यहाँ पे स्ट्राइक रखेंगे। आप अगर आप देखें तो लगभग यहाँ पर आ, दस ओवर का खेल हो चुका है समाप्त और दस ओवर के खेल के बाद जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है सेवेंटी फोर रनों पे, चार विकेट के नुकसान पे दस ओवर के खेल के बाद। क्या लगता है गाइस कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतोगी? आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा आप किस टीम को जो है इस मुकाबले के अंदर यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो। यहाँ से अब दस ओवर का खेल हो चुका है समाप्त, साठ गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है और इन साठ गेंदों के अंदर देखें तो लगभग निन्यानवे रन जीतने के लिए चाहिए, लगभग दस रन प्रति ओवर यहाँ से चाहिए अगर ये मुकाबला जीतना है तो। अब ये तो हालांकि आने वाला वक्त ही बताएगा कि कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। बहरहाल देखा जाए तो सिल्वा आए गेंदबाजी करने के लिए, सिल्वा की ओवर की पहली गेंद है, बल्लेबाज नरसिंह ने इस गेंद पे स्वीप लगा दिया है, छह रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। पहली गेंद थी यहाँ पे सिल्वा के इस ओवर की, बल्लेबाज नरसिंह ने स्वीप लगा दिया है, छह रन मिल जाएंगे। पवन पाटिल कह रहे हाय, आपका व्हाट्सएप नंबर दो ना यार। अरे गोहिल भाई आपको कुछ भी पूछना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछो ना, इंस्टाग्राम पे तो मैं आपसे बात करता ही हूँ। कुछ भी अगर आपको पूछना हो तो पूछ लो इंस्टाग्राम पे।
और एक उन्हें <laughs> गोयल में देखो चैट के अंदर मैं यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर देख रहा हूँ, देखो ये एक ऑनलाइन बुक का नंबर है। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद है, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। अभी भी देखा जाए तो 58 गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है और 92 रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। आप देखते हैं क्या इन 58 गेंदों के अंदर क्या 92 रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहते हैं, ये देखना कहीं ना कहीं बेहद दिलचस्प और रोचक रहेगा। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं दस सिल्वा। ओवर की तीसरी गेंद है, बल्लेबाज डांसा हयात इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और इस गेंद के ऊपर जो है ना कोई रन नहीं मिलेगा। डॉट ये गेंद है। दस दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर पहुंच चुका है टी वन रनों पे। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद है, इस बार गुगली गेंद थी और बल्लेबाज ने इस गेंद को कलाइयों का शानदार उपयोग किया है, मिड ऑफ की दिशा में खेल दिया है और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। अब यहाँ पे दस दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है एट्टी टू रनों पे चार विकेट के नुकसान पे दस दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद। इसी के साथ ओवर की पांचवी गेंद लेकर निकल चुके हैं दस सिल्वा। ओवर की पांचवी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज नर्सिंग। ओवर की पांचवी गेंद है, कट किया इस गेंद को, गेंद चली गई है थर्ड मैन की दिशा में और इस गेंद के ऊपर भी सिंगल मिल जाएगा। कुल मिलाकर के देखें तो नौ रन ओवर से आ चुके हैं अभी तक के। श्रीलंका जीतेगा। Yes sir robot, let's see who will win this match, Sri Lanka और West Indies. I also think that Sri Lanka will win this match, I hope. अब दस दशमलव पांच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर एटी थ्री रन चार विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की आखिरी गेंद लेके जो है ना चतुरंगा द सिल्वा निकल चुके हैं। ओवर की आखिरी गेंद है, इस बार गुगली गेंद थी, सिंगल, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ अब यहाँ से ग्यारह ओवर का खेल हो चुका है समाप्त और ग्यारह ओवर के खेल के बाद स्कोर बोर्ड यहाँ पे पहुंच चुका है एट्टी थ्री रनों पे चार विकेट के नुकसान पे ग्यारह ओवर्स के खेल के बाद। क्या लगता है गाइस कौन जीतेगा? यहाँ से अगर आप देखें तो लगभग जो है ना फिफ्टी फोर गेंदों का खे-, फिफ्टी फोर गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है और फिफ्टी फोर गेंदों के अंदर जो है ना यहाँ पे नब्बे रन जीतने के लिए चाहिए।
और गाइस आप इस मुकाबले के अंदर जो है ना किस टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो, आप एक बार कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। देखते हैं कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है। अब यहाँ से लगभग 53 गेंदों का खेल बचा हुआ और 89 रन जीतने के लिए चाहिए। वेस्ट इंडीज जीतेगा भाई, देखो गाजेंद्र भैया वेस्ट इंडीज जीत सकती है, लेकिन भाई बहुत ही मुश्किल है कि यहाँ से वेस्ट इंडीज जीते। अब देखा जाए तो तिलक रत्न दिलशान ने दो गेंदें इस ओवर में डाली है और दोनों ही गेंदों में सिंगल सिंगल रन आ चुके हैं। अब दिलशान जो है ना ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं, सामना करेंगे नरसिंह ओवर की तीसरी गेंद है। धीमी गति की गेंद थी, गुगली गेंद थी, बल्लेबाज ने इस गेंद को कवर की दिशा में खेल दिया है। कुलासेकरा वहां पे मौजूद थे, लेकिन जब तक इस गेंद को थ्रो किया जाता दोनों ही बल्लेबाजों ने भाग करके जो है ना यहाँ पर सिंगल चुरा लिया है। सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। अब ग्यारह दशमलव तीन गेंदों का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त और ग्यारह दशमलव तीन गेंदों का खेल के बाद स्कोर है एट्टी सिक्स रन चार विकेट के नुकसान पे। अब ओवर की चौथी गेंद इस बार खेल दिया इस गेंद को मिड ऑफ की दिशा में, फील्डर वहाँ पे मौजूद है। पहला रन काफी तेजी से भागा है और दूसरा रन भी यहाँ पे भाग लिया है। काफी बढ़िया तालमेल और काफी बढ़िया जो है रनिंग बिटवीन द विकेट वहाँ पे देखने को मिली है और दो रन जो है ना वहां पर बड़े आसानी से मिल जाएंगे उस गेंद के ऊपर। क्या लगता है इस कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतेगी और आप जो है ना इस मुकाबले के अंदर जो है किस टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो, आप जो है ना गाइस अपनी अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा। आप जो है किस टीम को इस मुकाबले के अंदर सपोर्ट कर रहे हो, अपनी अपनी प्रेडिक्शंस यहाँ पे बता दीजिएगा।
हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? फाइनली जो मेरा।
तो बहरहाल गाइस बारह ओवर का खेल यहाँ पे समाप्त हो चुका है। बारह ओवर के खेल के बाद स्कोर है नब्बे रन, चार विकेट के नुकसान पे। India and Sri Lanka will play final match. आ, मैं ये कह रहा देखो अगर आज यहाँ पे श्रीलंका की टीम जीतती है ना तो फिर श्रीलंका और इंडिया का फाइनल होगा और फाइनल कल होगा। और अगर वेस्ट इंडीज की टीम आज मुकाबले को जीतती है तो वेस्ट इंडीज और इंडिया लीजेंड्स का मैच जो है ना फाइनल में होगा। इंडिया लीजेंड्स की टीम तो ऑलरेडी फाइनल में पहुंच ही चुकी है। अब ये दोनों टीम में से जो कोई भी टीम इस मुकाबले को जीतेगी वो यहाँ पे फाइनल में प्रवेश करेगी। और जय सूर्या गेंदबाजी करने के लिए आया है। जय सूर्या की ओवर की पहली गेंद है और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद लेके जो है सनंत जय सूर्या निकल चुके हैं। ओवर की दूसरी गेंद है। इस बार देखा जाए तो धीमी गति की गेंद है, कट किया इस गेंद को थर्ड मैन की दिशा में और इस गेंद के ऊपर भी दो रन मिल जाएंगे। ओवर की पहली गेंद के ऊपर भी सिंगल आया था, ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर भी सिंगल आ चुका है। अब यहाँ से 46 गेंदों का खेल बचा हुआ है और 81 रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की तीसरी गेंद लेके जो है ना गेंदबाज जय सूर्या निकल चुके हैं। ओवर की तीसरी गेंद है यहाँ पे जय सूर्या की और सामना करते हुए आपको जो है ना नरसिंह नजर आएंगे। जय सूर्या ने आज काफी बढ़िया गेंदबाजी करी है, दो दशमलव दो गेंदें डाली है और चौदह रन दिए और दो विकेटें चटकाई है। काफी ज्यादा प्रभावित किया है आज अपने जय सूर्या ने अपनी गेंदबाजी से। 53 साल के भाई जय सूर्या फिर भी भाई गेंदबाजी कितनी जबरदस्त कर रहे हैं। लीजेंड्स श्रीलंका लीजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लीजेंड्स का मुकाबला है। ओवर की तीसरी गेंद इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी। बल्लेबाज नरसिंह इस गेंद पे बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, गेंद चले गए लॉग ऑन की दिशा में और इस गेंद के ऊपर भी अगर आप देखें तो सिंगल ही मिलेगा। देखते हैं इस कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतती है, देखने वाली बात होगी। और आप जो है किस टीम को जो इस मुकाबले के अंदर सपोर्ट कर रहे हो आप कमेंट सेक्शन के अंदर यहाँ पे बता दीजिएगा। और इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद लेके सनंत जय सूर्या निकल चुके हैं जनंत जय सूर्या की।
ओवर की चौथी गेंद है, सामना करते हुए आपको दंजा हयात नज़र आएँगे। ओवर की चौथी गेंद है, देखते कितने रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहती है, ये देखना दिलचस्प रहेगा। ओवर की चौथी गेंद इस बार बल्लेबाज ने कदमों का इस्तेमाल किया, गेंद को जो है लॉग ऑन की दिशा में खेल दिया है और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। ओवर की पहले गेंद पे भी एक सिंगल आया था, ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर भी एक सिंगल आया है, ओवर की तीसरी गेंद पे भी एक सिंगल है और ओवर की चौथी गेंद के ऊपर भी देखें तो यहाँ पे सिंगल आ चुका है। अब बारह दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर 94 रन, चार विकेट के नुकसान पे। Jayasuriya great player, Jayasuriya is a great player. भाई 53 साल के जयसूर्या फिर भी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से देखने को मिला है। अब ओवर की पांचवी गेंद है जयसूर्या की, इस बार बड़ा शॉट खेल दिया इस गेंद को लॉग ऑन की दिशा में और यहाँ पे जो है ना मिसफील्ड हुई है, चौका मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। ओवर की पांचवी गेंद थी जयसूर्या की, जयसूर्या बल्लेबाज यहाँ पर नरसिंह ने इस गेंद को मिड ऑफ की दिशा में खेला था और कहीं ना कहीं अगर आप देखें तो डाइव जरूर लगाई थी वहाँ पे अजंता मेंडिस ने, लेकिन डाइव लगाने के बाद जो गेंद जो है उनके टांगों के बीच में से निकल गई और चार रन मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ अब स्कोर जो है वो यहाँ पे पहुंच चुका है 98 रनों पे चार विकेट के नुकसान पे बारह दशमलव पाँच गेंदों के बाद। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की आखिरी गेंद लेके जो है जयसूर्या निकल चुके हैं, ऑलरेडी आठ रन इस ओवर से आ चुके हैं। अब ओवर की आखिरी गेंद है जयसूर्या की, जो रिक्वायर्ड रन रेट है ना वो साढ़े दस के भी ऊपर जा चुका है, लगभग साढ़े दस रन प्रति ओवर चाहिए अगर ये मुकाबला जीतना है तो वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को। इसी के साथ देखा जाए तो अब जयसूर्या ओवर की आखिरी गेंद लेकर निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज यहाँ पर नरसिंह। ओवर की आखिरी गेंद इस बार हवाई फायर और यहाँ पे छह रन मिल जाएंगे। ओवर की आखिरी गेंद थी सनत जयसूर्या की, सामना कर रहे थे बल्लेबाज नरसिंह। ओवर की आखिरी गेंद थी, यहाँ पे कदमों का इस्तेमाल किया है, डाउन द ग्राउंड खेल दिया है, गेंदबाज के सर के ऊपर से एकदम तीर की तरह सीधा ये शॉट है और छह रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर, छह रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ जो स्कोर है वो यहाँ पे पहुंच चुका है 104 रनों पे चार विकेट के नुकसान पे। अगर आप देखें तो लगभग यहाँ से एक तेरह ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। तेरह ओवर के खेल के बाद स्कोर है 104 रन चार विकेट के नुकसान पे। यहाँ से 42 गेंदों का खेल बचा हुआ है और 69 रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए।
क्या लगता है गाइस कौन जीतेगा इस मुकाबले को, आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। 42 गेंदों का खेल बचा हुआ है और 69 रन जीतने के लिए चाहिए। लगभग 10 रन प्रति ओवर यहाँ से बनाने, अगर ये मुकाबला जीतना है तो मौजूदा रन रेट जो है लगभग 8 रनों का चल रहा है। अब गाइस अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे जो है ना टाइम आउट समाप्त हो चुका है। चाहिए कोई भी आ जाए फाइनल में, बाकी इंडिया फाइनल बाजी मारेगा, देख लेना आप भाई। देखते कल होगा फाइनल तो। बहरहाल अब असीला गुरुरत्ने आए गेंदबाजी करने के लिए। पहली गेंद थी असीला गुरुरत्ने की, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। इसी के साथ देखा जाए तो अब जो है ना ओवर की दूसरी गेंद लेके असीला गुरुरत्ने निकल चुके हैं। ओवर की ये दूसरी गेंद है, इस बार खड़े खड़े खेल दिया इस गेंद को लॉग ऑन की दिशा में। इस गेंद के ऊपर भी जो है सिंगल मिलेगा। ओवर की पहली गेंद थी, कोई रन नहीं आया है। ओवर के दूसरे गेंद पे सिंगल मिल जाएगा। अब चालीस गेंदों का खेल बचा हुआ है। सिक्सटी एट रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। अगर ये मुकाबला जीतना है ना वेस्ट इंडीज की टीम को तो चालीस गेंदों में सिक्सटी एट रन यहाँ पे बनाने पड़ेंगे, तभी जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पे जीत पाएंगी। इसी के साथ देखा जाए तो असीला गुरुरत्ने ओवर के तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं। ओवर के तीसरी गेंद है यहाँ पे असील गुरुरत्ने की। अब देखा जाए तो ओवर की ये तीसरी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज नरसिंह। ओवर के तीसरी गेंद है, इस बार गुगली गेंद थी, सम्मान दिया इस गेंद को और देखा जाए तो इस गेंद के ऊपर भी जो है ना सिंगल यहाँ पे मिलेगा, सिंगल यहाँ पर मिलेगा इस गेंद के ऊपर। स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है तेरह दशमलव तीन गेंदों के खेल के बाद एक सौ छह रन चार विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो अब ये ओवर की चौथी गेंद है, ओवर की चौथी गेंद है असिला गुरुरत्ने की, सामना करेंगे बल्लेबाज दंसा हयात। ओवर की ये चौथी गेंद और अब देखते हैं इस ओवर की चौथी गेंद पे क्या होता है। इस बार देखा जाए तो यहाँ पे फुल टॉस गेंद थी, मौका था बड़ा शॉट खेलने का, गेंद चली गई स्क्वायर लेग बाउंड्री की दिशा में और इस गेंद के ऊपर भी देखा जाए तो आपको जो है ना सिंगल यहाँ पे मिल जाएगा, सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। अब यहाँ पे देखा जाए तो अब तेरह दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर एक सौ सात रन चार विकेट के नुकसान पे। चार गेंदें इस ओवर से हो चुकी है, तीन रन अभी तक आए हैं। ओवर की पांचवी गेंद लेके जो है ना नरसिंह निकल चुके ओवर की पांचवी गेंद है और सामना करेंगे बल्लेबाज नरसिंह। ओवर की पांचवी गेंद है, लेग साइड पे गेंद थी, फ्लिक किया इस गेंद को लॉग ऑन और लॉग ऑफ के बीच में चार रन मिल जाएंगे। ओवर की पांचवी गेंद थी गुरुरत्ने की, सामना कर रहे थे बल्लेबाज नरसिंह। नरसिंह ने जो है ना यहाँ पे कदमों का इस्तेमाल किया और इस गेंद को फ्लिक किया है लॉग ऑन और लॉग ऑफ के बीच में काफी बड़ी गैप थी और गैप में मार दिया है, चौका मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। अब इसी चौके के साथ जो स्कोर है वो पहुंच चुका है एक सौ ग्यारह रनों पे और नरसिंह ने अपना अर्धशतक भी पूरा किया, उनतीस गेंदों का सामना किया नरसिंह ने और पचास रनों के जो है ना व्यक्तिगत स्कोर पे पहुंच चुके हैं। अब ओवर की अंतिम गेंद है असिला गुरुरत्ने की, राइट आर्म ओवर विकेट से गेंद इस बार गुगली गेंद थी। बल्लेबाज नरसिंह इस गेंद को पॉइंट की दिशा में खेल करके सिंगल निकालना चाहते थे, दिलशान वहां पे मौजूद थे, कोई रन इस गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा। अब देखा जाए ना तो अब यहाँ से छत्तीस गेंदों का खेल बचा हुआ है, छह ओवर का खेल यहाँ पे बचा हुआ है और सिक्सटी टू रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। छत्तीस गेंदों का खेल बचा है और सिक्सटी टू रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। वेस्ट इंडीज लीजेंड्स बनाम श्रीलंका लीजेंड्स का जो है ना ये मुकाबला चल रहा है।
और गाइस ये सेमीफाइनल मुकाबला है, या आप इन दोनों में से जो कोई भी टीम जीतेगी वो यहाँ पे इंडिया लेजेंड्स के साथ खेलेगी। एक तरीके से ये करो या मरो का मुकाबला है, डू और डाई का मुकाबला है। अगर आप जीतोगे तो आगे रहोगे, वरना भैया बाहर हो जाओगे। और श्रीलंका की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 172 रन बनाई है और अब यहाँ से जो है ना 14 ओवर का खेल हो चुका है समाप्त। वेस्ट इंडीज की टीम का स्कोर है 111 रन चार विकेट के नुकसान पे। अब यहाँ पे अगले 36 गेंदों के अंदर जो है ना 62 रन बनाने पड़ेंगे अगर ये मुकाबला जीतना है तो। आप देखते हैं क्या यहाँ पे 36 गेंदों में 62 रन बना पाएंगे, लगभग 10 रन प्रति ओवर यहाँ से बनाने होंगे अगर ये मुकाबला जीतना है तो। 14 ओवर का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर 111 रन चार विकेट के नुकसान पे। अब देखने वाली बात है कौन सी टीम यहाँ पे इस मुकाबले को जीतने में कामयाब रहेगी, ये देखने वाली बात है। और गेंदबाजी करने के लिए कप्तान दिलशान किस गेंदबाज को भी बुलाते हैं ना, ये भी देखना कहीं ना कहीं दिलचस्प रहेगा। किस गेंदबाज को यहाँ पे बुलाया जाता है गेंदबाजी करने के लिए, ये भी देखना जो है ना दिलचस्प और रोचक रहेगा। और गेंदबाजी करने के लिए ईशान को बुलाया गया है। ईशान की बात करें तो right arm over the wicket से गेंदबाजी करते हुए आपको ईशान नजर आ रहे हैं। पहली गेंद यहाँ पे ईशान के इस ओवर के सामना करते हुए आपको नजर आ रहे हैं बल्लेबाज दांजा। पहली गेंद इस ओवर की इस बार कट किया इस गेंद को स्क्वायर लेग बाउंड्री की दिशा में, पीछे फील्डर मौजूद है, गेंद को रोकने की कोशिश, डाइव लगाई है और मेरे ख्याल से शायद यहाँ पे चौका मिल जाना चाहिए। हालांकि दो रन यहाँ पे मिल चुके हैं, एम्पायर जो है थर्ड एम्पायर की मदद जरूर लेंगे। दो रन तो भाग के चुरा लिए और यहाँ पे अच्छी फील्डिंग कुलासेकरा की, जिन्होंने डाइव लगा के गेंद को रोका है और टीम के लिए बहुमूल्य दो रन बचाया है। इस तरह सिचुएशंस के अंदर जो है ना एक एक दो दो रन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब 35 गेंदों का खेल बचा हुआ है और 60 रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ अभी शान जो ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं। ओवर की दूसरी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज जंजा हयात। इस बार धीमी गति की गेंद थी, बल्लेबाज कट करना चाहते थे इस गेंद को, लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है इस गेंद के ऊपर नहीं मिलेगा। देखा जाए तो ओवर की पहली गेंद पे दो रन आए थे, ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर यहाँ पे कोई भी रन नहीं आया है। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम इंडिया लेजेंड्स का ये मुकाबला चल रहा है। देखने वाली बात है कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब होती है। ऐसे आप लोग यहाँ पे अपनी प्रेडिक्शन बता दीजिएगा, आप यहाँ पे इंडिया लेजेंड्स की टीम को जो है यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो या फिर श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को जो है ना आप यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो, नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर आप बता दीजिएगा।
अब देखा जाए तो लगभग थर्टी थ्री गेंदों का खेल बचा हुआ है और थर्टी थ्री गेंदों के अंदर जो है ना फिफ्टी नाइन रन यहाँ पे जीतने के लिए चाहिए। भाई ये मुझे काफ़ी मुश्किल लग रहा है वैसे तो वेस्ट इंडीज़ का जीतना, लेकिन वेस्ट इंडीज़ की टीम यहाँ पे कोशिश कर रही है और कुछ भी हो सकता है। देखा जाए तो नर्सिंग की बात करें तो नर्सिंग ने तीस गेंदें खेली है, पचास रन आ चुके हैं, जिसमें तीन छक्के और चार चौके शामिल हैं। इसी के साथ ओवर द विकेट से पहले गेंद इस बार धीमी गति की गेंद थी। बल्लेबाज नर्सिंग इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे जो है ना गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है, गेंद जा चुकी है। विकेट कीपर के दस्तानों में कोई भी रन इस गेंद के ऊपर यहाँ पर नहीं मिलेगा। अब यहाँ से जो है थर्टी टू गेंदों का खेल बचा हुआ है, फिफ्टी नाइन रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। थर्टी टू गेंदों का खेल बचा हुआ है और यहाँ पे जो है ना फिफ्टी नाइन रन जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की पांचवी गेंद लेकर निकल चुके हैं गेंदबाज ईशान, सामना करेंगे बल्लेबाज Narsingh, right arm over the wicket से गेंद है। भारत भारत के साथ कौन खेलेगी, इंडिया, श्रीलंका या फिर वेस्ट इंडीज, देखने वाली बात है। इसी के साथ यहाँ पे हवाई फायर, छह रन मिल जाएंगे। ओवर की पांचवी गेंद थी ईशान की, सामना कर रहे थे बल्लेबाज नरसिंह। धीमी गति की शॉर्ट पिच गेंद थी, तैयार थे बल्लेबाज इस गेंद के ऊपर और खड़े खड़े खेल दिया इस गेंद को डीप मिड विकेट के खिलाड़ी के सर के ऊपर से और यहाँ पे जो है ना छह रन मिल जाएंगे, छह रन मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर, छह रन मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। बहुत ही बढ़िया ये शॉट है। अगर आप अभी देखें तो लगभग यहाँ से अब जो है ना इकतीस गेंदों के अंदर तिरपन रन चाहिए, जो कि कहीं ना कहीं ये रन बन सकते हैं। इकतीस गेंदों के अंदर तिरपन रन यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ अब देखा जाए तो ईशान जो है ना ओवर की आखिरी गेंद लेकर निकल चुके हैं और दिलशान जो है यहाँ पे गेंद को सुखा करके हाथ में दे रहे ईशान के, क्योंकि गेंद गीली हो रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं ओस यहाँ पे पड़ रही है। अब चौदह दशमलव पाँच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर है यहाँ पे 120 रन, चार विकेट के नुकसान पे। देखा जाए तो नौ रन कुल मिलाकर के इस ओवर से आ चुके हैं। अब ओवर की आखिरी गेंद लेके जो है ना यहाँ पे ईशान निकल चुके हैं। ओवर की आखिरी गेंद है ओवर द विकेट से इस बार अच्छी गेंद थी, यॉर्कर गेंद थी, सिंगल मिलेगा। बल्लेबाज नरसिंह जो है ना अपने पास स्ट्राइक रखेंगे। देखा जाए तो कुल मिलाकर के दस रन इस ओवर से भी आ चुके हैं।
क्या लगता है गाइस कौन जीतेगा, श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का मुकाबला है। बात करें तो गाइस जो मौजूदा रन रेट है वो आठ दशमलव जीरो सात का है और लगभग यहाँ पे जीतने के लिए जो है ना दस दशमलव चालीस रन बनाने पड़ेंगे प्रति ओवर यहाँ से। आप देखने वाली बात है कौन सी टीम यहाँ पे इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। इंडिया इंडिया लेजेंड्स की जो टीम है ऑलरेडी फाइनल में पहुंच चुकी है। अब श्रीलंका और वेस्ट इंडीज में से जो कोई भी टीम इस मुकाबले को जीतेगी वो फाइनल में पहुंचेगी। ये जो मुकाबला है ना डू और डाई का ये मुकाबला है, जो कोई भी टीम इस मुकाबले को जीतेगी वो आगे खेलेगी और जो हारेगी उसका किस्सा यहाँ पे जो है ना खत्म हो जाएगा। आप देखते हैं कितने रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतने में कामयाब रहती है। अगर आप लोग यहाँ पे अपने अपनी प्रेडिक्शंस बता दीजिए, आप इस मुकाबले के अंदर जो है ना किस टीम को सपोर्ट कर रहे हो। भाई देखो एक समय लग रहा था कि वेस्ट इंडीज की जो टीम है ना वो ऑल आउट हो जाएगी, लेकिन उसके बाद देखा जाए तो ये जो पार्टनरशिप है ना ये मैच विनिंग पार्टनरशिप है। अगर आप देखें तो 35 गेंदों के अंदर तिरपन रनों की पार्टनरशिप हो चुकी है यहाँ पे दोनों ही बल्लेबाजों के बीच में। एक मैच विनिंग ये पार्टनरशिप साबित हो रही है। आप देखा जाए तो यहाँ से जो है ना उनतीस गेंदों का खेल बचा हुआ है और इक्यावन रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। उनतीस गेंदों का खेल बचा हुआ है और इक्यावन रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। और कहने के भाई अभी भी जो सिचुएशन है ना वो क्रिटिकल है। यहाँ पे कोई भी टीम इस मुकाबले को भी जीत सकती है, श्रीलंका भी जीत सकती है, वेस्ट इंडीज भी जीत सकती है। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद और चलिए गाइस फाइनली यहाँ पे विकेट गिर चुकी है। विकेट की तलाश थी, गुरुरत्न आए थे गेंदबाजी करने के लिए और बल्लेबाज यहाँ पे डांसा जो है ना बड़ा शॉट खेलना चाहते थे। टप्पा खाने के बाद गेंद घुमा था, गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ और गेंद जाके लगी है विकेटों पे और स्कोर यहाँ पे हो चुका है पंद्रह दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद एक सौ बाईस रन, पांच विकेट के यहाँ पे नुकसान पे पंद्रह दशमलव दो गेंदों के खेल के बाद। तो बहरहाल गाइस पंद्रह दशमलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर यहाँ पर पहुंच चुका है एक सौ बाईस रनों पे पांच विकेट के यहाँ पे नुकसान पे। अब देखते हैं यहाँ पे गाइस अब जो मौजूदा रन रेट है वो लगभग आठ का है और जीतने के लिए लगभग ग्यारह रन प्रति ओवर कहीं ना कहीं यहाँ से बनाने हैं, जो कि उतना ज़्यादा आसान यहाँ पे रहने वाला है नहीं, उतना आसान यहाँ पे रहेगा नहीं यहाँ से रन बनाना। बट फिर भी देखते हैं किस तरीके से खेल यहाँ पे होता है। वेस्ट इंडीज लेजेंड्स या फिर श्रीलंका लेजेंड्स, कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब रहेगी, ये देखना दिलचस्प रहेगा।
और गाइस अगर आप लोगों को इस मुकाबले को बिल्कुल फ्री में देखना है और साथ ही में अगर आप लोगों को ऑनलाइन आईडी परचेज करनी है तो गाइस आप जो है ना कोहिनूर ऑनलाइन बुक पे जाके परचेज कर सकते हो। ये रहा गाइस व्हाट्सएप नंबर, यहाँ पे आप इनको मैसेज कीजिए। और गाइस आपको कोहिनूर ऑनलाइन बुक का जो व्हाट्सएप नंबर का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेगा और चैट बॉक्स के अंदर मिलेगा। और अब नए बल्लेबाज करने के लिए आए, बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं जीरोम टेलर। जीरोम टेलर यहाँ पे आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए। अब यहाँ से जो है ना सत्ताईस गेंदों का खेल बचा हुआ है और पचास रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। सत्ताईस गेंदों में पचास रन जीतने के लिए चाहिए वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को। इसी के साथ अब ओवर की चौथी गेंद है गुनारत्ने की, सामना करेंगे बल्लेबाज नर्सिंग ओवर की अगली गेंद। इस बार देखा जाए तो ऑफ साइड पे गेंद ही कट किया है, गेंद को कवर की दिशा में कुलासेकरा फील्डर यहाँ पे मौजूद है ऑफ साइड पे और सिंगल मिल जाएगा इस गेंद के ऊपर। और जैसे जैसे गेंदें आगे चल रही है ना वैसे वैसे भाई श्रीलंका की जो टीम है फाइनल के करीब अब पहुंचते जा रही है। अब यहाँ से देखा जाए तो 26 गेंदों का खेल यहाँ पे बचा हुआ है और 49 रन जो है ना जीतने के लिए यहाँ पे चाहिए। 26 गेंदों का खेल यहाँ पे बचा हुआ है और 49 रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद, सॉरी ओवर की पांचवी गेंद है। इस गेंद के ऊपर भी अगर आप देखें तो मात्र सिंगल ही मिलेगा। पांच गेंदें ओवर से हो चुकी है, चार रन अभी तक इस ओवर से आ चुके हैं। और देखा जाए तो एक और गेंद जो है ना इस ओवर को समाप्त होने के लिए बची है। पंद्रह दशमलव पाँच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। और पंद्रह दशमलव पाँच गेंदों के खेल के बाद अगर आप स्कोर बोर्ड देखें तो वो यहाँ पर पहुंच चुका है एक सौ पच्चीस रनों पे पाँच विकेट के नुकसान पे। अब यहाँ से जो है पच्चीस गेंदों का खेल बचा हुआ है, फोर्टी एट रन जो है ना जीतने के लिए यहाँ पे चाहिए। पच्चीस गेंदों का खेल बचा हुआ है और फोर्टी एट रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। कुछ भी हो सकता है इस मुकाबले के अंदर, कुछ कह नहीं सकते कि इंडिया की टीम इस मुकाबले को जीतेगी या फिर सॉरी श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को जीतेगी या फिर वेस्ट इंडीज की टीम जो है इस मुकाबले को जीतेगी। क्योंकि अगर आप देखें ना तो भाई ये कुछ भी हो सकता है क्रिकेट। और यहाँ पे बॉल को चेंज किया जा रहा है गाइस, यहाँ पे बॉल को चेंज करने जा रहा है। ये मनी ये मॉनी पोवर, समझा नहीं। गोहिल भाई कह रहे कि भाई इंडिया फाइनल जीतेगी, ये मैच कौन जीतेगा उससे मेरे को मतलब नहीं है। कल इंडिया और यहाँ पे कह देखो श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को जीतेगी तो श्रीलंका और इंडिया का फाइनल होगा, और अगर यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम जीतेगी तो इंडिया और वेस्ट इंडीज का फाइनल होगा। भारत को टेंशन नहीं है, भारतीय टीम जो है ना ऑलरेडी भी ऑलरेडी यहाँ पे फाइनल में पहुंच चुकी है।
अब 25 गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है। अगर आप देखें तो इन 25 गेंदों के अंदर जो है ना तिरपन रन जीतने के लिए चाहिए। 25 गेंदों में 48 रन चाहिए गाइस, माफी चाहिए, मैंने 53 बोला। 48 रन यहाँ पे जीतने के लिए चाहिए और 48 रन भी बनाना जो है ना कहीं ना कहीं उतना ज़्यादा आसान यहाँ पे रहने वाला है नहीं। अब कौन सी टीम इस मुकाबले को यहाँ पे जीतने में कामयाब रहेगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। गाइस आपको लगता है कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतेगी और आप किस टीम को जो है इस मुकाबले के अंदर सपोर्ट करो, आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। इसी के साथ अब 24 गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है और इन 24 गेंदों पे अगर आप देखें ना तो लगभग अभी जीतने के लिए 24 गेंदों में यहाँ पर 48 रन चाहिए, लगभग 12 रन प्रति ओवर यहाँ से बनाने। और जितने भी लोग इस हमारी स्ट्रीम को देख रहे हैं सभी के सभी के एक साथ मिलके जो है ना चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। लक्ष्मण भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जितने भी लोग हमारी स्ट्रीम को देख रहे हैं सभी के सभी एक साथ मिलकर स्ट्रीम को यहाँ पे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप सभी तमाम लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। 16 ओवर का खेल यहाँ पे हो चुका है समाप्त और 16 ओवर के खेल के बाद अगर हम स्कोर बोर्ड देखें तो वो यहाँ पर पहुँच चुका है 125 रनों में 5 विकेट के नुकसान पे। और अगर आप देखें तो आज के मुकाबले के अंदर जो टॉस है ना वो वेस्ट इंडीज की टीम ने जीती थी और वेस्ट इंडीज की टीम ने जो है ना टॉस को जीतने के बाद पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया था। और मैं वही सोच रहा था कि जब टॉस को जीता है तो आप अगर पहले बल्लेबाजी करते तो जीत सकते थे। क्योंकि गाइस मैं आपको बता दूं अभी तक जो है ना पिछले 5 मुकाबले जो कि इस मैदान पे खेले गए, 5 में से 4 मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीती है। इस सब पिच का रिकॉर्ड है कि जो कोई भी टीम पहले बल्लेबाजी करता है ना उनके जीतने के चांसेस यहाँ पे ज़्यादा होते हैं। और आज वेस्ट इंडीज के पास तो मौका भी था क्योंकि टॉस जीत चुके थे, लेकिन पहले उनको बैटिंग करनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया जो कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा गलत लगा मुझे। आप देखते हैं 24 गेंदों में 48 रन जीतने के लिए इसी के साथ यहाँ पे इसरू इसरू उडाना आए गेंदबाजी करने के लिए। इसरू उडाना की ओवर की पहली गेंद है, बल्लेबाज टेलर ने यहाँ पे चौका लगा दिया है। पहली गेंद थी इस ओवर की। यहाँ पे देखा जाए तो इसरू उडाना गेंदबाजी करने के लिए आए थे, पहली गेंद थी लो फुल टॉस थी और बल्लेबाज टेलर ने यहाँ पे स्वीप लगा दिया। गेंद चली गई स्क्वायर लेग के खिलाड़ी के सर के ऊपर से एक टप्पा खाने के बाद चौके के लिए 4 रन मिल जाएंगे। खराब गेंद थी इसरू उडाना की, यॉर्कर डालने की कोशिश करी थी, गेंद चले गई लो फुल टॉस और इस गेंद पे जो है ना मिल चुका है चौका।
और इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद लेके इसरो उड़ाना निकल चुके हैं और ये देखा जाए तो काफी ज्यादा लेग साइड पे गेंद थी, जिसके चलते एम्पायर ने यहाँ पे वाइड का इशारा दिया है, वाइड का यहाँ पे इशारा दिया है। और यहाँ पे देखा जाए तो एक अतिरिक्त रन यहाँ पे और मिलेगा। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो तेईस गेंदों का खेल बचा हुआ है और अब तेईस गेंदों के खेल में तैंतालीस रन जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद और ये अच्छी गेंद थी, इस बार भी वाइड दी है। ये तो शायद वाइड नहीं होनी चाहिए थी क्योंकि ये गेंद कहीं ना कहीं ऑफ साइड पे थी और सर्कल मतलब लाइन के अंदर थी, लेकिन एम्पायर ने वाइड दे दी है जो कि शायद नहीं देनी चाहिए थी। India need this cup, all team give it to India. West Indies जीतेगा। अच्छा, वेस्ट इंडीज जीतेगा इस मुकाबले को भाई। देखते हैं तो आने वाला वक्त ही बताएगा कौन सी टीम जो है यहाँ पे इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। इंडिया इंडिया सॉरी देखा जाए तो इसी के साथ अब खेल यहाँ पे धीमे धीमे करके आगे की तरफ बढ़ रहा है। देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पे इस मुकाबले को जीतती है। अब ओवर की दूसरी गेंद से सिंगल मिल चुका है। अब देखा जाए तो बाईस गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है और इन बाईस गेंदों के अंदर जो है ना इकतालीस रन जीतने के लिए चाहिए। बाईस गेंदों का खेल बचा हुआ है और कहीं ना कहीं इकतालीस रन यहाँ पे जीतने के लिए चाहिए। आप देखते हैं कितने रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है ना इस मुकाबले को जीतने में कामयाब रहती है, ये देखना जो है ना कहीं ना कहीं बेहद दिलचस्प और रोचक यहाँ पर रहेगा। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की ये तीसरी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज नार सिंह। नार सिंह जो है ना बल्ले बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं। नार सिंह ने छत्तीस गेंदें खेले, उनसठ रन बना चुके हैं। इसी के साथ ओवर के तीसरी गेंद है थ्रू डाना की। इस बार देखा जाए तो बल्लेबाज नार सिंह ने इस गेंद को खेल दिया है लॉग ऑन और लॉग ऑफ के बीच में और वहां पे गैप काफी बड़ी थी। और देखा जाए तो यहाँ पे जो है ना तीन रन चुरा लिए हैं। यहाँ पे हालांकि चौका मिल जाना चाहिए था, फील्डर जो थे वहाँ पे अजंता मेंडिस थे और अजंता मेंडिस ने डाइव लगाई है गेंद को और रोका है और दोनों बल्लेबाजों ने भाग करके तीन रन यहाँ पे चुरा लिए। अब इक्कीस गेंदों का खेल बचा हुआ है और यहाँ से देखा जाए तो अड़तीस रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ ओवर की चौथी गेंद इसरो उड़ाना गेंदबाजी कर रहे, इक्कीस गेंदें बची है और अड़तीस रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। देखने वाली बात है वेस्ट इंडीज लेजेंड्स या फिर श्रीलंका लेजेंड्स, कौन सी टीम इस मुकाबले को यहाँ पर जीतने में कामयाब होती है।
तो आपको क्या लगता है कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतेगी और आप किस टीम को जो है ना इस मुकाबले के अंदर सपोर्ट करो, ये आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। आप यहाँ पर इन श्रीलंका लेजेंड्स की टीम को सपोर्ट कर रहे हो या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स की टीम को जो है ना यहाँ पे आप सपोर्ट कर रहे हो। देखा जाए तो अब सोलह दशमलव चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त और सोलह दशमलव चार गेंदों के खेल के बाद स्कोर यहाँ पे पहुँच चुका है 135 रनों पे पाँच विकेट के नुकसान पे। अब बीस गेंदों का खेल बचा हुआ है, अड़तीस रन यहाँ पे जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ ओवर की आखिरी गेंद लेके, ओवर की पांचवी गेंद लेके इस थ्रू उड़ाना निकल चुके ओवर की पांचवी गेंद थी, शॉर्ट पिच गेंद थी, बल्लेबाज टेलर जो है ना इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ है। आप देखते हैं कितने रन यहाँ पे बन पाते हैं और कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को जीतने में कामयाब रहेगी, ये देखने वाली बात है। सोलह दशमलव पाँच गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त, स्कोर यहाँ पे पहुंच चुका है एक सौ पैंतीस रनों पे पांच विकेट के नुकसान पे। इसी के साथ देखा जाए तो अब ओवर की आखिरी गेंद लेके निकल चुके हैं गेंदबाज इसरो उडाना। ओवर की आखिरी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज टेलर। इस बार बल्ले का बाहरी किनारा ऑफ साइड पे गेंद थी, बल्ले का बाहरी किनारा लगा है और गेंद यहाँ पे चले गई है विकेट कीपर के बगल में से चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर, चौका मिल जाएगा। देखा जाए तो इस गेंद पर हालांकि कोई रन मिलना नहीं चाहिए था, लेकिन यहाँ पे बल्ले का बाहरी किनारा लगा और गेंद यहाँ पे चले गई थर्ड मैन के खिलाड़ी के बगल, मतलब विकेट कीपर के बगल में से चार रन जो है ना इस गेंद पर यहाँ पर मिल जाएंगे। अब यहाँ से अठारह गेंदों का खेल बचा हुआ है और इन अठारह गेंदों के अंदर जो है ना चौंतीस रन जीतने के लिए चाहिए। और कहीं अगर आप लोगों को ऑनलाइन आईडी परचेस करनी है और आप किसी ट्रस्टेड ऑनलाइन बुक का वेट कर रहे हो तो गाइस आपका वेट यहाँ पे खत्म हो चुका है, क्योंकि मैं जो है ना आपके लिए यहाँ पे सबसे ट्रस्टेड ऑनलाइन बुक लेके आ चुका हूँ, जिसका नाम है यहाँ पर कोहिनूर ऑनलाइन बुक। ये काफ़ी ट्रस्टेड है और गाइस यहाँ इनका जो विड्रॉल है काफ़ी फास्ट है, तो लिंक जो है आपको कोहिनूर ऑनलाइन बुक का वो डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा और साथ ही में जो है ना चैट बॉक्स के अंदर यहाँ पर मिल जाएगा। अब अठारह गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है और चौंतीस रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। ओवर की पहली गेंद पे चौका आया था, ओवर की आखिरी गेंद पे यहाँ पे चौका आ चुका है। और गाइस ये सेमीफाइनल मैच है, अगर यहाँ पे श्रीलंका की टीम इस मुकाबले को जीतेगी तो फाइनल खेलेगी और अगर वेस्ट इंडीज की टीम इस मुकाबले को जीतेगी तो फाइनल खेलेगी। तो फाइनल की लड़ाई जा की जा रही है और फाइनल की अगर हम बात कर ही रहे तो मैं आपको बता दूं फाइनल गाइस ऑलरेडी है ना फाइनल के अंदर यहाँ पे पहुंच चुकी है इंडिया लेजेंड्स की टीम और ये दोनों में से जो कोई भी टीम जीतेगी वो फाइनल खेलेगी।
इसी के साथ यहाँ पे ओवर की पहली गेंद है कुलासेकरा की पहली गेंद इस ओवर की फुल टॉस गेंद सिंगल मिल जाएगा। अब यहाँ पे सत्रह गेंदों का खेल बचा हुआ है और इन सत्रह गेंदों के अंदर देखा जाए तो तैंतीस रन जो है ना जीतने के लिए जहाँ पे चाहिए। सत्रह गेंदों का खेल बचा हुआ है और थर्टी थ्री रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। अब देखने वाली बात है कौन सी टीम इस मुकाबले को जीते। दिलशान जो है ना कप्तान है Sri Lanka Legends के टीम के और कहने के थोड़े से गुस्से में नजर आ रहे हैं, फील्डर्स को चिल्ला रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, चीख रहे हैं। ब्रेन लारा जो कि वेस्ट इंडीज के कप्तान है डगआउट में बैठे हुए चिल करते हुए नजर आ रहे हैं। अब इसी के साथ ओवर के दूसरी गेंद लेके कुलासेकरा निकल चुके हैं। कुलासेकरा की इस ओवर की दूसरी गेंद इस बार देखा जाए तो फुल टॉस गेंद थी, मिड ऑफ की दिशा में खेल दिया है, सिंगल मिल जाएगा। ओवर की पहली गेंद पे भी सिंगल मिला था और अब जो है ना ओवर की दूसरी गेंद के ऊपर भी सिंगल मिल जाएगा। अब यहाँ से सोलह गेंदों का खेल बचा हुआ है और बत्तीस रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। क्या लगता है इस कौन जीतेगा यहाँ पे इस मुकाबले के अंदर? आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा आप किस टीम को जो है। बहरहाल सत्रह दशमलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर है वन फोर्टी वन रन पाँच विकेट के नुकसान पे। अब यहाँ पे सोलह गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है। सोलह गेंदों में बत्तीस रन चाहिए और ये रन बन सकते हैं। इसी के साथ ओवर की तीसरी गेंद लेके जो है कुलासेकरा निकल चुकी है और चले गए फाइनली यहाँ पे बड़ी विकेट गिर चुकी है। नारसिंह जो कि इस मुकाबले को जीता सकते थे वो यहाँ पर आउट हो चुके हैं। ओवर की तीसरी गेंद थी कुलासेकरा की और देखा जाए तो यहाँ पर बल्ला घुमाया था, बल्ले का बाहर किनारा लगा और थर्ड मैन में जो है खिलाड़ी है वो सर्कल के अंदर थे इसरू उडाना। इसरू उडाना ने कैच को यहाँ पे पकड़ी है और नरसिंह की यहाँ पे विकेट गिरी है। और इसी विकेट के साथ अगर आप देखें तो अब यहाँ से जो है ना पंद्रह गेंदों का खेल बचा हुआ है और बत्तीस रन जीतने के लिए चाहिए, जो कि कहीं ना कहीं यहाँ पे काफी मुश्किल है। पंद्रह गेंदों का खेल बचा हुआ है और बत्तीस रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। और अब यहाँ पे सांटो की आए है बल्लेबाजी करने के लिए। पंद्रह गेंदें बची है, बत्तीस रन जीतने के लिए चाहिए। और यहाँ पे पूरा का पूरा जो वेस्ट इंडीज का डगआउट है ना खड़े होके यहाँ पे तालियां बजा रहा है, क्योंकि आज जिस प्रकार से यहाँ पे बल्लेबाजी करी है आ, नार सिंह ने, वो बहुत ही अच्छी बात है। भले ही यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम इस मुकाबले को हार जाए, लेकिन भैया नार सिंह ने जो है ना अपने बल्लेबाजी के बलबूते पे एक फाइटिंग मैच तो भी हमको देखने को मिला है, वरना तो भाई पहले ही हार जाती वेस्ट इंडीज की टीम।
अब लेट्स सी कितने रन यहाँ पे बन पाते, कौन सी टीम इस मुकाबले को जीतती है। सत्रह दशमलव तीन गेंदों का खेल हो चुका है समाप्त। स्कोर है यहाँ पर 141 रन छह विकेटों के नुकसान पे। अब पंद्रह गेंदों का खेल बचा हुआ है और बत्तीस रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। क्या लगता है इस कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतेगी और आप इस मुकाबले के अंदर जो है किस टीम को जो है सपोर्ट करोगे, नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। और यहाँ पे देखा जाए तो ओवर की तीसरी गेंद थी कुलासेकरा की, काफ़ी ज़्यादा ऑफ साइड पे गेंद फेंकी थी और यहाँ पे जो है ना वाइड का इशारा मिला है और एक अतिरिक्त रन यहाँ पे मिलेगा। पंद्रह गेंदों का खेल बचा हुआ है और अब इकतीस रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। पंद्रह गेंदे इकतीस रन। कुलासेकरा ओवर की ये चौथी गेंद है और एक और वाइड, पिछली गेंद भी जो है ना कुलासेकरा ने वाइड डाली थी और ये वाली गेंद भी वाइड डाली। कुलासेकरा जो है ना यहाँ पर ऑफ साइड पे गेंदबाजी कर रहे, बिल्कुल वाइड यॉर्कर डालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो है ना गेंद वाइड जा रही है। और यहाँ पे दो एक्स्ट्रा के रन मिल जाएंगे वेस्ट इंडीज की टीम को। और अब पंद्रह गेंदों का खेल बचा हुआ है और तीस रन जीतने के लिए चाहिए। कुलासेकरा की ओवर की अगली गेंद इस बार धीमी गति गेंद थी, बल्लेबाज सांटो की इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते जरूर थे, लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में। और अब चौदह गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है और देखा जाए तो तीस रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। चौदह गेंदों का खेल यहाँ पे बचा हुआ है, तीस रन यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ ओवर की पांचवी गेंद लेके जो है कुलासेकरा निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज सांटो की। इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, इस बार बल्ले का बाहरी किनारा गेंद चली गई थर्ड मैन के खिलाड़ी के सर के ऊपर से चार रन मिल जाएंगे इस गेंद के ऊपर। ओवर की पांचवी गेंद थी कुलासेकरा की, बल्लेबाज सांटो की इस गेंद को मिड ऑफ की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन यहाँ पे जो है ना बल्ले का बाहरी किनारा लगा, गेंद चली गई है थर्ड मैन के खिलाड़ी के सर के ऊपर से और चार रन जो है ना इस गेंद के ऊपर मिल जाएंगे। खेलना कहीं और चाहते थे, गेंद कहीं और चले गए है ये, लेकिन चौका मिल जाएगा। अब तेरह गेंदों का खेल बचा हुआ है, वेस्ट इंडीज की टीम को जीतने के लिए चाहिए छब्बीस रन।
क्या लगता है गाइस वेस्ट इंडीज लीजेंड्स यहाँ पे श्रीलंका लीजेंड्स कौन जीतेगा? तेरह गेंदों का खेल यहाँ पे बचा हुआ है और जीतने के लिए जो है ना यहाँ पे अब छब्बीस रन चाहिए। इसी के साथ ओवर की अगली गेंद इस बार ऑफ साइड पे गेंद थी, कट किया इस गेंद को कवर्स की दिशा में और इस गेंद के ऊपर तो चलिए सिंगल ही मिलेगा। अब यहाँ से बारह गेंदों का खेल बचा हुआ है और इन बारह गेंदों के अंदर देखा जाए तो पच्चीस रन जीतने के लिए चाहिए। अब यहाँ पे बारह गेंदों का खेल बचा हुआ है और अब पच्चीस रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। देखते क्या कुछ यहाँ पे होता है। क्या लगता है गाइस कौन सी टीम जो है इस मुकाबले को यहाँ पर जीतेगी और आप किस टीम को जो है यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। अब यहाँ से बारह गेंदें बची है, पच्चीस रन जीतने के लिए चाहिए। स्कोर हो चुका है अठारह ओवर के खेल के बाद अब वन फोर्टी एट रन छह विकेट के नुकसान पे। गाइस क्या लगता है यहाँ पे इन श्रीलंका लीजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लीजेंड्स? आप जो है गाइस इस मुकाबले के अंदर किस टीम को जो है सपोर्ट कर रहे हो? श्रीलंका लीजेंड्स की टीम को जो है आप यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो या फिर आप जो है ना वेस्ट इंडीज लीजेंड्स की टीम को यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हो? आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा, क्योंकि अब जो है ना बारह गेंदों का खेल बचा हुआ है और पच्चीस रन यहाँ पे जीतने के लिए चाहिए। जितने भी लोग हमारी स्ट्रीम को देख रहे हैं सभी के सभी स्ट्रीम को लाइक कर दीजिएगा गाइस, सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को लाइक कर दीजिए। बारह गेंदों का खेल बचा हुआ है और पच्चीस रन यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। चार ओवर कुलासेकरा ने डाले, छब्बीस रन दिए और गेंदबाजी करने के लिए यहाँ पे इसरो उडाना को बुलाया गया है। उडाना आए हैं गेंदबाजी करने के लिए। उडाना ने तीन ओवर डाले हैं, थर्टी थ्री रन दिए और कोई भी सफलता यहाँ पे उडाना के हाथ नहीं लगी है। इसरो उडाना की ओवर की पहली गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज सांटो की। ओवर की पहली गेंद और यहाँ पे क्लीन बॉल, विकेट गिर चुकी है यहाँ पर। पहली गेंद थी इसरो उडाना के इस ओवर की और बल्लेबाज सांटो की जो है ना इस गेंद पे बड़ा शॉट खेलना अच्छे आते थे। लेग साइड पे बल्ला घुमाया था, आड़ा बल्ला घुमाया था सांटो की ने, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ है और गेंद जाके लगी है सीधा विकेटों पे जाके गेंद लगी है, डंडों में जाके गेंद लगी है और विकेट का जो है ना यहाँ पर पतन हो चुका है। इसी के साथ आप देखें तो स्कोर बोर्ड यहाँ पे पहुंच चुका है वन फोर्टी एट रनों पे, सात विकेट के नुकसान पे अट्ठारह दशमलव एक गेंद के खेल के बाद।
वेस्ट इंडीज लेजेंड्स बनाम श्रीलंका लेजेंड्स का ये मुकाबला चल रहा है इस वक्त। अब 11 गेंदों का खेल बचा हुआ है और जीतने के लिए जो है ना 25 रन यहाँ पे चाहिए। सभी के सभी गाइस एक साथ मिलके यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कीजिएगा। जिन्होंने भी लाइक नहीं किया गाइस चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। सभी के सभी एक साथ मिलके स्ट्रीम को लाइक कीजिए। चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। आप 11 गेंदों का खेल यहाँ पे बचा है और 25 रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। आप देखने वाली बात है श्रीलंका लेजेंड्स या फिर वेस्ट इंडीज लेजेंड्स, कौन सी टीम यहाँ पर इस मुकाबले को जीतने में कामयाब रहती है, कहीं ना कहीं ये देखना जो है दिलचस्प रहेगा। 11 गेंदों का खेल बचा हुआ है और 25 रन जो है ना यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए। श्रीलंका लेजेंड्स बनाम वेस्ट इंडीज लेजेंड्स का मुकाबला चल रहा है। 11 गेंदे और जीतने के लिए यहाँ पे चाहिए है 25 रन। इसी के साथ ओवर की दूसरी गेंद है थ्रू उड़ाना की इस बार शॉर्ट पिच गेंद थी। बल्लेबाज डैरन पॉवेल बल्लेबाज करने के लिए आए हैं। डैरन पॉवेल ने इस बार गेंद के ऊपर बल्ला घुमाया था, लेकिन अगर आप देखें तो गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ, गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और कोई भी रन जो है ना इस गेंद पर यहाँ पे नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे 10 गेंदों का खेल बचा हुआ है और इन 10 गेंदों के अंदर देखा जाए तो 25 रन जो है ना जीतने के लिए यहाँ पे चाहिए। सभी के सभी गाइस एक साथ मिलकर यहाँ पे स्ट्रीम को लाइक कीजिए। जिन्होंने भी लाइक नहीं किया है, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन यहाँ पे दबा दीजिएगा। आप देखते हैं कितने रन यहाँ पे बनते हैं, कौन सी टीम मुकाबले को जीते। इसी के साथ इस गेंद के ऊपर आप सिंगल मिलेगा। अब देखा जाए तो 9 गेंदों का खेल बचा हुआ है और इन 9 गेंदों पे अगर आप देखें तो अब जो है ना 24 रन यहाँ पे जीतने के लिए चाहिए। 9 गेंदों का खेल बचा हुआ है और इन 9 गेंदों में जो है ना 14 रन जीतने के लिए चाहिए। आप देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पे इस मुकाबले को जीतने में कामयाब होती है। 9 गेंदों का खेल बचा हुआ है और 24 रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ देखा जाए तो अब यहाँ पे ओवर की पांच ओवर की चौथी गेंद लेके जो है ना निकल चुके हैं इसुरु उडाना। ओवर की ये चौथी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज टेलर।
नौ गेंदों का खेल यहाँ पे बचा हुआ है, चौबीस रन जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की चौथी गेंद लेकर निकल चुकी इसुरु उडाना। ओवर की चौथी गेंद थी, ऑफ़ साइड पे गेंद थी। बल्लेबाज टेलर इस गेंद के ऊपर शॉट खेलना चाहते थे, लेग साइड पे आड़े बल्ले से घुमाया था बल्ला, लेकिन गेंद और बल्ले का यहाँ पर संपर्क नहीं हुआ है। गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में और विकेट का जो है ना यहाँ पे पतन होता हुआ विकेट यहाँ पे गिर चुकी है। मतलब विकेट मतलब ऑलरेडी मैच हार चुकी है। अब आठ गेंदों का खेल यहाँ पे बचा हुआ है और अब जो है ना जीतने के लिए चौबीस रन चाहिए और श्रीलंका की टीम जो है ना ऐसा लग रहा है कि फाइनल में प्रवेश करने वाली है। कल हमें भारत और श्रीलंका का जो है ना फाइनल मुकाबला होते हुए नज़र आ सकता है। अब इसी के साथ ओवर की पांचवी गेंद लेकर निकल चुके हैं इसुरु उडाना। इसुरु उडाना की ओवर की पांचवी गेंद है, सामना करेंगे बल्लेबाज टेलर। ओवर की पांचवी गेंद है ये ओवर the wicket से। इस बार बल्लेबाज टेलर जो है इस गेंद के ऊपर बड़ा शॉट खेलना चाहते थे। कदमों का इस्तेमाल किया था बड़ा शॉट खेलने के लिए, लेकिन गेंद जो है शरीर पे जाके लगी है। अब जो है सात गेंदों का खेल बचा हुआ है और इन सात गेंदों में तेईस रन जीतने के लिए चाहिए। अब सात गेंदों का खेल बचा हुआ है, स्कोर है यहाँ पे तेईस रन। और आप देखते हैं इस कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतती है। क्या लगता है इस कौन सी टीम जो इस मुकाबले को जीतेगी, आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिएगा। इसी के साथ ओवर की आखिरी गेंद है, कोई रन नहीं मिलेगा। और यहाँ पे वाइड दे दिया, काफी ज्यादा ऑफ साइड पे गेंद फेंकी थी गेंदबाज इसुरु उडाना ने, जिसके चलते एम्पायर ने अपने दोनों हाथ खोल दिए, वाइड का इशारा दिया है। और गाइस मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों को जो है ना ऑनलाइन आईडी परचेज करनी है और आप किसी ट्रस्टेड ऑनलाइन बुक का वेट कर रहे हो तो आपका वेट यहाँ पे खत्म हो चुका है, क्योंकि मैं जो है ना गाइस आपके लिए लेकर आ चुका हूँ कोहिनूर ऑनलाइन बुक। इनका जो व्हाट्सएप नंबर है आपको चैट बॉक्स के अंदर मिलेगा, आप यहाँ पे इनको मैसेज कर सकते हो, आईडी खरीद सकते हो और आप पैसे कमा सकते हो। आप देखते हैं कितनी रन यहाँ पे बन पाते हैं। और गाइस मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, अगर गाइस आप लोगों को इस मुकाबले को फ्री में देखना है तो आप यहाँ पे कोहिनूर ऑनलाइन बुक पे जाके देख सकते हो। गाइस मैं आपको चैट के अंदर व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूँ, यहाँ पे जो है ना आप मैसेज करके आईडी खरीद सकते हो और मुकाबले को फ्री में देख सकते हो। तो गाइस ये रहा व्हाट्सएप नंबर का लिंक, मैसेज कीजिएगा आप। गाइस अगर हम देखें तो अब जो है ना यहाँ पे छः गेंदों का खेल बचा हुआ है, बाईस रन जीतने के लिए चाहिए। और कहीं ना कहीं देखा जाए तो श्रीलंका की टीम जो है बिल्कुल एकदम तैयार है फाइनल खेलने के लिए और कल हमें जो है फाइनल होता हुआ नजर आएगा।
जो कि या तो इंडिया और वेस्ट इंडीज खेलेगी या फिर इंडिया या फिर श्रीलंका, दोनों में से कोई भी एक। अब अच्छे गेंदों का खेल यहाँ पे बचा हुआ है, बाईस रन जीतने के लिए चाहिए। छह गेंदों का खेल यहाँ पे बचा है और बाईस रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। अब इसी के साथ यहाँ पे गेंद किसको थमा दी गई है, देखने वाली बात है। छह गेंदों का खेल बचा है, बाईस रन जीतने के लिए चाहिए। ओवर की पहली गेंद और चलिए पहली गेंद इस ओवर की बड़ा शॉट खेलने की कोशिश करी थी बल्लेबाज यहाँ पर जेरम टायर ने, लेकिन गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ, कोई रन नहीं मिलेगा इस गेंद के ऊपर। अब पांच गेंदों का खेल यहाँ से बचा हुआ है, बाईस रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। पांच गेंदों का खेल बचा हुआ है, बाईस रन जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ देखा जाए तो ओवर की दूसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं यहाँ पे ईशान, सामना करेंगे बल्लेबाज टेलर, जीरोम टेलर जो है ना स्ट्राइक के ऊपर मौजूद है। ओवर की दूसरी गेंद इस बार एक और अच्छी गेंद थी, इस बार देखा जाए तो यॉर्कर गेंद थी, इस बार भी गेंद और बल्ले का संपर्क नहीं हुआ और गेंद जा चुकी है विकेट कीपर के दस्तानों में। अब चार गेंदों का खेल बचा हुआ है और मात्र बाईस रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। चार गेंदों का खेल बचा हुआ है और बाईस रन जो है ना जीतने के लिए चाहिए। इसी के साथ देखा जाए तो अब गेंदबाज शायद जय रत्ने जो है ना ओवर की तीसरी गेंद लेकर निकल चुके हैं, सामना करेंगे बल्लेबाज जीरोन टेलर। ओवर की तीसरी गेंद इस बार फुल टॉस गेंद थी, हवाई फायर और ये छह रन। देखा जाए तो यहाँ पे जो है ना इस बार भी यॉर्कर डालना चाहते थे ईशान, लेकिन गेंद चले गई फुल टॉस और बल्लेबाज जीरोम टेलर ने इस गेंद को खेल दिया है मिड ऑफ के खिलाड़ी के सर के ऊपर से छह रन मिल जाएंगे। अब तीन गेंदों का खेल बचा हुआ है और तीन गेंदों के खेल के अंदर अब सोलह रन चाहिए है जीतने के लिए। तीन गेंदें बची है, सोलह रन जीतने के लिए चाहिए। एक डॉट बॉल और Sri Lanka will win this match. तीन गेंदों में सोलह रन चाहिए के साथ ओवर की चौथी गेंद और इस बार धीमी गति की लेंथ बॉल थी, बल्लेबाज टेलर ने बल्ला घुमाया, गेंद बल्ले का संपर्क नहीं हुआ। अब दो गेंदें बची है, सोलह रन जीतने के लिए चाहिए गाइस। तो इतना कंफर्म है कि फाइनल जो है ना भारत बनाम श्रीलंका का होने वाला है, जो कि कल होगा। गोहिल भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब करने के लिए। और जितने भी लोग गाइस यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं ना, बेल आइकन को यहाँ पे दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। डेढ़ सौ लोग हमारी स्ट्रीम को देख रहे हैं, सभी के सभी गाइस एक साथ मिलकर यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि जब भी हम आने वाले मुकाबलों के अंदर लाइव आए तो आपको जो है ना नोटिफिकेशन यहाँ पर आ जाए। अब एक गेंद बची और पंद्रह रन जीतने के लिए चाहिए। एक गेंद का यहाँ पर खेल बचा हुआ है। और गाइस जितने भी लोग हमारे स्ट्रीम को देख रहे हैं यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और गाइस श्रीलंका ने इस मुकाबले को जीत लिया चौदह रनों से। और जितने भी लोग गाइस हमारी स्ट्रीम को देख रहे हो सभी के सभी गाइस एक साथ मिलकर स्ट्रीम को लाइक कीजिए, चैनल पे नया सब्सक्राइब कीजिएगा। अभी तो देखो भाई पचास पचास का मामला है भाई, अभी जीत गई जीत गई तेरह रन से। Thanks भाई, मैं Sri Lanka. Okay robot thank you so much channel को सब्सक्राइब करने के लिए। सुधारा रागी का thank you so much channel को सब्सक्राइब करने के लिए। जितने भी लोग गाइस देख रहे हो सभी के सभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। कल यहाँ पे फाइनल होगा इंडिया लेजेंड्स और श्रीलंका लेजेंड्स के बीच में। मिलते हैं कल, तब तक के लिए bye bye, tata, good night, शब खैर।